अब आगे हम point पे, एकदम 0 से गड़ी सुरू करेंगे, जिनको कुछ भी नहीं आता है, उनकी उमीदें यहां से पूरी होंगी, बच्चे नहीं, बच्चे वाले भी सीखेंगे गड़ी, आईए, जनाब देखिए, यहीं से तो हम सुरू करते हैं, और आपको high school label तक का पूरा math मिलेगा, इसमें मैं promise कर रहा हूं, और मैं वीडियो कभी delete नहीं करूँगा, आप चाहे like share करो या ना करो, कुछ ना करो, चलो, तो पहले हम इनको क्या करेंगे, label में category में मैंने पांट रखा है, यह 5 type के हम इसमें question करेंगे, ठीक है, बिल्कुल चाहे आप बच्चे हैं य पुन के लिए है, बात कोई फालतू नहीं, only काम की बात, चलो, इनको सभी जोड़नेंगे, बच्चपन में ऐसे हम लोग सीखे थे, कैसे, 7 में 3 जोड़ना है, तो हम ऐसे 7 लाइन खीचते थे, है न, 7 लाइन हो गया, इसमें 3 जोड़ना है, 3 लाइन साइड में खीचा, सब किन लिया, बच्चपन में ऐसे हम लोग जाते थे, तो उंगली से खीचा-खीचा के नीचे जमीन पर ऐसे जोड़ते थे, तो देखो जोड़ना है, एक, दो, तीन, चार, पांच, साथ, आट, नो, दस हो गया, तो यहां पर लिख दिया 10, लेकिन आप इतने बड़े तो को जोड़ते हैं, अजल बगल जोड़ते हैं it, इस इसरी स्साषल के पाता है, बस मैं दिखा रहा हूं कि, जीरो से आपको सिखाना है, कुछ भी छोड़ना नहीं है आज आपको सब कुछ अलग लग रहा होगा है न मैंने सुचा क्या ही दिखाना आपको कपड़े बंदल ही लेता तो क्या हो जाता पढ़ने से तो मतलब है आपको मैं जैसे भी रहता हूं मैं लिए एक गंदिया था यह बहुत जादा वो चीजों सदेस्ट में गढ़ ऊठिए जोडेका 8 दूरप देंगे थोड़ा सा अब सब इसका पढ़ला इसका पढ़लांग इसका पारिलांग बहुत दिखे से तो चार तीन साथ इसका फॉस्ट डिजिट आगे से इसका फॉस्ट डिजिट आगे से तो तुई एक तीन जिस पर चिनल लगा रहा हूं देखते हैं जाओ इसका अंसर खुद से बताओगे आप कमेंट करोगे ठीक है चलो बाकि स्क्रेंश नहीं लिए स्टार्टिंग के जो स मतलब नहीं चलो तीन दो पांच साथ चार ग्यारा कैसे जोड़े हैं साथ में तीन जोड़ दो दस और एक बज़रा ग्यारा सिंपल है है कितना आसान है आट चार यह सोरी फोर और ठीकितना हो जागा सेवन एट वन नाइन यह दोनों आप लो खुद से कर लोगे हैं कितना आसान यह स्रीज आपके लिए जिन्दगी में बहुत बढ़ा बदलाव लाने वाली है आप ही नहीं आप जैसे बहुत से युवाओं के यह आज का यक्ष प्रस्न देली के वीडियो में कहीं न कहीं आपको एक कोश्चन मिलेगा वह कहीं भी हो सकता है सुरू में लास्ट मे पूरे होगे 5000 बे मिलेगा एकदम बोलगां लाइप वीडियो के सामने वीडियो में है ठीक है नहीं तो आजाना परियागर आज अगर जूट हुआ तो चलो कि आगे इनको जोड़ना है कि उल्चिन उन जोड़ना है इसका ती और तीन किद्ना चार इसका पीछए से दूसरा रांग जोड़ो भाई अगला तीफरा यह चार है इसका तीफरा रांग कितना दो है त्यों हो गया छे और इसका पहिला ठीक है तीन और इसका एक चार कम्प्लिट ऐसे कर लेंगे ऐसे घर में आजाओ फटाफट जल्दी जल्दी से दस मिनिट के अंदर वीडियो खतम होना चाहिए चलो चार एक पांच तीन दो पांच और यह तीन दो पांच छे तीन नो है ना कितना असन अब बताओ गड़ित मुश्किल है नहीं ना आँखों में नीन देना दिल में करार यह मोहपत भी क्या चीज होती है अगर मेरे जैसे से आपको भी त से महपत हो जाहा है ना सो और यह उकिन नहीं होगा कई रात भी जाती है अब एक वह वह aimed मैं सोन्ये में आसे मैं सोता हीत और यहीं में झोड़े तो तो लेकिन आपके जैसे उतना भी नहीं सोता हूं कर दा जैसे मतलब गंटे दो गंटे समझे रहो चलो देखो इदर तीन इसको जोड़ेंगे कैसे देखो चार दो छे और तीने चार और ये तीने चार और ये आठ चार बारा हो गया ना खतम कितना बढ़िया है मस्त एक दम सम के लिए हमर रहेगा वह दोनों हमर रहेगा कर लेंगे ना वैसे इसका लाश्ट लाश्टंग जोड़ेंगे नहीं समझना आगा कमेंट करना बताएंगे इसमें नंबर कोई संपर नहीं करेगा नंबर दिखेंगा नहीं आपको आप सिर्फ वीडियो में कमेंट करोगे यहा 1-2teredthree इसका पिछे फिटी फिरंग तो तीन और पांच वांच आए से उतार देंगे समझे रहो कि नहीं यह जो पचा था इनको आई से इनके आगे उतार देंगे बस खातम खिलाड़ी समझे रहो कितना बचा था एक दो तीन कमेंट कर बताना मुझे अगर कहीं कुछ गड़ जा रहा है तो ठीक है नो डाउट यह आपके लिए उमर को जाएगा आजसे आप इनको कर लेंगे इनमें दिकत्ता बाती यह पूरे पूरे यंग बराबर नहीं होते हैं इतना तो कम है कई से होगा वही आंसार आएगा जोड़ लो देखो तीन चार तीन आठ पांचा नो एक दो तीन वही आना चाहिए अगर आलगा तो मतलब उतर गलत है वही आ सबसे पहले वाली इंती पकड़ोगे आप प्यार फे दूसर की वाली पकड़ो तेरा है ना पीछे से लिखो तीन एक बाकी छोड़ो कुछ नहीं जाने तो अटाओ इसमें क्या है तीन एक दो तो तो तीन एक दो ठीक है ऐसे खीज़ दो भी यह बीच में यह जिरो लगा द अब बैलने बना है जोड़ डालो फटा फट तीन दीन शे दो आठ एक दो एक तीन आट दो दस हाफिल एक चार एक पांच कितना हो गया पांच हजार और तीस ऐसे आप बगलवाला भी कर लेंगे बदाए देखें किरपा हुई ना बगवान की ठीक है आज पढ़ेंगे तीक है चलो आओ घटाना कैसे करेंगे सब्स्ट्रेक्शन वन डीजित पहले करेंगे फिर टू डीजित 3डीजित और उधार वाला घटाना समज रहा हूँ यह ऐसे ही चलेगा फिर 0 बात है जल्दी जल्दी फट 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 गिरगर फट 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 बढ़ें बाई दो सीखना है गड़ के अंदर हम आपको एक topic कंप्लिट कर देंगे बस बाते समज के चलना है फिर पढ़ने सब कु हो गई खतम ये हमें पता है ये अधिकांस लोगों को सब को आता है कहेंगे क्या मजाक है वही मजाकी फली है कि जिससे आप समझो कि हम जीरो से शुरू किये हैं और चार-पांद दिन में आप देखो गए अच्छे-खाफे चल जाएंगे लाइन पे हम लोग और जिनको कि शेले बलका शवाल है का छे के ऊपर कुछ नहीं इलिए कछाíd अच्छ्छ पां्च शे क्यार आप इनमें चानते हो अगर जानते तो पिन्हान देखो विडियो को और नहीं जानते हो देख लो जा बटाफीक वह ज़्यादा हो रहा है आठ में से तीन गया पांच और ये छे में से चार गया तो ये दोनों होमवर्क है आप लोग इसको खुद से कर लेंगे है ना बढ़िया इसमें देखो इसमें भाई समझने की कोशिस करो सभी लोग 23 में से 4 गटाएंगे बहुत आफान है आप ये माल लो कि हम 23 में से 3 गटा रहें तो बताओ 23 में से अगर 3 गटा होगे 20 आएगा सबको पता है और अगर 4 गटा रहें ज़्यादा गटा रहें मतलब वो नहीं साएगा आफे लगाया करो बाकी को नो दिमाग नहीं लगा ना दे 99 से हमें 9 गटा आना है हमें इस 9 से नहीं मतलब हमें इससे मतलब है इसमेंसे 9 गटा लो कितना आएगा 6 और वो 9 उतार दो ऐसे इधर कर लो है ना नो मेंसे चार गया पांच इसके नीचे कुछ नहीं है जीरो लगा दो दो मैंसे जीरो घटा होगे दो आएगा खतम ऐसे सब कर लेंगे ना को डाउट ना किसी को नो दिक्कत चलो यह तो सब करी लेंगे इसमें कुछ बड़ा नहीं है मैं सामने से फिले हट जा रहा हू इसमें भाईया कैसे करते हैं थोड़ा फड़ा वाली बात हो जाती है थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है तीन और यह देखो तीन और दो यह कम और ज्यादा है न हम क्या करेंगे लाश्ट अंग पकड़ेंगे यह लाश्ट अंग आप सोचो कि तीन मेंसे हमें एक हमें तीन खताना मदलब दो आगे देखो फटाल फट देखे रहो जर मैंसे क्या घटाना है तीन घटाना तो चार मैं 17 गये एक अब बाकि सात मेंसे कुछ नहीं घटाना उसके पास कुछ हईय नहीं है तो यह साथrireसे उतार दो कुछ गरबड तो नहीं अधाया ना शही ऐस इसको भी कर लेंगे, नहीं समझ में आगा बताना है, मुझे मैं बाद में बता दूँगा, क्योंकि मुझे न, आपको उस मुकाम पर पहुचाना है, जो काम की चीजे हैं, उसको बताना है, आओ, तीन में से गया दो, और चार में से तीन गया एक, साथ, इसके नीचे कुछ न जन संख्या वाला, कौन सा डिस्टीक है, वो किस राज्ज में है, उस देश में, उस मतलब राज्ज में कितनी जन संख्या है, उस जिले में कितनी जन संख्या है, यह सब आपको पता होना, चाहिए बताना, ठीक है, चालो, इसको देखते हैं, जैको यह वाला जी क्या आदे वाला बोरिंग क्या बोलता है उसको फोड़ो जाने दो अंग्री जी मत पढ़ो अब दो मैंसे पांच तो घटेगा नहीं तो हम इद घर बगल वाली से उधार ले लेंगे मतलब बगल वाले से ये बारा हो जाएगा बारा मैंसे पांच गया तो साथ ठीक है और ये चुकी पांच बांच गब और ये उधार दो एक पांच गशने को घापउर साथ साथ मयको जाए उतार लेंगे मतलब वाला वह कुर तो ne कि ये बहुत बड़ा तो नहीं काटने उना दोड़ रा डवने कितना आसा कि थोड़ा सा महित से मोहबत करLऊ और वो महमॉभत ऐघर ağ़ रात के दो बच कर 24 मिनट पर भी मैं आपके सामने ऐसे बोल रहा हूं जैसे आपको लग रहा है कि दिन का टाइम है या मतलब बहुत मैं कमपटेबल लग रहा हूं तो यह होता जब किसी चीज में आपका मन लगता है समझ रहे हो कि नहीं अगर आपके काम में मन नहीं लग रह समझ रहे हो लेकिन टाइम तो रुखता है नहीं भागता रहता है और जो मुझे जानने वाले हैं वह अच्छे जानते देखो इदर दो मेंसे आठ घटेगा नहीं भगल से उधार लेंगी यह हो जाएंगा 12 12 मेंसे चार गया तो चार और इससे उधार लिया था कुकि यह कम हो गया तो दो मेंसे एक गया एक ऐसे इनको घटा कि आप लोग मुझे बताना ठीक है कर लोगे कोई दिक्कत ना चलो हाँ ये मेन वाले हैं थोड़ा सा इनको आओ कर देता हूं में है तो बहुत आसान चलो भई तीन में से नौ नहीं गटेगा इधर से उधार जाएगा ये बनेगा तेरा तेरा में से नो गया चार क्योंकि नाइन फोर कितना होता थाटीन होता है चलो अब ये चूकी उधार दिया था इसको देखो रात का बहुत टाइम हो चुका अगर कहीं छोटा मोटा आगे पीछे हो जाता तो बताना मुझे कमेंट कर गटेगा ठीक है चलो ये तीन तीन में से आठ गटेगा नहीं इधर से उधार जाएगा तीरा तीरा में से आठ गया पांच ठीक है ये उधार दिया था बचा साथ साथ में से तीन गए चार अब इस से कोई मतलब नहीं था तो ये सीधा फीधा पूरा पूरा बचा है है ना किसी को कोई आपति पिति नहीं ना इसमें चालो आओ एक नीचे वाला कर देता हूं इधर वाला चार मेंसे तो घटेगा नहीं बगल से उधार लेंगे चाउदा बनेगा चाउदा मैंसे छे गया वह 14 से 6 जाएगा कितना है गते हो 14 से 7 जाता तो 7 बचता क्योंकि 7 दूने चाउदा होता है और 6 घट रहा तो इसका मतलब 8 बचेगा यह उधार दिया था मतलब भी 8 बचा है 8 मेंसे 5 गया तीन इसमें से उधार गया था अब इसमें से तो कुछ नहीं हुआ था पांच में से तीन गया दो और साथ में से एक गया है न कोई डाउट ना किसी को बढ़िया पस यही तो है गडित यही तो है मज़ेदार चीज ना बिल्कुल जीरो से सीखो ना जनाब क्या ही प्रॉब्लम है आपको क्या ही तकलीफ है वीडियो बहुत लंबा हो जाता आप लोग देखते नहीं हो आज का टॉपिक है गुड़ा मल्टिपल जब किसी संख्या या अंक को उसी संख्या या अंक में एक या एक से अधिक बार जोड़ा जाता है तो इसी क्रिया को गुड़ा कहते है यह पुराना वर्जन है जोड़ने वाला गुड़ा वाला मौडरन जमाने का है ऐसे समझे लो अपडेटेड वर्जन है जैसे फार एग्जामपल अगर मैंने तीन को देखो भईया यहां पर जोड़ा कितनी बार एक दो तीन चार अगर मैं तीन को चार बार जोड़ूं तो बारा हो रहा है अब चूकी तीन को मैंने चार बार जोड़ा था इसलिए मैंने पहले तीन लिख दिया फिर जोड़ा कितना बार था चार बार चार से गुड़ा किया बारा आया यह जोड़ने की पर किरिया ही आपको ये दिखाऊंगा कि इसमें किस टाइब के कितने टाइब के कुश्चन होंगे जड़ा प्यार से देखना पहले हम एक अंक का एक अंक में गुड़ा करना सिखाएंगे क्योंकि हमारी कोशिस है उनको सिखाना जिनको गड़ित में कुछ नहीं आता है जो हो चुके हैं बतिफाल के अठाई साल के कहीं जाके छोटी क्लास में बैटके नहीं पढ़ सकते हैं उनकी बड़ी सरम आती ला जाती है क्योंकि वो बच्चे नहीं बच्चे वाले हो चुके हैं उनको सिखाते हैं, तो एक दम स्टार्टिंग से, दो अंक को एक अंक से गुड़ा, दो अंक को दो अंक से, थिरी को थिरी से, टू से, ऐसे ऐसे पढ़ लो, आप जो जो लिखा, ज्यादा पढ़ने में टाइम लगेगा, चलिए, तो सबसे पहले, पॉइंट पे आ जाते हैं, करते हैं, टाइम बहुत कम है, दस मिनट में हमें खतम भी करना है, तो एक, दो, तीन, कितना बार जोड़ा गया है, तीन बार, किसको जोड़ा गया, साथ को, तो इफलेस, एकाइस हो गया, ठिक, अब यही परकिरिया गुड़ा बन जाती है, उधर फाइट में जाके देखो साथ को कितनी बार जोड़ा था, तीन बार, तो साथ को तीन से गुड़ा किया, कैस, इधर देखो, नव को कितनी बार जोड़ा है, तीन बार, तो नव तरीक फटाइस, 27 हो जाएगा जोड़ोगे तो, और नव को तीन में गुड़ा किया, फटाइस, वो इफे नीचे भी द और गड़े सीखने के लिए यहाँ पर हम यह कंडिसन लगा चुके हैं, इसमें कोई उमर की सीमा नहीं है, सीखने की कोई उमर नहीं होती चलो, इस तरेज में 100 वीडियो मिलेगा बागु भाहिया, कितने? 100 वीडियो मिलेगी पूरे पूरे ये बहुत important है जो दिखा रहा हूँ बस आदा मिनिट में खतम हो रहा है slide बहुत जरूरी है अगर आपको ज़्यादा दुख हो रहा है तो आगे skip कर लो थोड़ा सा ये जो नए बच्चे हैं उनके लिए बहुत जरूरी है इनको वीडियो करों करों करके एक एक slide पढ़ लीजिएगा बहुत काम का चीज है क्योंकि इसमें 5000 रुपए का surprise मिलने माला है और वो डिपेंड करता है कि आप डेली class का answer देते हैं जो answer यहाँ पर question पूछे जाएंगे especially चलो आजाओ भया one one digit पे आजाए तो 7 का 5 में गुड़ा किया तो 35 clear उसी तरीके से 7 का 5 में गुड़ा किया 35 एक एक digit का है देखो table आपको आता होगा table trick नहीं बताया हो क्या अभी बता देता हूँ यह अगली class में बता दूँगा या आप comment करना मैं table trick दे दूँगा ठीक है रात को जो सोने जाना ना तो सोने के पहिले एक बार अच्छे से प्यार से सरसरी निगाफ देख लेना WhatsApp WhatsApp दूर रख देना बाबू अबू को दूर रख देना बिश्तर पर लेके ना जाना मतलब वहां सोना सकून से समझ रहो मतलब मोबाइल ना लेके जाना ठीक है और Copy Page में लिख के ले जाना और वहां पर एक बार देख लेना पर सो जाना और सुबह जैसे उठना एक बार फिर देख लेना बस रटना नहीं बैठके अगर दो दो टेबल एक दिन में देखोगे जैसे पांच का शे का देख लेक दिन साथ कार्ट का एक दिन देख लिए ऐसे याद हो जाएगा रटना नहीं है ठीक है तो यह हो गया यह 9 चोक 36 8 3 जा 24 9 5 जा 45 ऐसे इसको भी कर लेना है ना चलो देखो recording में यही मज़ा रहता ना बिल्कुल टेंसन फ्री होके पढ़ाया जाता है बाकि लाइब में बड़ा चिक चिक रहता है बहुत कुछ देखना पड़ता है यह आपका यक्षपरफ नहीं ना मौला भारत में पूर्भी देफांतर रेखा को मानक समय रेखा माना गया है सबको पता है यह रेखा भारत के किस सहर से होकर गुजरती है आपके सामने है देख लो पढ़ लो और बता दो एक बहुत इंपॉर्टन खास विचार है यह जो लोग कहेंगे कि हमें तो चुनाओ से कोनो मतलब नहीं राजनीती से कोनो मतलब नहीं हम तो पढ़ने वाले हैं जिंदगी बर पढ़ो कभी ना बैकेंसी आएगी कभी ना नोकरी मिलेगी क्या करोगे पढ़के सब कुछ राजनीती से होता है देश में रह रहे हो तुमारी सांसें भी राजनीती पर डिरिबंड करती है कल को अगर पैसा लग गया ना सांफ लेने के तुम्हें पैसा देने पढ़ेंगे यह मत सोचो कि हम इस देश में रहते हैं हमें राजनीती से कोई मतलब नहीं है हम किसी को नहीं कहते है अच्छा बुरा लेकिन आप ओड जरूर दे आने वाले लक्सन में और यह आप इसमें से चुनके मुझे कमेंट में बताएं कि आपको क्या चाहिए मंदिर मस्जी चाहिए हिंदू राष्ट चाहिए अच्छा धार्मिक सिस्टम चलना चाहिए या फिर आपको रोजगार चाहिए खाने को रोटी चाहिए और सिच्छा चाहिए क्या चाहिए आपके आने वाले बच्चों को आप क्या बनाना चाहते हैं मंदिर में पुजारी बनाएंगे या मस्जीद में जो मौल भी होते हैं वो बनाएंगे या आने वाले अपने बच्चों को कुछ आप बहतर जिन्दगी देंगे क्या करेंगे बताइए ये जरूर बताना चलो आगे बढ़ते हैं बहुत आसाने को सभी कर लेंगे आई एक एक पॉइंट पर बढ़ते हैं ये बिना हासिल वाला है कॉलम मेथेड ठीक है ये रो मेथेड है चलो टू फोर्जा एट यानि दो चोग आठ दो तियाई छे ठीक है चार दुना आठ और चाननवाई छतिस सभी को पता है कोई डाउट ना इसमें जानते हो न बहुत चार का दो बार गुड़ा करना है चार का पाड़ा दो बार चार दुना आठ और चार का पाड़ा नौ बार तो 36 कोई यहां फिल नहीं आ रहा है इधरे में कैसे करते हैं साथी मेरे देखो इधरे में इसे करते हैं वही सवाल है ऐसे 2 का 4 में 2 चौक 8 फिर 2 का 3 में 2 तियाई 6 बस ऐसे लिख देते हैं ठीक है एक इधर भी कर लेते हैं 3 का 3 में 3 तियर जा 9 3 eight जा 24 है एक चीज बस आलग अलग तरीगे से किया गया है जो बचा है उसको खुद से करके बताना comment में देखो गड़ित सीखना है न सिस्टम से पढ़ना होता है कुछ छोड़ना नहीं है इसमें यह मत सोचो बड़ा आसान आसान है पस देखो देखो किसी भी आहें बराती जाते हो न तो पूरा रात बैठे रहते हो तुमको सब को पत तो यह एक लाइन में बिना हासिल वाला बिना हासिल वाला को हम दो लाइन में करेंगे तब होगा अगर एक लाइन में करेंगे था हासिल आजाएगा दो लाइन में कैसे होगा जैसे देखो पांच दिया पंदरा पंदरा इसे लिखा जाता था ठीक है उसका जो पांच है य इनको थोड़ा नीचे किसका दो, बाद में इनके काम लगेगा, ठीक है, clear, अब इनको क्या करो ना, थोड़ा सा, सिस्टम से लिख दो, अच्छा लगेगा, सुन्दर लगेगा, पहला इस्टेप, दूसरा इस्टेप में क्या करेंगे, last वाले गिंतिक नीचे क्रास करते हैं, और फिर इससे गुड़ा करते हैं, 1-3 जा, 3, 1-2 जा, 2, ठीक है, अब इनको जोड़ते हैं साथी मेरे, 5 की नीचे कुछ नहीं तो, 5, 3, 1, 4, 1, 1, 2, sorry, 2, 1, 3, देखो, अभी एक थी गलती हो जाएगी, छोट अफना, साब कमेंट करेंगे, खुब दबा के कमेंट करेंगे, अरे, फर गलत कर दिये आप तो, मतलब एक वीडियो में मैं 25 कोश्चन सही करा रहा हूँ, अगर एक ठीक गलत जोड़ दिया, देखो, भर-भर गाली देंगे, चलो, 10 मिनिट में आज पूरा नहीं होगा ये, clear, आगे बढ़ें, इसको भी बता देते हैं, ऐसे इसको भी कर लेंगे न, पकाना, कमेंट करना नहीं आएगा तो, चलो, इसको एक लाइन में बताऊं, हाफील वाला कैसे होता है, सेम चीजे हैं न, सेम है, इसमें 15 का पढ़ेंगे, उसमें हम 5 का और एक कपड़े थे, तो 15 का पढ़ेंगे, 15 तिया, 45, अब पहाड़ा नहीं आता, तो कम मतलब, बताऊंगा भी, देखो आगे, तो इनको अकेले 5 को यहां लिखेंगे, और जो फोर बचे हैं न, वो इनके कोपड़ी बाजाएंगे, उपर वाले के चुर्की पे, ठीक, दो ठीधना वाँ पे गुड़ा कने पाया था, अब पंदरा दूना 30, और 34, उत्तर वही आन लिखा था, बिना हासिल, अचा, बिना हासिल ये था, दो लाइन ये था, वो एक लाइन वाला है, ठीक है, ऐसे इसको भी कर लेंगे आप, बारा का पहड़ा आता है सबको, अरे बारा अठे नहीं आता है, ऐसे गुड़ा कलो न, आट दूना 16, 6, 6, 6, 8, 8, 9, 8, 9, 8, 9, 8, 9, 57, है ना कितना मज़ेदार भाईया, तो यही सब चकाहानी थी, आज के लिए भाई, खाता हम खिलाडी, अभी एक लाइन आउर बचा है, फिलहाल तीन अंका, दूने गुड़ा करना, ये मैं बताऊंगा अगली क्लास में, क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा, आप लोग दे कि लाओंगा, ठीक है, देखते हैं, चलो, थाइंक्यू, आईए, पॉइंट पे चलते हैं, यही से कल पढ़ाना था, है न, चलो, क्या आईए, यह तीन अंक को दो अंक से गुड़ा, बिना हासिल, बिदाउट करिंग, ठीक है, वन का फोर में मल्टिपल करोगे, वन फोर ज से बन जा, से बन, क्लियर, यह हो गया, अब क्या करना है आपको, इनको थोड़ा सा इदर करके जगा ले लेनी है, क्योंकि इदर जगाह की कमी है, जन संक्या वड़ रही न, इसलिए, चलो, इसके नीचे लाश्ट वाले की नीचे क्रास कर देंगे, करा बिना हासिल, अगर ह हम इनका 21 से गुड़ा कर देंगे, यह हासी लाजाएगा, क्योंकि 21, 84 होता है, 84 का 4 हाफी लाएगा 8, इसलिए हम दो लाइन में करेंगे, तो 2 का 4 में 2 चोग 8, और 2 का 3 में 2 3 6, और 2 साथ 14, इनको जोड़ दीजे, 4 की नीचे कुछ नहीं, 4, 8, 3, 11, हाफील 1, 7, 6, 13, 14, देखो बहुत जल्दी जल्दी आज मैं नहीं हल करूँगा, जितना हो पाएगा उतना ठीक है, क्योंकि कल बहुत जल्दी जल्दी हो गया था न, और जो साथी लाइक नहीं किया, फटा फट लाइक कर दे न, जिससे कि मैं और उत्साह के साथ अगली गलास ला सकूँ, चलो तीन तरीका, नो, और तीन का जीरो में तो जीरो, और तीन अठे चौबिस, कोई डाउट ना किसी को, अचा किया मेरी अवाज में सोरगुल भी आ रहा है क्या, मुझे लगता है कि कुछ, अगर इसमें फिल्टर नहीं लगा तो हो सकता है, आ रहा हो सायद, कुछ हद तक नहीं आ रहा है ना, चलो ठीक है, आओ, तीन का गुड़ा हो गया, तीन तरीका, नो, जीरो, तीन अठे चौबिस, अब क्राफ लगा के, वन का मल्टीपल करो भई, वन का थ्री में तो थ्री वन जा थ्री, वन का जीरो में तो जीरो, वन का एट में तो एट, बस इनको कियों में कर लेना है इनको ऐसे side में करते जाओ थोड़ा जगा बना के 9 के नीचे कुछ नहीं 9 3 में 0 जुड़ेगा 3 4 में 0 जुड़ेगा 4 और 8 2 10 क्योंकि किसी भी संख्या में 0 को जोडने पर या 0 को किसी भी संख्या में जोडने पर कोई फरक नहीं पड़ता है क्लियर इसमें कोई डाउट ना किसी को चलो ठीक है तो यह पॉइंट वाली बाते में थोड़ा छोटा कर देता हूं जिससे मैं चलो देखें क्लियर उतना अब टू का टू में टू टू जा और टू का जीरो में जीरो क्योंकि किसी भी संख्या का जीरो में गुड़ा करने पर जीरो होता है अब टू का फाइब में तो टू फाइज जा टेन लास्ट वाली गिंतिक नीचे क्राफ लगाएंगे वन का लाइब में तो फाइब बस हो गया खतम जोड़ फोर्क नीचे कुछ नहीं फोर टू में जीरो जुड़ेगा टू जीरो में जीरो तो जीरो पांच एक छा खतम यह दोनों आपके लिए होम और करेंगे अगर आप इमानदारी से मेहनत करोगे तो पक्का अच्छी बात है आ करना है समझना है और प्यार से आगे बड़ना है एक एक इस्टप पढ़ते रहना है हांसिल वाला गुड़ा विदाओट कायरी नहीं अब बिद कायरी देखो कैसे देखो भाई 4 का 5 में सीधा फिधा गुड़ा करना है तो आपको पता है कि 4 का 5 में गुड़ा करने पर आता है 20 अब यहां क्या करते हैं लाश्ट वाला जो गिंती है यहीं 0 20 का यहां लाके लिख देते हैं ठीक अब जो 20 में 2 आया था यह क्या बन गया अगले वाले के लिए कहरी बन गया तो अगले वाले के क्या करेगा कोपड़ीप चला जाएगा समझा ना तो 4 पंचे 20 का 0 हाफिल 2 4 फते 28 28 दो 30 कोई डाउट ना किसी को बढ़िया चलो अगला 2 का 5 में गुड़ा करो 2 पंचे 10 हाफिल एक दूसा चौदा एक पंदरा इसके नीचे कुछ नहीं है तो खतम या 0 0 में 0, 5, 3, 8 और 1 कितना होगा 180 है ना कोई डाउट ना किसी को बढ़िया कुछ गलप तो नहीं है 4 पंचे 20 हाफिल 2, 4, 38, 32, 32 एक एक पर कराफ लगा दिया एक दूसा चौदा एक पंदरा ठीक है 180 ठीक है अगला कर लेंगे सबी कोई डाउट ना किसी को पक्का कर लोगे ना आओ बताया देता हूँ चलो देखो आसान तो बहुत है 3 का 5 में गुड़ा करेंगे तो 3 पंदरा आपको पता है 15 एक पंदरा एक रहता है तो 15 का ये 5 यहां आ जाएगा जो 1 है वो अगले वाले कोपड़िप चला जाएगा मतलब वो उसका हासिल हो जाएगा कर रिंग ऐसे बोलते हैं ना फिर आगे देखो 3 पंदरा एक 5 हासी लेक 3 एठे चोवीस एक 25 ग्रास मल्टिपल 7 पंदरा एक 35 हाफिल 3 7 एठे चपन शपन तीन वनसट ऐसे 5 के नीचे कुछ नहीं तो 5 5 पंदरा हासी लेक 9 दो ग्यारा एक बारा हाफी लेक कितना हो जाएगा अगला होमवर्क है आपके लिए कर लेंगे किसी का कुछ चूट रहा है नहीं चलो 3 अंक और 2 अंक वाला कर लेते हैं इसमें क्या है ना कि 3 अंक को 2 अंक से गुड़ा करेंगे आए देखते हैं समझी एगा बड़ा प्यार से समझी ना भाईया चलो देखो दो का चार में दो चवग आठ दो तियाई छे फिक दो चवग आठ दो तियाई चा दो पंचे दस ग्रास मल्टिपल पांच चवग 20 0 हाफिल दो 5 तियाई पंदरा 2 सतरा हाफिल एक 25 एक 26 आठ छे साथ साथ और दो ठीक है नो डाउट इसमें किसी को दो चोग आठ दो त्याई छाई दो पंचे दास पांचोग बीस फिल दो पांच ते पंदरा दो सत्रा और पच्छम पचीस कितना हो जाएगा कहीं कुछ गड़ बड़ा रहा है क्या कर लेंगे ना किसी को नहीं आगे बढ़ें कर लेंगे ना इस तरीके सभी की नहीं बता एक बार जल्दी होगा वो क्या होगा अंसर बढ़िया चलो अगला है चार अंक का दो अंक से गुड़ा तभी कर लेंगे पक्का कर लेंगे ना चलो एक आठी बता देता हूं देखो आओ छे पंचे तीस चे पंचे तीस हाफिल तीन यह ठे अड़ अड़ आलिस बोलो होता है ना अड़ आलिस और तीन इक्यामन हाफिल आया कितना पांच हाफिल पांच आया ना तो छे पंचे तीस कर जीरो हाफिल तीन और छे अठे अड़ तालिस अड़ तालिस पांच ए कुछ गरबलात नहीं रहा है छे पंचे तीस ठे तालिस ची चोग चोभीस पांच वन तीस चलो आगे बढ़तें देखिए 9 पचे पैतालिस हाफिल चार नोठे बहात्तर चार शीहत्तर हाफिल आए कितना साथ नोचोग छतिफ छतिफ फाद नोपचे पैतालिस हाफिल चार नोचोग छत नोठे कितना बहात्तर कि इस तरीके से हो गया कि यह भी सवाल किसी को कोई डाउट है तो मुझे बताना वैज पढ़ेंगे भाग भाग में कितना टाइप का भाग नो टाइब का भाग, पांच अई से और चार अई से हाँ, बिलकुछ जिरो से जिन्होंने भाग आज तक नहीं पढ़ा था नहीं जानते भाग क्या होता, डिवीजन क्या होता है उनको भी सिखाएंगे और आज मैंने ये लाइब कर दिया है सुबा-सुबा पांच बजे, बहुत से बच्चे अभी सो रहें तो वो बच्चे-बच्ची जाग जाएंगे उमीद है और आएंगे तो पढ़ेंगे बाद में चलो, तब तक हम अपना काम करते रहें है ना, बढ़िया मस चल रहा है सब चलो, ठीक है, गुड तो ये छे टाइप यहाँ पर डिस्क्राइब किया गया है जितना हो सकेगा आज उतना किया जाएगा नहीं तो अगली कलास में पहले टाइप की वो भाग होती है जिसमें भाग पूरा-पूरा चला जाता है एक बार में, बहुत आसान है छोटका बच्चवा वाला आईए जैसे नौ का पहड़ा पढ़ेंगे तो नौ अठे बहात्तर सब को पता है इसमें सेसफल जीरो आ जाता है हमारा उद्दे से आपको बताना है कि कैसे करते हैं ठीक है, ये बारा पंचे साथ सोला पंचे अफ़ी बस खतम और इधर साइड में अगर हम बात करें तो सेम चीजे है जैसे हम लोग कहीं कहते हैं, मैं काटना नहीं आता है तो आपको उसके लिए पहले पहाड़ा वाड़ा आना चाहिए तो आपको आएगा हमें पता होना चाहिए कि नो के पहाड़ा में बहत्तर आता है तो नो एकम नो नो ठे बहत्तर इसलिए आठ बटा एक आता है, ठीक है ये बारा एकम बारा और बारा पंचे साथ तो यहाँ पर फाइनल आठ बटा एक और यहाँ पर हम लिख सकते हैं पांच बटा एक ऐसे वो भी कर ले ना खुद से चलो ना उम्र की सीमा हो ना जनमों का हो बंधन इसमें देख रहे हो निक्की जी गुड मानिंग, पंकज गुड मानिंग, लौकुस, मोहिद, स्वेता सभी को गुड मानिंग समझ मैं आ रहा ना, कमेंट करें फटा फट चलो भाई, आखों में अर्मान लिया, जब मंजिल को अपना मान लिया तो मुश्किल क्या है, आसान क्या है जब ठान लिया तो ठान लिया हार नहीं मानना गड़ित सिखा कहीं मानेंगे हम यह आप लोगों के दुख दर्द हैं, दिल की बाते हैं, जो आप लोगों ने लिखा आई, मानदारी से देखो न, ऐसे आप भी अपना फीड़बैक कमेंट में जरूर किया करें हाँ, थोड़ा इंपॉर्टन स्लाइट दिखा रहा हूँ मिनट वीडियो आगे भागा लेना, एक मिनट अगर आप पुराने हो तो, वीडियो में कमेंट जरूर करना कि आप कहां से देख रहे हूँ जबाब देगा, कुछी तरीके से इसमें प्लान है, सारी बाते सिफ कमेंट, वाटसाप पर मैसेज कोई नहीं करेगा, आईए, पॉइंट पर आगे बढ़ते हैं, चलो, बढ़िया आए, सब मस चल रहा है एकदम, ठीक है, गुड, तो पहले 17 का भाग इसमें कितनी बार जा चलो, 17 पचे 50, वन टाइम में जाएगा, कभी भी पूरता विभाजित नहीं होगा, कम्प्रिटली डिविजबल नहीं होगा, चर पंचे 20, घटा होगे 3, ऐसे अगला भी कर लो, गटा होगे 4, ऐसे सारे कर लेंगे आप लोग, बढ़ियां कर लेंगे की नहीं बताओ, टेबल नहीं आता तो बता दे न, जब देखो 19 का टेबल लोगों को नहीं आता होगा, तो चार बार जायेगा, उननीश चोग 76, सबी को समझ में आ रहा है, यह मैं इस क्लास में यह दिखाना चाहता हूँ, कि कितने टाइप के डिवीजन होते हैं, छोटे-छोटे, इस्पेसली जिनकी गड़े छूट गई थी काफी दिन से, काफी दिन से नहीं पढ़े थे, उनने के लिए भी सेस रूप से, चलिए, अगर टाइम बचेगा तो लाश्ट में जो बचे हुए सवाल करवा देंगे, इनको यह थोड़ा अलग टाइप का है, अगर आप देखोगे तो आपको यह लगेगा कि इस जितने भी टाइप में बता रहा हूँ, थोड़ा-थोड़ा सब में अंतर है, मैं मानता आपको तीन-चार-पांच टाइप में आते रहे हूँगे, लेकिन कुछ ऐसा भी मिलेगा इसमें जो आपको नहीं पता था आज तक, यह गारंटी है, गलाश्ट तक देखोगे, गलाश्ट तक देखोगे तो पक्का मिलेगा, देखो साथ चेओक टाइस, गटाने पर आया दो, उपर से उतारा एक, साथ रिक, एकाईस, खतम, टिक, ऐसे अगला भी कर लो, अठार तियाई, चोवण, गटाने पर आया तीन, उपर से छे उतारा, अठार दूना, छतिस, खतम, देखो, क्लियर, कोई डाउट ना किसी को, ऐसे कर लेंगे दोनों, पका, चलो अगला, ये सब कर लेंगे ना, ठीक हैं, ये अगला, इसमें देखिये कुछ अलाग भी सेस्ता है, क्लास बहुत बड़ी नहीं होगी, मेरी कोशिस होगी, कम समय में ज्यादा, चलो, तीन छांग अठारा, गटानेंगे तो दो, उपर से पांच उताल लो, तीन अठे, चाववेश, अंतर समझ में आ रागी नहीं, सभी में, सभी में डिफरेंस है ना, थोड़ा-थोड़ा, की नहीं, है ना, डिफरेंस सब में थोड़ा-थोड़ा, चल भई, आगे, इसमें कैसे ले जाएंगे, बताओ कितनी बढ़ जाएगा, 17 का टेबल, 57 में कितनी बढ़ जाएगा, 17, 3, जब 51, उपर से 9 उताल लिया, सब्ट्रेक करोगे, बनाएगा, कितना आएगा, 1, ठीक है, नो डाउट इसमें किसी को, बढ़िया, ये सभी आपको करने के लिए कुश्चन है, इनको साइड में कर दे रहा हूँ, चलो, जिससे कन्फूजन ना क्रियर्ट हो, तो ये होमवर कर लेंगे, पका, आए ये बेस्ट कन्फूजन वाला सवाल, काफी कन्फूजन वाला है, क्या आप सबको नोटिफिकेशन गया था यूटूब से, बता देना कमेंट में एक बार ठीक है, नोटिफिकेशन गया था क्या, यह बहुत confusion बनाता भाई question देखना समझ नहीं आप है बड़ा दिक्कत वाला आई है 11-3-3 घटाने पर आगया एक उपर से उताल लिया 0 अब इसमें 11 का भाग तो जाई नहीं रहा है लोग क्या करते हैं छोड़ देते हैं यह है गलत यह गलत है बताओं कैसे गलत है देखो गलत कईसे है यह चोड़ दिया गलत है यह गलत है कैसे गलत है देखो यह इसका फार्मूला होता है स्टेंडर्ड रूप अगर इसमें मान रखने के बाद दोनों पक्ष बराबर आता है तो भाग सbayए ने था गलत है ठीक है भाजी कितना है एक बार बताओ डिवीडियन्ड जिस संख्या में भाग करते हैं उसको डिवीडियन्ड बोलते हैं जानते हैं पहले जिस संख्या से भाग करते हैं उसको भाजक बोलते हैं यानि डिवाईजर और ये सब पूरी परकिरिया करने के बाद जो हमें हासिल होता है उसको भागफल बोलते हैं पराप्त होता है मेन उद्दे से भागफल का ही होता है भाग करने का और इस सारी एक्टिविटी में जो कुछ बच जा है उसे सेस्फल कहते है भाई साहब यह जड़ा प्यार फिर देखा सब आई लोग क्या यह बराबर है नहीं है ना दिवाग गलत गलत है ना बोलो चलो देखो ठीक है अब मैं बताता हूँ सही सही क्या है देखो गलत है तो यह तो हर कोई बता देता लेकिन सही क्या वो कोई नहीं बताता है और मैंने देखा किसी वीडियो में अगर छोटा सा गलती हो गई ना सब ही कमेंट करेंगी गलत पढ़ा रहा हो एक वीडियो मैंने देखा उसके 4 लाग से जादा लोगों ने देखा है और मैंने बहुत अच्छा अपने आपको महसूस किया कि अच्छा हुआ उसमें गलती हो गई उसमें सबसे ज़्यादा कमेंट आए हैं, सबसे ज़्यादा लोगों ने सेयर भी किया, देखो गलत पढ़ाया रहा है, मैं तो धन्ने हो गलत पढ़ा के, बूल से मैंने कुछ जोड़ने में गलत कर दिया था, समझ रहे हो, और उसी वीडियो मैंने सो अच्छा हिया बताया थ सब कुछ सही था, उसको कोई कुछ नहीं बोला, तो जिन्दगी में दुनिया ऐसे ही चल रही भईया, ठीक है मुझे कोई दिक्कत उससे नहीं, वोई फिलाल मेरे लिए अच्छा ही हुआ, कि तुम लोगों ने कम से कम परतकिरिया तो दिया, यूटूब को लगा अच्छा तो देखो इसमें होगा क्या अगर एक बार भाग ले जाएंगे, तो ज्यादा हो जाएगा नहीं जाएगा, यह बड़ा जाएगा, तेसपल क्या आएगा, निगेटिव आएगा, निगेटिव रिमाइंडर आएगा, यूपी पुलिस की क्लास में पढ़ाया हूँ, लेकिन यह बेसिक मैथ है, मैं निगेटिव रिमाइंडर नहीं सीखना अभी, तो हम वान पार नहीं ले जाएगे, हम यह जीरो बाल ले जाएगे, ले तो जाना है, करम तो करना है, जीरो बाल ले जाओ, गटाया लोगा, सेसफल वही रहाएगा, नहीं बदलेगा, लेकिन उत्तर बदल जाएगा, पूरा, अब रख के देखो, अब सब बदल गया, 11,33, भाई कहीं गड़ बड़ा रहा है, का यार फिर, अच्छा, यह 340 अदा एक मिनना एक तुमका, एक उल्लिटा पुल्टा लिटा लिटा, उसको रखा भी होता, तब भी वही था, तुम लोग भी ध्यान नहीं दिये ना, लेकिन फिर भी वह आता नहीं बराबर, 340 बराबर 43 आ रहा था वैसे भी, यह 304 लिखा था मैंने, लेकिन बराबर नहीं आता, मतलब वही था, यह तो आएगा, देखें दुनों पक्ष बराबर आया न, इसका मतलब वह सही है, इसके पहले मैंने 302 लिखा था, सायद उसकी जगा पे न, साल नहीं समझ में आ रहा है, रेफलर, मोहित, पंकत सब को आ रहा है न, मस्त है सब, चलो, तो यह क्या था, बेस्ट कन्फ्यूजन वाला सवाल, उसको मैं बताऊंगा, उसके पहले एक इंपॉर्टन सूचना है, यहां कि आप सब ही, एक feedback का वीडियो बनाके जरूर भेजें कलास के बारे में, अपना phone ऐसे सामने करके, निबेदन है, आपसे request होगा, वीडियो बनाके जरूर भेजें एक, ठीक है, कलास के बारे में अपने बिचार जो भी आपके हैं, उसे जरूर कहें, इसमें आपको surprise भी मिलेगा और कोई भी फिरी कोर्स भी आप ले सकते हैं भेजेंगे नंबर पर नंबर दिया है एक और बताऊंगा इसमें चलो देखो 16, 85 गटाने पर आगया एक उपर उतार लिया चार अब भीया इसमें 16 एक कम 16 ले जाएंगे जादा हो जारा चाँदम जाएगा नहीं तो भाग तो हमें ले जाना हर्गी जरूरी है ने तो गलत है तो हम एक बार नीवल कि जीरो बाल ले जाएंगे घटाने पर सेस्फल फिर वही आ जाएगा लेकिन जीरो बाल ले जाओगे तो बस इसको हमोर कर लिजिएगा ज्यादा बड़ी कलास हो जाती है आप लोग देखते नहीं हो भाग का सिकंड पार्ट है यह जोकि डिवीजन में फास्ट पार्ट आपने पढ़ा है जिसमें मैंने आपको पांच टाइप का भाग पढ़ाया है आज मैं आपको 6-9 टाइप तक भाग पताऊंगा यानि 6-7-8-9-4 टाइप का बहुत चोटी चोटी बाते हैं लेकिन जिनको गडित नहीं आते हैं उनके लिए बड़े दुख दर्द की बात है इन में 3-Tाइप लगबख एक जैसे हैं लेकिन अंतर है ठीक है तो आएए पहले 6-6 नमबर में चलते हैं ये वो भाग है जो दसमलों में जाते हैं और दसमलों में जाने के बाद संतुष्ट हो जाते हैं मतलब जीरो सेसफ़ल आ जाता है ठीक है आसान है बहुत आसान है चल और जो salesful आएगा, वो minus आएगा negative reminder आएगा negative reminder मैंने आपको salesful परमिय में पढ़ाया है और यहां भी नहीं पढ़ना इसको लेकिन थीक है? तो इसके बारे में हम बात अभी नहीं करेंगे तो हम एक बार भाग नहीं ले जा सकते इसका मतलब हम 0 बाल ले जाएंगे 0 बाल ले जाएंगे, घटाएंगे, साथ आएगा अब हम उपर decimal ले जा सकते हैं और decimal ले जा करके हमारा जनम सी धधिकार बन जाता है कि हम नीचे 0 उतार सकते हैं, ठीक है? ये क्यों होता है? ये बेसिक का उतना बड़ा हिंसा नहीं कि मैं आपको ये भी बताऊं कि decimal बढ़ाया जीरो क्यों आया? बस इतना भी जान लो कि यहां decimal के बाद 0 उतारते हैं कुछ चीज़ें जान लो बस समझो मत, ठीक है? जालो, तो दसमलो के बाद 0 उतारते हैं और बार बार 0 उतार सकते हैं आठ का भाग अब कितनी बार जाएगा इसमें? आपको बताए 8, 8 जा 64, यानि 8, टाई 64 गटाएंगे 6 आएगा चुकि एक बार दसमलो बढ़ाया था, इसले क्या कर सकते हैं? अब कितनी बार जाएगा? एक बार मुझे बता देना इमानदारी से लगभग 7 बार जाएगा अगर हम फिर से 8 बार ले जाते हैं तो 64 हो जाता जो कि जादा हो जाता अब इसको घटाओगे 4 आएगा ठीक है? देखो एक बात मैं किलियर कर दू जिनको गड़िस सीखना है इमानदारी से कलास को पूरा देखना थोड़ा टाइम देना ठीक है? थोड़ा टाइम देना सीखो जिन्दगी में कुछ अच्छे काम के लिए अगर सोचे हम दो मिनट में गड़िस सीख जाएं तो दो मिनट में तुमको एक टाइम पर बात करने लब वीडियो देख सकते हो बस ग्यान की बात दो मिनट में नहीं मिलती जिन्दगी पर जाती है ग्यान सीखने में चलो 8 सते 56 यह हो गया अब फिर से 0 उतार लेंगे एक बार दसामलो बढ़ाया था तो 0 बार बार उतार लेंगे ठीक है अब यह 5 बार जाएगा देखिए इसमें दसामलो के बाद 3-4 इस्टप गया लेकिन 0 सेस्पल आ गया मतलब यह क्या था टर्मनेटिंग डेसिमल था सांत दसामलो परफार इसके बारें बहुत ज़्यादा बिस्तार से हम बात करेंगे जब सांत दसांत दसामलो बढ़ाएंगे तो अब ही आप इतना ही जान लो कि यह भी एक परकार की भाग है जो दसामलो में करने के बाद 0 सेस्पल लेके आती है ठीक है क्लियर कोई डाउट ना किसी को चले आगे चलो ठीक है तो कुछ लोगों को लग रहा होगा साइड में चले जाते हैं देखो मैं आगर ऐसे आऊँगा ना तिये कुशन ऐसे गायब हो जाएगा तो मैं काम कर लेता हूँ इनको दुझेने कुधर ले आता हूँ और फिर मैं अब इनको खटा-खट जूम कर देता हूँ है ना चलो बढ़िया आए सम्मस्त है इसको नोट करते जाओ भई आईसे हाथ फहिला के मूँ फहिला काम नहीं चलेगा नोट करते जाओ कॉपी पेंड में गड़ित है यह दिमाग नाम का चीज मांगती है यह चलो अब सोला का भाग अगर एक बार ले जाओगे जादा हो जाएगा घटाओगे तो निगेटिव आएगा रिमाइंडर निगेटिव रिमाइंडर अभी आपको नहीं पढ़ना बताओ इमादारी से कह तो हमें तो पाढवे नहीं आवत तो जाएगा अगर ना आवत पाढवे तो कमेंट करना सबही लोग हम पाढवा का लिंक बेद देंगे ठीक चालो तो 16,5,80 16,6,90 होता है 16,7,112 होता है इसका मतलब ज्यादा हो जाएगा गुड़ा कर लो चाहे तो 7,42 साथे कम साथ, चार, ग्यारा तो 6 बार जाएगा 6,6,36, 6,1-3,9 16,6,90 गटा आ लो इसमें से जहुदा आएगा अब चूकि उपर दसमलो बढ़ा दिया था तो नीचे हम 0 उतार सकते हैं हमें उतमें जनमसिद्ध अदिकार है चलो अब 16 कबा कितनी बार जाएगा 16,7,112 16,8,28 16,9,144 तो 9 बार तो जाएगा नहीं 8 बार जाएगा 16,8,28 घटा आलो भाईया देखो अगर 125 होता तो घटा ने 15 आता फीदा फीदा लेकिन ये 3 उट जादा है तो 15,3 कम कर दो मतलब 12 आएगा है ना ये 28 में दूज ओड़ तो 30 हो जाएगा और 30 और 40 के भी 10 का गयप है 12 होगे खतम अब 0 उतार लो फिर कितनी बार जाएगा अब ये जरा सोचते जाओ 16,7,112 80 जादा हो जाएगा 7 बार जाएगा लेकिन देखो ये 0 आ जाएगा सेस्पल देखना भी गटा आओगे सिर्फ और सिर्फ 8 आएगा बस उपर फे 0 उतार लो अब तसम्लों बढ़ाया था तो 0 बार बार हम उतार सकते हैं एक 0 डेबल 0 नहीं एक इसे देखो हम लोगे देश में अधिकतर जगा पे बहुक क्या बोलता है उसे बहुक जनसंख्या में एक अभी या अनुमती होती है यह नहीं कि अनुमती है अधम क्ती नठी कर ले गड़बड हो जाएगा मार डालेगी पहले वाली तो एक एक कर सकते हो लेकिन एक 0 उतारने के उपस्तिति में बगल में दूफरा नहीं उतार सकते हो तो अब कितनी बार पांच बार अफ़ी गटाओगे खतम 0 तो यह हुआ क्या टर्मनेटिंग डेसिमल जिसमें आपने देखा कि इनको दो बार आपने किया दोनों कुश्चन आराम से 0 आ गया तीसरा आप खुद से करोगे और मुझे बताओगे एक बार मैं फिर बता दूँ बार-बार देखो इतना तो बैसरा मूं नहीं कि मैं बार-बार आज जोड़ोंगे ने पढ़लो पढ़लो तुम बरबाद होना चाहते तो हो जाओ जाओ मुझे कोई दिक्कत नहीं ठीक है और अगर गड़ी सीखना है तो जितना भी पार्ट देखना क्लास का PVR स्टेडी में इमानदारी से पूरा देखना सुरू से अंत तक और नोट्स बनाना और वैसे भी सीरीज में आपको सर्प्राइज भी मिल रहा है पांच हजार रूपया तक समझे लो तुम्हें फ्री पढ़ाया भी जा रहा इसमें से पांच जार रूपय भी दो-तिन लोग को मिल सकता है कॉर्स कूरा करने के बाद समझ रहो हंडेट कोईशन आएगा ना तब तक जानते हो डेली एक कोईशन पूछते हैं लेकिन अगर पढ़ो तब और मैं क्या ही कर सकता हूँ चलो यह सत्मा टाइप का है यह बिल्कुल जिद्ध हिकना टाइप का है जैसे हिकना गाओ में सुने थे ना पहले हम लोग सुनते थे कहा जाता है यह कटता नहीं कभी कभी ना तो यह कहे ना तो कोई काम करे यह और ना तो मना करे कुछ लोग होते नहीं है उनसे कुछ होता भी नहीं अगले को मना भी नहीं कर पाते थिए हम नहीं कर पाएंगा हम से नहीं होगा उस सब में कहेंगा हम हम करेंगे हम और होगा कुछ नहीं समझ रहो ति वह ऐसे हैं देखो तीन चंग अठारा गटा होगे कितना आएगा दो इमांतारी से बताना कितने लोग ऐसे हैं अब उपर क्या करेंगे दसामलों बढ़ाएंगे भाईया क्योंकि अब तीन का भाग दो में जाएगा ने क्योंकि सेस फल जो है छोटा हो गया भाग फल सरी भाजक बढ़ा हो गया तीन चंग अठारा फिर घटाएंगे दो आएगा फिर जीरो उतारेंगे फिर तीन चंग अठारा अब तो इतने तुम समझ गये होगे कि जब तक तुम्हारी इच्छा ना पूरी हो जाए तब तक तुम दसामलों नहीं बढ़ाओगे नीचे जीरो बढ़ाते जाओ उपर जीरो बढ़ाओ छे बाल ले जाओ बुढ़ा उड़ा जाओ लड़के बच्चे उजाए तो चाठी बढ़ाएंगे फिर नहीं हो गई आई फे जाता जाएगा जाता जाएगा समझ रहे हो ना तो तुम चाहते हो कि अपनी जिंदगी में इसको पूरा कर दो लड़के बच् जान हो जाएगी कि ही करना टाइब का है ऐसे समझ तो इनकी एक क्रेडिट बन जाएगी जैसे देखो अगर आपने किसी से पैसा लिया माली जी आपने कहा भई यह बहुत जरूरी है तो 10,000 रुपया बहुत जरूरी है मर रहें खाने बिना और अगला आपको अगर दे दिय आपने उसको लटा के फुटी कवडी नहीं दिया दुबारा प्षोन करता है तो हम बिजी है अरे अभी थोड़ी दिर बात करना होता नहीं अरे लोग पैसा लेने के बाद बहुत उनके प्रावलम आज जिन्दगी में इसले किसी को पैसा मत देना अगर उसको सुकून से ज नहीं चुका रहे हैं तो बैंक का एक रिकार्ड होता है ठिक है credit score जिसे वोलते है उसको अपडेट कर देता है यह आदमी लटखोर टाइप का है फिर उसको कोनो bank loan नहीं देता है समझ रहे हो तो वह क्या है ये इनकी credit है इनके उपर line लग गई इनकी credit है बन गई कि हाँ ये सेम ऐसे नहीं आएका तो मुझे कमेंट में बता देना चलो आठमा टाइब में आजाओ यह थोड़ा सा अलग टाइब का है थोड़ा दमदार टाइब का है यह मतलब फिर भी मज़दार है चलो, इसमें 0 आएगा क्या, अठमा टाइप कहां गया रे बाबा, इसमें भी 0 नहीं आएगा, यह और खतरनाक है, देखो कैसे, पहले हम क्या करेंगे, एक बार तो जाएगा नहीं, क्योंकि सेबन का भाग अगर इसमें एक बार जाएगा, तो यह बहुत बड़ा हो जाएगा माइनस छे आएगा, ऐसा तो कर सकते हैं हम, इतना तो मेरे हिम्मत है नहीं, तो 0 बार ले जाएगे, गटाएगे एक आएगा, अब उपर दसमलो बढ़ा क्या जिरो उतारेंगे, अब एक बार जाएगा, ठीक है, तो साथ एकम साथ, गटाएगे तीन आएगा, अब दसमलो बढ़ाया है, तो क्या करेंगे, जिरो उताल लेंगे, साच्चों गटाएगे, गटाएगे, क्या आएगा, दो, ठीक है, आप क्या करेंगे, समझते जाना ऐसे, देखो भाई, इनको इसी मरजेस्ट करो, किसी तरह दिखाओ इनको, बस, छोटा कर देता हूँ थोड़ा सा, अब क्या उतारोगे उपर से, समझते जाओ भाई, यह साब दू ही आया था, जिरो उतालो, साथ दू न, चौदा, गटाएगे, छे आएगा, अब फिर क्या गटाओगे, जीरो उतालो, दसमलो बढ़ाया हो, साथ अर्थे, छपपन, गटाओगे क्या आएगा, चार, जीरो उतालो, साथ पचे पैंतिस, गटाने पर क्या आया, पांच, अब इनको कहो, और मैं छोटा कर दो, तुम्हें दिखेगा नहीं, तो पांच को मैं यहाँ ला गटाओगे कितना आएगा एक, आप यह माल लो, इनको इसी नीचे लाके जोड़ दो, इसी नीचे भी जा रहा है, ठीक है, अब देखो, वन पहले भी था, वन फिर आगया, हमने वन से इस्टार्ट किया था, यानि हम अर्थ से फर्स पे गए, फर्स से फिर अर्स पे आए, अब फिर से अगर इसे भाग करोगे, तो फिर जीरो उतारोगे, फिर एक बार जाएगा, साथ एकम साथ, और फिर देखो, यही प्रकिरिया यहाँ फिर रिपीट होना शुरू हो जा रही, और फिर यही होगा, यानि हम एक लाइन में यह कह सकते हैं, दुबारा धोखा ना कि यही पूरा पूरा रिपीट होगा, और फिर होगा, ऐसे बार बार होगा, समझ रहे हो ना, ताइम बहुतेज भी तरा है गुरू, तो इस तरीके से फाइनली हम इसको क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ, ऐसे 7 से भाग हुआ है, यानि 1 अपान 7 न, 1 अप यह वन नहीं रहेगा, वन तो, वन तो यह एक्स्ट्राप ले जाने बारा हम न, इतना रिपीट हो रहा, ठीक है, दस मिनट का प्राया मैं वीडियो करता हूँ, लेकिन यह, दस मिनट में कुछ हो नहीं रहा है, यह कोई अंटी जी का रिल थोड़े है, कि एक मिनट मैं इसे इसे कर दियावस हो गया, खतम, खतम है नहीं होता, दस मिनट में भी नहीं खतम हो रहा है, समझ रहो, और मैं आंटी को नहीं बोल रहा हूँ बात, तू समझ रहो किसको बोल रहा हूँ, चलो किसी को लगना जाए, इसले मैं ऐसा बोला, चलो ठीक, आगे बढ़े, तो अगल समझ में आया का मुझे कमेंट करना कि टाइप नंबर सा आठ का पहिला नहीं समझ में आया हम फिर बता देंगे ठीक है निपर दने आप से रिक्वेस्ट है चलो अगला भी कवर कर लेते हैं नहीं ते बीसो मिनट में नहीं होगा आठ नंबर देखो भाई यह उससे भी ज़्यादा खतरनाक है लेकिन डरने का नहीं करने का है चलो इसमें देखिए 990 है यह 223 है कौन बढ़ा है इसका मतलब बेटवा की उमर बाप से ज़्यादा है तो मतलब कुछ लोचा है कुछ गड़ बढ़ा है है ना ऐसा कैसे पॉस्बल है तो हम पहले 0 बाल ले जाएंगे यहाँ पर 0 आएगा इनको घटा आएंगे तो 2, 2, 3 अब एक बार 0 बाल ले जाने के बाद फिर क्या करते हैं 10 हमलो बढ़ाएंगे ठिक है अब यहाँ पर क्या उतारोगे बढ़ा लिया 10 हमलो बढ़ा लिया जिरो उतार लेंगे अब यह भाग सिंपल में 2 बार जाएगा अब यह मत पूछना कैसे जाएगा गुड़ा करके दे तीन सो पचास आएगा यार कुछ गड़ बढ़ एका रहे बाबा इस दो सो तैंटीस है दो सो तेइफ नहीं है 2-3-3 है रुकना इसको 2-3-3 कल लो भाईया नहीं ति कुछ छड़ा सा मिस्टेक कर जाएगा अभी आगे वो नहीं बनेगा जो बनाना चाहता हूँ ठीक है हाँ तो इसको 2-3-3 कल लिया चल भाईया रुक के वही जड़ा जल्दी जल्दी देखो 2-3-3 हो गया 0 आगया ठीक है आप घटाओ तो घटाओ गया 350 आएगा क्यों सही है कि नहीं 0 13 में से 8 गया 5 12 में से 9 हो गया 9-3-12 होता है न भाईये इसको एक उधार दिया था हाँ ठीक है चलो 350 अब कितनी बार जायेगा अब देखो पहली बार तो अभी कुछ नहीं जायेगा क्योंकि 350 है 990 है लेकिन हम ले एक बार दसमलों बढ़ाया था 0 उतार सकते हैं है न तो यहाँ पर क्या करेंगे हम बगल में 0 उतार लेंगी अब इसका भाग 3 बार जायेग कुछ नहीं दस में से 7 गया 3 14 में से 5 गया 9 गया 9 14 में से घटा आ रहें तो भाई साब कितना बचेगा 5 5 बचेगा न 530 कि नहीं हाँ ठीक है ओके नो डाउट कि कुछ और बचेगा यार 350 आया था फिर 530 ए कुछ बढ़ा रहा है मुझे लग रहा है देख लो एक बार 10 में से 7 तीन ये इसको एक उधार दिया और फिर ये इसको एक उधार दिया तो ठीक तो है एक जिरू उतारो अब कितनी बार जाएगा 23, 30, 180 उसके बाद आगे 35 बन गया ठीक है अब कितनी बार जाएगा ज़रा सोचो अगर तीन बार ले जाएगे तो बहुत ही छोटा हो जाएगा तीन बार ले जाएगे जरा सोचो 31, 70 आएगा तो इसका मतलब तीन बार नहीं जाएगा ये ये पांच बार जाएगा चुकि मैं इसको बार-बार कराया हूँ इसलिए मुझे काफी चीज़ें याद है अब पांच बार ले जाओ तो 5-0-0, 59 पैतालिक से 5 हाफिल 4, 59 पैतालिस 4-9, ठीक है घटा आलो 0-0, खटा आना भी नहीं आता क्या, यार केवल तीन मिनट बचा आगली कलास है मेरा दिमाग और दिल आत्मा तो उधर चली गई है, जलो इसको पूरा करता हूँ 10 में से 5 गया 5 12 में से 9 गया 3 इसमें से एक उधार गया था 350 हो गया अब क्या करोगे फिर फिर उताल लोगे अब अगर आप यहां देखो तो यह इसको कर लेना 11-14 वाला अब यह फिर कितनी बार जाएगा 3500 आ गया इसका मतलब यह फिर तीन बार जाएगा ऐसे अगर आप देखोगे तो क्या होगा पता है बन गया लाइन बन गई अब ऐसे लेके जाओ इनको 2-3-5 फिर 5 बार जाएगा फिर 3-5 फिर 3-5 फिर 3-5 फिर 3-5 आए फिर जाएगा गुरू यह करके देख ले ना इतना तो आप जनवे करते हों सिर्फ मैं टाइप बता रहा था अब आफ यह तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा आगली क्लास में इस हो जाएगी ठीक हाइगा समझ रहो ना तो अब इसको हम क्या लिख सकते हैं इसको हम लिख सकते हैं दो तीन तीन बटा नौसो नबबे इक्वल 0.235 इसमें 35 के उपर बार लगाएंगे भले फैमली में और नंबर हैं आगे दो के उपर नहीं लगाएंगे मैंने जैसे लोन अला एक जंपल बताया ना हो सकता है किसी घर में चार भाई हूँ चार भाई में से मान लेजिए कि दो लोगों ने बैंक से लोन लिया एक भाई अपना पेट की रोटी काट करके फिर भी लोन चुका देता टाइम पे तो उसका क्रेडिट अच्छा बनता बैंकों की नेजर में रिकार्ड उसका अच्छा है उसको लोन मिल जाता है लेकिन द nos a 2 अबर है लेकिन सब पर नहीं लगेगा नहीं तो काओंगे यहां भायं सब नंबर तो थे सात में तो यह लाइए क्योंकि दो रेपीट नहीं हुवा तो jó नंबर बार बार रेपीट हो रहा उसे पर बार लगेगा जैसे पीछी के वालन देखो इसमें देखो पूरा रिपीट हो रहा था इसमें देखो केवल ये वाला छे रिपीट हो रहा था दसमलोग बाद वाला दसमलोग पहले वाला रिपीट नहीं हुआ दसमलोग बाद वाला वो अलग परिवार में है ठीक है तो गुडनखंड यानि factor ध्यान से देखना गुड़नखंड क्या होता है और आभाज गुड़नखंड क्या होता है साथियों ऐसे इनके कई नाम है गुड़नखंड को इंगलिस में factor बोलते हैं क्या बोलते हैं factor इनके बारे में थोड़ा सा समझना गुड़नखंड खंड मतलब होता किसी का भाग इसे आपवर्तक भी बोलते हैं वीभाजक भी बोलते हैं मतलब ये तीनों एक नाम है जैसे किसी का स्कूल का नाम पंका जह घर उसको रोहन नाम से बुलाते हैं होता नहीं, आपने देखा होगा न कुछ लोगों के डबल नाम होते हैं निकनेम वो ऐसे ठीक है इंगलिस में फाइक्टर इन दोनों के इसको डिवाईजर भी बोलते हैं नाम करण हो गया अब काम देखो पहले नाम फिर काम लेकिन काम भी होना चाहिए तभी नाम का फायदा होता है काम में देखो क्या है यह है गुडणखंड और यह है अभाज गुडणखंड मतलब समझना पहली बात तो गुडणखंड और अभाज गुडणखंड दोनों में अंतर आपको तब समझ में आए पढ़िया जब आपको भाज और अभाज संख्या पता हो लेकिन अभी पता है नहीं तो मैं आपको म आप यह समझ लो थोड़ा सा फाट कट में जैसे यह बाज संख्या आए न यह दोनों एक दूसरे से संबंधित हैं इस यह क्या है भाज संख्या समझ ना कैसे जैसे संख्या 12 ले लिया और इधर संख्या ले लिया तेरा अगर हम देखें तो बारा में एक का भाग करेंगे तो जीरो से स्फल आएगा भाग कर लेना भाग करना सिखा चुका हूँ दो से भाग करेंगे तब भी जीरो से स्फल आएगा तीन से करेंगे तब भी जीरो आएगा चार फे छे से या बारा फे कि बोलो हाँ या नहीं भाग कर लोगे तभी इन में से किसी से भी भाग करोगे तो जीरो से इस्फाल आएगा क्लियर कमेंट के चक्कर में ना पढ़ो कमेंट सबका देख रहा हूँ लाश्ट में पढ़ूंगा जिनको सीरियफली सीखना है लाश्ट तक जूड़ेंगे लाश्ट में सारा कमेंट पढ़ूंगा जिनको लग रहा है मेरा नाम ले ले वो भाग जाए यहां से नाम ने लेता मैं किसी को सिर्फ पढ़ाई उनली पढ़ाई चलो तेरा में एक का भाग करेंगे तो ठीक है और तेरा में तेरा का भाग करेंगे तो ठीक है बाकी है और कुछ भी ठीक नहीं है कैसे अगर हम साथी मेरे एक का भाग करेंगे तेरा में तो एक एक कम एक घटा एब जीरो खतम हो जाएगा 3 एक दिया है 3 0 सेजब lists आएगा ना मतलब यहां कटा होगी 0 ठीक है वट अगर हम 13 में 2 का भाग करें है तो क्या 0 आएगा नहीं आएगा ना अगर किसी संख्या में किसी संख्या का भाग करने पर 0 सेजबस के फल नहीं आता है तो हम कहते हैं कि वो संख्या ञगा से पूर्टा विभाजित नहीं है कौनि इस एला रहा है कि चलो आई समझो कि किसी की कुछ इच्छाएं है अगर आप सारी इच्छाएं पूरी कर देते हो कोई भी नहीं बचती, जीरो इच्छाएं बच रहीं, तो समझ लो वो संतुष्ठ है, आगर उसकी कुछ इच्छाएं धूरी हैं, तो मतलब वो संतुष्ठ नहीं है, समझ रहो, चलो देखो, ये समझ में आगया भाज्या भाज्य, तो ऐसे आप समझ लो कि ऐसी संख्या, जिसका संख्या खूद हो, और वन हो, बस, और कोई नहीं हो, वो अभाज्य होते हैं, दूफरी लैंड में समझ लो, ऐसी संख्या, जिसमें भाग करने पर जीरो सेस्फल आए, वो संख्या, कौन-कौन, यानि वन और वो खूद हो, नहीं समझ में आए बात, मतलब आप ये समझ लो कि आएसी संख्या जिसके सिर्फ दो गुडन खंड हो, बस, सिर्फ दो, ये कह सकते हैं, दो से अधिक ना हो, बतलब एक तो वो संख्या खूद से, दूसरी भासान समझ लो, कट जाए, एक वन से कट जाए, बस, एक खूद से, एक वन से, क्लियर, आ रहा है न, कोई दिक्कत किसी को, बढ़िया, चलो देखो, ऐसे, अगर इधर संख्या ले लिया, मैंने 14, 14 देखो, 1 से भाग करने पर भी 0 आएगा, 7 से भाग करने पर भी 0 आएगा, 14 से करने पर भी 0 आएगा, ठीक है, यानि 14 के कितने फैक्टर है, 4, लेकिन वना इसके कितने सिर्फ 2, ये आपको लगता है, कोई और संख्या है, जिससे भाग करें, वना इसमें तो जीरो आएगा, जीरो से भाग करेंगे, तो जीरो से भाग करेंगे, तो जीरो आएगा, वना इसमें वना इस से भाग करेंगे, तो जीरो आएगा, बाकी और कोई संख्या नहीं है, लेकिन, चाउदा में अगर one का भाग करेंगे तब भी zero आएगा two का भाग करेंगे तब भी zero आएगा seven का करेंगे तब भी zero आएगा तो आईसी संख्या जिनको धेर सारी संख्याओं से भाग करने पर zero से फलाए वो भाजे हैं जिनको सिर्फ और सिर्फ कुछ निश्य संख्याएं हो एक तो वो खुद हो एक वन हो बस वो अब भाजे है इसको और बिस्तार से समझाओंगा भाज भाज में अभी के लिए ये टॉपिक इतना ही में पॉइंट पे आओ ठीक है चलो तो भाज भाजे समझ गए अब गुडणखंड और अभाज गुडणखंड दोनों में से मैं आपको दोनों पता देता हूं देखो जिस संख्याएं जिससे बारा है न बारा को एक से भाग करें दो से करें तीन से चार फे छे से बारा फे भाग करने पर जीरो से फलाएं तो वो क्या है उस संख्या का गुड़नखंड है ठीक है समझो इसको ऐसे मोटा मोटा समझो जैसे मालो संखे ले लिए 12 चलो अब मैं कहता हूं कि इसका गुड़नखंड क्या क्या है चलो मालो मैं ले लिए एक दो तीन चार पांच ट्राइए करो अगर 12 में मैंने एक कभा किया तो जीरो फिर दो उतारा जीरो इसका मतलब 0 से थफल आ गया मतलब हम कहेंगे कि यह इसका क्या हूं इसका फैक्टर है अब दो फो ट्राइए करो जीरो से इस फ़ल आ गया आ गया तो हम कह सकते हैं कि दो भी इसका फैक्टर है अच्छा आफे तीन से करो तो यहां फैक्टर है अच्छा पांच से कर लो जीरो आया नहीं आया ना तो पांच इसका फैक्टर नहीं है क्या है पांच इसका फैक्टर नहीं है समझ में आया ऐसे आप तीन से करोगे चार से करोगे सब में जीरो आएगा तो यहां पे आप लिख दोगे तीन चार पांच नहीं इसका फैक्टर तो पांच नहीं लिखो ग कि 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 समझे या तो जिस संख्या से मतलब भाग करने पर जीरो सेजपवल वो संख्या उसकी फैक्तर होती है यानि कि लागर YouTuber है माँल संख्या फान्च चाला है न लागए इसमें संख्या दोंबारा का फैक्टर है यानि हुड Pa warn तक है समझा ठीक है अच्छा अगला जैसे मालो मन ले लिया छे तो संख्या छे कि आप वर्तक कौन-कौन से हैं जरा देखो यहां से प्राई करो चलो बताओ इमांदारी से जल भाई अगर एक का भाग करेंगे छे में तो एक छक्का छे गटाने पर जीरो आया तो इसका पौर तक है दो से भाग करो जीरो आया तो दो भी इसका पौर तक है अभी सब कर डाउट लूँगा सबर करो थोड़ा इसी तरीके से अगर हम तीन से करेंगे तो यह भी इसका पौर तक होगा भाई यह चार नहीं होगा कैसे ज़रा देखो चार एक कम चार देखो बच गया नीचे ना बच गया ना मतलब इनकी मांग थी चार पांठी और पूरा किया आपने केवल कुछ ही बच गई दो इच्छाए इनकी तो यह इससे पूरी तरह से सटिसफाइड नहीं है मतलब इसका कुछ सेसफ़ बच रहा है तो यह क्या है इसका अपवर्तक नहीं है स्भाई से करोगे तब भी 0 नहीं आएगा पांच एक कम 5 से सब नाम है घया न麼 यह सिर्फ अपवर्तक आप पढ़ रहे हो अभी यानि गुणनखंड या विभाजक सब एक नाम है अभी अभाज गुणनखंड आज मैं नहीं बता पाऊंगा कल बताऊंगा अगली क्लास में आज सिर्फ गुणनखंड ठीक है ओके चलो समझ गए नहीं डाउट है कोई तो मुझे बता देना अठारा चौबिस इनका फाइक्टर आप लोग करके मुझे बताऊंगे यह होम वर्क है ठीक है कलास बहुत बड़ी यह वाली चलती नहीं है क्योंकि यह फ्रीज ज्यादा बड़ा लोग देखते नहीं है अगर आप इसको खुब लाइक शेयर करोगे 10,000 व्यूज बनाओगे 24 गंटे में मैं इसको 2-2 गंटे चलाओंगा देखता हूँ आप करते होग नहीं ठीक है और आज का यक्षप्रफ्न है भारत का सरबाधिक जनसंख्या वाला जिला सरबाधिक जनसंख्या वाला जिला ठीक है क्या सरबाधिक जनसंख्या वाला जिला माइक्सिमाम पॉपुलेशन वाला जिला डिस्टिक हो सकता है मेरी लेंगोज थोड़ा फगडबड़ो ठीक है maximum population वाला distinct name आपको बताना है तो कल तक क्या पढ़ा था यहाँ पे दिख रहा है आज क्या पढ़ेंगे उदर फाइड में लिखा है comments अभी के पढ़ूँगा मैं last में class के end में तब तक जिनको पढ़ना है seriously वो पढ़ाई करेंगे ठीक है जो only पढ़ने वाले हैं वही यहाँ पर रुकेंगे बाकी बात चीत करने वाले अपना इंज्वाय करते रहेंगे उनकी अलग इंदगी है कल आपने पढ़ा था कि composite and prime number क्या होते हैं भाज यहवाज संक्या जो कि इसी topic का हिस्सा था इसलिए बताया बाकी इसको अलग से बिश्तार से पढ़ाऊंगा ठीक है आपने यह भी पढ़ा कि गुड़नखंड क्या होता इसकी परिभासा क्या होती वो भी बताया था class number 7 में आज आप पढ़ेंगे गुड़नखंड वा अभाज गुड़नखंड में क्या आंतर होता है और अभाज गुड़नखंड करना कैसे सीखते हैं मतलब कैसे निकालते हैं अभाज गुड़नखंड आईए थोड़ा सा इनका color change करते हैं आँखों को ज्यादा आराम नी देने का आईए तो अगर हम इधर साइड में लिख दूँ गुड़नखंड क्या गुड़नखंड इंगलिस में इनको फाइक्टर बोलते हैं अब आज गुड़नखंड अंतर समझना दोनों में आज ये चीज क्लियर हो जाना चाहिए क्योंकि आप लोग बेसिक मैथ के बड़े उमीद से जुड़े हैं तो ये सारी चीजें यहाँ पर आपको फाइनल मिल जाना चाहिए है ना जस्मा उस्मा रखे हो तो लगा लो भईया क्योंकि आख यह कह बार मिलती जिन्दगी में चलो प्राइम फैक्टर जैसे फार एक जामपल एक छोटा फा नंबर ले लूँ प्यारा फा तो इनके गुड़नखंड क्या क्या हो सकते हैं दोला के वन टू फोर एट शिक्टिम गुड़नखंड होता क्या है यह मैं कल की कलास में बता चुका हूँ नहीं देखे तो उसको देख लो तब है क्लियर होगा अगर आभाज जी गुड़नखंड की बात करें तो प्यारे आभाज जी गुड़नखंड 16 का क्या क्या होगा पता है तुम्हें 2 दुना 4 दुना 8 दुना 16 यह सब ही टू लिखे हैं भले उनकी सकल अलग अलग है लेकिन दो हैं सब जिने प्राइम फैक्टर बोलते हैं क्या बोलते हैं इनकी खासियत ये होती है कि उनमें जितने भी नंबर होते हैं, जितने भी नंबर सामिल हैं, ये सब ही अभाज्य होते हैं आपस में, सब अभाज्य हैं, कोई भी भाज्य संख्या नहीं है और उनका सब का गुड़ा कर लें आपस में, तो ये मुख्य संख्या प्राप्त हो जाती है ठीक है, clear? लेकिन इसमें आसा नहीं है, इसमें कोई भी संख्या भाज्य भी हो सकती है, अभाज्य भी हो सकती है और इनका गुड़ा करने का इसमें कोई रूल नहीं है ठीक है इनका आपस में गुड़ा नहीं करना आपको जैसे ये देखो अभाज संख्या है नहीं है ये ना भाज ये है ना भाज ये विरादरिस बाहर है male female में नहीं है third gender में है जालो ये क्या है ये अभाज है ये क्या है भाज है ये ये भी भाज है क्याद आप ये है सिर्फ दुड़ा औलि फाइकटर ये अभाज और येंगुड़ा सा और filter है समझा रह無 जैसे तो यह simple वाली दाल है वो fry कर दिया गया थोड़ा सा चलो आप समझ गए एक और समझो जैसे माल लो कि मैंने लिख दिया यहाँ पर 35 तो 35 के जो factor होंगे only factor वो one होगा two तो होगा नहीं कुछ लोग कहेंगे two का है नहीं होगा कल बताया हूँ बच्चा कल नहीं देखे हो तो मत समझो कल की कलास में बताया हूँ इसका factor two क्यों नहीं होगा तीन चार नहीं होगा पांच इसका factor होगा साथ होगा और 35 होगा यानि वो सब ही संख्या इनके factor होंगी 35 के जिन से भाग करने पर 35 में मतलब 0 से फ़ल आए मतलब 7 से भाग करेंगे 35 में तो 0 से फ़ल आएगा पांच से भाग करेंगे तो 0 से फ़ल आएगा 35 से करेंगे तो 0 आएगा अब अगर हम अभाज जी गुड़न खंड की बात करें तो सबसे पहले इनको हम 5 से डिवाइड करेंगे तो 7 आएगा फिर 7 से करेंगे हो गया खाता हम बस इसमें 1 को नहीं लिया जाता कोई मतलब नहीं यानि इसके अभाज जी गुड़न खंड क्या है 5 और 7 लेकिन इसके गुड़न खंड क्या है एक पांच साथ पातिस सभी को समझ में आ रहा मेरी बातें एक बार यास बोल दें और यह सेशन को फटा फट लाइक करें देखो आप लोग अगर लाइक कोई करते हो ना थोड़ा मोटिबेशन मिलता है कि क्लास बढ़िया चले ठीक है चलो आप आप आगे बढ़ते हैं अब माल लोग क्या मने ले लिए 40 1 और इसका फ्लेक्टर और क्या होगा 2 4, 5, 8 और 10, 20, 40 यह सभी इसके फ्लेक्टर हैं यानि इसमें से किसी भी एक संख्या से अगर आप भाग करो इनको तो 0 सेशफल आएगा सभी को मेरी बाते के लिए रहे ही मस्त कोई डाउट ना कहो समझ मज में आओ था एक बस इसे देखा था कहां सभी देखा था यहां मूँ देखा था आएगा अब अगर इस 40 को हमने इधर ले आया तो इनके अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे अभाज्य गुणनखंड निकालते कैसे हैं आप लोग यह तो पूछा नहीं रहे हो यह कह रहे हो यह लाके लिख दे रहे हो लेकिन आ कहां से रहा भगवान कहां से गिर रहा है यह बताता हूं देखो जैसे इनका ले लो तो अगर दो दूना चार बताता हूं दो से भाग करेंगे बीस आएगा फिर दो से करेंगे दस आएगा फिर दो से करेंगे पांच आएगा और फिर पांच फ़तम दो दूना चार दूना आट दूना आईशा कैसे दो दूना चार दूना आट पंचे चालिस लेकिन ये बना कैसे मेरे दिमाग में खोपड़ी में आया कैसे कि हम दो दो तीन बार लिख दे एक बार पांच बार लिख दे तो लोग सोच रहे होंगे मने मन गरी आ रहे हो गया है बतानी कहां लिख दे रहा है बताता हूं देखो यह समझगे आप देखो निकालते कैसे हैं जैसे मैंने संख्या ले लिया चालिस इनके आभाज गुड़नखंड करना है तो देखो प्यारे सबसे पहले इसे हराई फना होगे इसे जानते होग नहीं अपने घरण में बुड़े बुजर को उसे पूछना हराई मतलब क्या होता है जो देखो ऐसे करोगे हर एक नमबर में फिर यहाँ पर उपर इस नमबर को बिल्कुल इज़त के साथ लिखोगे अच्छे से फिर आपको सबसे छोटी गिंती लेनी है जिससे इसको भाग करना है ठीक है मतलब इसका जो सबसे छोटा फिर छोटा क्या हो गुड़न खंड हो तो वो क्या होगा वन होगा वन को हम छोड़ देंगे इग्नोर कर देंगे क्यों क्योंकि one हर किसी के गुड़न खड़ में आ जाता है समझ रहो तुमको एक लाइन बताया था शुरू की कलासों में ही कि एगर कोई किसी को हद से ज़्यादा भाव देता है तो उसको लोग रद्धी के भाव समझते हैं तुमको रद्धी के भाव उनको समझा जाता है इफलिए इसको one से भाग नहीं करते हैं क्योंकि one से भाग हर किसी में चला जाता है और फर्क कोई पढ़ता नहीं है समझ रहो तो one से नहीं करेंगे फिर अगला नंबर क्या आता two two से भाग करेंगे इसको और यहाँ पर 20 आएगा देखो आता कैसे है दो दूना चार घटाया तो 0 आया सेस्फल खतम अभी उपर क्या बच रहा है यह 0 बच रहा था यह 0 लिख लिया कर यह वाला 0 देखना ललका वाला नहीं अब अगर हमने उपर से 0 यहाँ उतारा है तो हमें एक बार भाग ले ही जाना है 0 नहीं कोई भी नंबर उतारा है जब मैंने भाग वाली स्रीज बढ़ाया था उसमें इस तरह का सवाल बताया था कि अगर एक बार भाग कंप्लेटली खतम हो जा रही लेकिन लाश्ट में कोई गिंती उपर बच रही जो की भाजक से छोटी है ऐसी दसा में उपर एक 0 बढ़ा के भाग खतम करते हैं तो उपर एक 0 बढ़ाएंगे खतम तो जो हमें मिलता है उपर समझना है यहाँ पे उपर जो मिलता है इसको बोलते है क्या भाग फल भाग फल को यहाँ लाके निच्चे लिखते हैं जो पहले उपर होता है अगली बार निच्चे चला जाता है ठीक है और जिससे भाग करते हैं वो होता है भाजक इंगलिस में बोलते हैं डिवाईजर क्या डिवाईजर डिवाईजर को हिया लिखते हैं आगे प्लियर ये रोल समझ गए अब बार बार हर एक बार मैं नहीं बताऊंगा ये चीज चलो चलो फिर आपके मने दिल में जो भी सवाल आ रहे हैं उसे कमेंट करना और मैं देखूंगा अभी बस थोड़ा समझा लू तब फिर दो से इसको फिर से भाग करेंगे क्यों करेंगे क्योंकि हमें पता है दो से भाग करने पर ट्वंटी पूरी तरह से डिवाइड है तो दो से भाग करेंगे दस आएगा फिर इसको दो से भाग करेंगे दस को तो पांच आएगा फिर पांच को अगर आपके मन में सवाल होगा कि दूर्से काहे ना करोगी लो कहे लो सेसफल आ जा रहा है न अगर किसी संख्या को किसी संख्या से भाग करने पर कोई भी सेसफल आ जा रहा है तो इसका मदलब वो उसका गुड़नख़ नहीं है हम नहीं करेंगे दो से भाग इसको दो से इसकी सारी इच्छा हैं पूरी नहीं हो रही भाईया बज जा रही है ठीक स्ट्रा तो इनकी बात नहीं बनेगी तो ऐसे तीन चार किसी से नहीं होगा पांच का पांच से ही बनेगा तो इसे 5 फिर 0 इसका मतलब 5 ही है तो इस तरीके से आ गया क्या आपके 40 का जो आभाज गुडन खंडाया वो आया क्या 2, 2, 2 और 5 लाश्ट में 1 को भी लिख लेते हैं कोई बुराई नहीं है ये भी इसी का हिस्सा है तो यही चीज तो मैंने पीछे लिखा था कुछ और था रुड़ी था ठीक है नो डाउट किसी को बढ़िया समस्ता है तो यही था अब आज गुडन खंड करना देखो यार कलाफ नना चाहते होए भी यह क्या चमतकार हो रहा है कभी-कभी मैं ऐसे दिख रहा हूँ उल्टा कभी-कभी सिद्धा क्या आपको भी ऐसे दिख रहा हूँ कैमरे में हाँ चले आगे चलो ठीक है तो यह समझ गए यार टाइम बड़ी जल्दी निकल जाता सोचो 10-15 मिनिट में कुछ हो जाए तो कुछ होता नहीं है चलो एक और बता देता हूँ छोड़ो जो भी टाइम हो रहा जाने दो आज क्लास बड़ी चलेगी बिना बड़ी चले कुछ होगा ही नहीं पढ़ने वालों के लिए ठीक है चलो देखो आगे क्या है अंजली गीता राजपूत सुनीता देभी पंकाज मोहित मुसीव खान आओ आओ देखो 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 च्छतिस सबसे पहले ऐसे करेंगे मुझे यह बताओ कि च्छतिस दो से completely divisible है या नहीं है सबको पता है बच्पन से जानते हो तो दो से जब हम भाग करेंगे च्छतिस में प्यारे साथी तो 18 आएगा 18 भी दो से फुली डिवाइड है पता आपको दो से भाग करने पर 18 डिवाइड हो जाएगा तो दो से भाग करेंगे 29 अठारा अब क्या 9 2 से डिवाइड होगा क्या 9 2 से डिवाइड होगा हा या नहीं बताओ अज़े मुझे जो दिख रहा है वो आपको नहीं दिख रहा है न पता है मुझे क्या दिख रहा है मुझे सामने वाले कैमरे में कभी कैम उल्टा हो जा रहा हूँ बट रियल में वीडियो में ऐसा नहीं हो रहा सायद कि हुआ कभी ऐसा है मेरा सिर नीचे दिख रहा है उपर उपर दिख रहा है क्या मुझे लगता है मेरी आँखों का ब्रहम है या उसका एमरे का कुछ खत्रा है तो दो से इसको भाग करेंगे तो दो चौक आठ ये देखो दो से फुली डिवाइड नहीं है नहीं है ना इसका मतलब दो से अब उसको भाग हम नहीं करेंगे क्योंकि से सभल बच जा रहा है फिर तीन से करेंगे दो तिन तरी कर नो फिर तीन एक कम तीन खतम नीचे एक आगया बस खतम तो इसके अब हाजी कुड़न खंड क्या क्या होंगे पैरे फाथी दो दो तीन और तीन लाश्ट में वन भी लिख दो नीचे जो रहता है हो गया, खातम सभी को समझ में आया कोई डाउट ना किसी को बढ़िया एक बढ़ सभी साथी जोड़दार सेशन को लाइक शेयर करें, देखो आपकी जिम्मेदारी है Responsibility अपना समझते जाओ अच्छा जिससे मैं बड़ी बड़ी क्लाफ चला सकूँ हो गया, चलो एक और एक और दिख रहा है अगर मैंने एक संख्या ले लिया साथ कितने लोग कर लेंगे, इमानदारी से बताओ, चलो हाथ उटाओ कितने लोग कर लेंगे कर लोगे, चलो ठीक है, बड़ी आए, आओ चलो आओ अच्छों तुम्हें दिखाए, जहां के इंदुस्तान की है न, चलो तो सबसे पहले इसको सबसे छोटी संख्या फे ट्राई करेंगे, आपको पता है कि सबसे छोटी संख्या वन से इस्टार्ट होती है, काउंटिंग नंबर, लेकिन वन से भाग करने पर कोई फ़क पढ़ता नहीं है, तो हम वन से नहीं करेंगे, दो से करेंगे, हमें पता है कि 2 से भाग करने पर 0 से फ़ल आ जाएगा क्योंकि हमने इतना पढ़ा है अलरेड़ी पहले 2 से भाग करेंगे यानि 30 आएगा ना 60 कादा 30 तो 2 से भाग करो 30 आएगा इसका लिखने का क्या तरीका है पहले पहले बता चुका हूँ अभी कि यहां पर 30 क्यों लिखेंगे दो यहां क्यों लिखेंगे बताया हूँ फिर 2 से भाग करोगे 30 में तो 15 आएगा अब 2 से भाग नहीं करेंगे 15 में काहे को काहे को सेसफल 0 नहीं आएगा फिर सेसफल 0 नहीं आ रहा है इसका मतलब जो दो है वो संख्या पंदरा का गुलंखण नहीं है तो क्या करेंगे फिर भईया तो इसका गुलंखण मिलाएंगे इससे इसका गुलंखण कौन होगा फिर तीन है तीन से भाग को और तीन पज़े बंदरा अब 3 से भाग 5 को नहीं करेंगे क्योंकि 3 से 5 की नहीं बनती है 3 से भाग करेंगे 5 में तो 0-70 नहीं आएगा तो जिस से जिस की बनती है उसको उससे मिला दो भया लफटा हो चलो तो को गी बनती किस से ऐ pa f जानेंगे जब पढ़ने लगो किस जा जाओगे इसका किसे बनता है चलो तो five में five से भाग करेंगे एक बार जाएगा तो इस तरीके से आए आके देखो दो और चार और यह क्या है तीन और यह पांच एक one भी last में बनता है चाहे तो इसको यहां 1 भी लिख दो या ना लिखो गे तब भी कोई गलत नहीं करेगा बस खतम तब भी समझ गे ना मेरी बात किसी को कोई डाउट ना चलिए ठीक नाम हो आम किसी का नहीं लेता हूं मैं नाम लेना छोड़ दिया मैंने only पढ़ाई no नाम चलो तो ये चीजें समझ में आ गई सभी को अभाज ये गुड़ अनखंड करना सीख गया आप अच्छा बहुत अच्छे बच्चे हो तुम लोग फिर टेली गराम पे नहीं जुआइन किया था बच्चा पार्टी तो कर ले ना अभी आगे भी मैं पढ़ाऊंगा लेकिन कुछ important जनकारी सुन लीजिए ना उम्र की सीमा हो न जन्मों का हो बंधन क्योंकि इस सीरीज में 110 साल वाले भी पढ़ते हैं सीखने की कोई उमर नहीं होती यह आपके feedback अभी question आगे करवाऊंगा इस सीरीज में 100 वीडियो मिलेंगे और प्रतेग वीडियो में आप जरूर कमेंट करोगे क्लास के बाद में कि आप कहां से पढ़ रहे हो कितना बज़े पढ़ रहे हो जिम्मेदारी है आपकी समझें इस वीडियो का सीरीज का नया सीरीज डेली सुबा पांच बज़े आता है लेकिन कभी-कभी हम इसे और टाइम पर भी दे सकते हैं मतलब एक्स्ट्रा वीडियो और जो सारे के सारे सभी सवाल का जवाब देगा सारी कलाफ एटेंड करेगा वही सारी कलाफ एटेंड करोगे तभी तो सारा जवाब देपाओगे तो आपको मिलेंगे फाद थाज़न अगर आप बीच से कलास देखते हैं पहली कलास से नहीं फालो कर रहे हैं तो आपको द और अच्छा एक नमबर मान लो कि मैंने ले लिया 2, 4, 3 अब बताओ ये किस से डिवाइड होगा इमांदारी से मुझे कमेंट करके बताना क्या ये दो से डिवाइड है क्या ये 2 से फुली डिवाइड है क्या 2 इसका गुड़न खंड है क्या 2 इसका फैक्टर है या दो इसका भिभाजक है नहीं है बाद तो सब एक है यह भरम है किवल नाम का भरम है आँखों का भरम है समझ रहे हो आज कल राजनिती बाले भी ऐसे आपको भरमित करते हैं आपकी आँख फोड़ देंगे फिर कहेंगे मैंने तो चस्मा दिया इसको चस्मा देके फिर साथ में फोटो की जाएंगे कहेंगे देखो मैं अच्छा काम कर रहा हूँ न देश के लिए जनता के लिए वही कंडिशन है आज बर्तमान में देश में समझ रहे हो आपकी चीज़ें कड़बढ़ कर करके वह वही लूट रहे हैं लोग देखो तो यह दो से डिबाइट नहीं है क्यों क्योंकि दो से भाग करने पर 0 सेसफल नहीं आएगा गटाओ के 0 सेसफल आया 4 उताल लिया अब 2 टू जाब 4 गटाएंगे 0 आया उपर से 3 उताल लिया 2 वन जाब 2 देखो सब्ट्रेक करने पर 1 बच गया तो 2 क्या है इसका फैक्टर नहीं है 3 से ट्राई करो 3 से ट्राई करो हो जाएगा 3 अठे 24 तीन एकम 3 फिर से 3 से भाग करोगे 3 दूना 6 3 सते 21 3 नमसब 23 3 तीन तरीक करना हो और 3 एकम 3 तो अगर आप यहाँ पर देखो तो यह पांच टाइम आया है कितना बार 5 बार इससे फाइनल में हम आईसा भी लिख सकता हूं 3 की घात 5 इसमें कोई डाउट ना किसी को यह क्या था 243 का अब हाज यह गुडन खंड करना सभी को समझ में आया बोलो एक बार यस सभी बच्चा पार्टी फटा फट सेशन को लाइक करके बताएं कि समझ में आया देखो आपकी जिम्मेदारी है आप क्लास को सिर्फ लाइक करोगे और सेर करोगे बाकी मैं पूरा फ्री पढ़ाऊंगा इस स्रीज में वादा करता हूं बहुत दिन से कर रहा हूं और हां पढ़ा भी रहा हूं पूरा फ्री आएगा बट आप सिर्फ लाइक सेर करोगे बस इतने करना है आपको ठीक है तो ये कुछ और भी कुश्चन्स हैं आपके लिए इन्हें आप लोग करके लेके आओगे जैसे 343 हो गया 256 128 1244 169 625 576 1000 इनके फैक्टर करके लेके आना ठीक है और आज क्या पढ़ेंगी उसका एक आलागी स्टेप मतलब एक और आगे स्टेप जिसे बोलते हैं LCM-HCF मेन पॉइंट आप सभी LCM-HCF जानते हैं हर जगा यूज होता है लेकिन गुरंखंड के बिने LCM-HCF बिल्कुल भी कोई मायने ने रखता है इनको बहुत ही गहराई से डिस्क्राइब करेंगे बिल्कुल दिल लगा के देखना है और कमेंट करके सब को बताना है कि मेरी बातें सब को क्लियर आ रही है किसी को कोई डाउट कोई परिसानी होगी तो लाश्ट में मैं कमेंट लूँगा ठीक है अब यह उनली पढ़ना है एक चीज और याद रखें कमेंट आप खुब सारा कॉपी पेस्ट नहीं कर पाएंगे तो तो मिनिट में कमेंट कर पाएंगे इसलिए फालतु बाते कोई कमेंट ना करें आईए पॉइंट पर आगे बढ़ते है आज का टोपिक है साथी मेरे LCM गुणनखंड करना सबी लोग सीख गया हूँ पिछली क्लास में मैं बता चुका हूँ ठीक है ये लाइब नमबर नाइन है पार्ट नमबर नाइन अब भाज गुणनखंड करना कला आप सीख गया थे जैसे माल लिजिए एक संख्या मैंने ले लिया बहुत ही छोटी सी संख्या माल लिजिए 25 अब भाज गुणनखंड इसके क्या होंगे 5 गुणे 5 माल लो कि मैंने एक संख्या ले लिया 35 इसके अब भाज गुणनखंड क्या होंगे 5 गुणे 7 बताया हूँ LCM क्या होते हैं गुडनखंड बिधी से देखो बताता हूँ सबसे पहले तो नाम लेना सीख लो इन नाम LCM हर एक अच्छर का एक-एक मतलब होता है एक-एक लेटर का L means least या lowest भी बोलते हैं C means common M means multiple least common multiple जिसे हिंदी में बोलते हैं लगुत्तम समापवर्ते यह जो संदी भी छेद पढ़े होंगे हिंदी में उनको पता होगा यह समान और अपवर्त मिल करके समापवर्त बन जाता है जहां तक मुझे पता है least मतलब लगुत्तम मतलब लगुत्तम को मतलब सब फे छोटे फे छोटा सब से छोटा जैसे मालेजी आप चार भाई हैं तो जो सब से छोटको हुआ होगा वही ठीक है समान मलब कॉमन आपवर्थ आपवर्थ मैनी मल्टिपल ठीक है या गुड़ज भी बोलते हैं आपवर्थ को अभी सब खेर होगा एक्जामपल करेंगे तब जैसे करा कि संक्या 12 18 के समापवर्थ क्या होंगे कॉमन मल्टिपल पताओ जल्दी फटाफट सभी कमेंट कर दो एक बार जोड़दार कमेंट कर दो फटाफट नोटिपिकेशन यूटूब नहीं देया होगा मुझे पता है डॉन्ट वरी कोई बात नहीं आउओ 12 वा ठारा का क्या करना है समापवर्थ ना ठीक है तो पहले संक्या 12 ले लेते हैं अब आज ये गुड़न खंड प्यारे में बता चुका हूँ आप सभी को तो मुझे बताना है नहीं है न चलो तो दो गुड़े दो गुड़ा तीन ये क्या हो गया इसका अबाज गुड़न खंड दो गुड़ा तीन गुड़ा तीन ये इसका अभाज गुड़न खंड प्राइम फैक्तर दो दुना चार्ट दुन तियाई 12 दो तियाई छातरी कठाड़ा अब इसमें क्या करना हमें याद रखना कॉमन मल्टीपल निकालना है मतलब समाझना हमें इसमें ल सीम नहीं करना है कि लसी म से इस्टब पीछे रहना है कॉमन मल्टीपल यह सभी मल्टीपल है वामन कौन है कॉमन नहीं जानते हो एक कॉमन का मतलब आप देखो रूख जाब अताता हूं कि कॉमन का मतलब ऐसे समझो मालो कि मैंने यह दोनों हाथ उठाए मेरे दोनों हाथ में कुछ आइटम आपको दिख रहे हैं दिख रहे हैं कुछ कि कलम है रिमोट है इसमें फोन एक कलम है तो दोनों में क्या है वह कॉमन है समझ गे ना अभी से अच्छा एक्जामपल और क्या हो सकता मेरे दोनों हाथ में जो है वह क्या है कॉमन है समझ में आया अब अगर मैं कहूं मोटा मोटा समझाता समझ में आएगा अब मेरे दोनों हाथ में क्या है पोन है याप कॉमन क्या फोन है इसको क्या बलते है कोमन जो एक से अधिक में हो ठीक है इलियर हाओ देखो इदर कमेंट नहीं आरा मुझे किसी का कोई सब्सक्राई di पर जैसे देखो इसमें 2 है इसमें वी 2 है Maar dapat इसमें नहीं है इसमें तीन है इसमें भी दीन है यानी ये क्या है common क्या है common है तो हम नीचे लिख सकते है common multiple क्या है दो और 3 2 और 3 क्या है common multiple है या फिर आप इन्हें 2 तीया इछे भी लिख सकते है समझ मैं है लेकिन ये LFM नहीं है अभी हम LCM की बात ही नहीं कर रहे है अभी हम सिर्फ common multiple की बात कर रहे है क्या कर रहे है common multiple की बात कर रहे है या फिर हम इसे ऐसा भी लिख सकते है 2 गुड़ा 3 बराबर 6 यानि 6 से डिवाइड करेंगे तो 12 भी डिवाइड हो जाएगा और 18 भी आगे देखो पहले common multiple सीख लो उसके बात में फिर हम LCM करेंगे फिर तो आफान है इनका factor करो बहिया 2, 2, 4, 2, 8, 3, 24 ये करना कल सिखा चुका हूँ ऐसे ऐसे करके न इसका factor करो 2 23, 6, 35 कल सिखा चुका था कैसे करते हैं factor इफी लिए हर एक class देखना जरूरी है नहीं देखे हो वीडियो में comment करना मिल जाएगा अगला part common multiple देखो बच्चा बाटी दो common है दोनों में और कोई common है बताओ रजागती रहो सुबा हो चुकी है देखो आख वांग मैं भी दुलिया हूँ ना आया भले नहीं हूँ तुम भी उठ जाओ कम सुबह रहे मत ना आओ चार-छे दिन टाइम पर उड़ जाओ कुछ मत करो दुखेकशी जनुफो मैंने लिया लाइफ में अगर आप सुबा जल्दी उठते हो ना कोई कितना भी तरक दे देर राध जागने वाले आपकी एक energy का लेवल अलग ही रहेगा तो इसमें भी सनियोग से वही है क्या दो और तीन या अगर बोलें तो दो त्याएंग छे क्योंकि छे चोग चोविश छे पंचे तीस छे से दोनों डिबाइड है अभी हम LSEM की बात ही नहीं कर रहे हैं एक परकार से यह HCF बन जाता है यह HCF बन जाता लेकिन अभी हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं हम only common multiple खुज रहे हैं दोनों में common क्या है बस ठीक है clear तो इसका भी यह कर लेते हैं फिर हम LSEM पर बात करेंगे और दफ इनका अगर हम क्या करें समापवर्थ करना है ना भाया चलो देखो जो समापवर्थ हैं दो त्याई एं इनका दो गुड़ा पांच अगर इसमें common multiple यानी CM खोजें तो क्या होगा हम LSEM नहीं कर रहे हैं यहल निकाल दिया भी only CM तो दोनों में common क्या है दो फिर दो only दो वाकी कुछ नहीं बात समझ में आई सभी को किसी को कोई doubt नहीं तो यह था क्या समापवर्थ निकालना इस तरीके से यह संख्या है मानलो 18 और 24 इसको आप खुद से करोगे 36-40 यह आप खुद से करोगे ठीक है यह सिरीज में बहुत बड़े बड़े वीडियोज नहीं दे पाऊंगा क्योंकि आप लोग ज़्यादा बोर हो जाते हैं तो कल आप तक क्या पढ़ा था यह याद दिलाना बहुत जरूरी है आप तक कॉमन मल्टीपल है ना उबैनिस्ट गुड़न गुड़ज भी बोलते हैं इसको हिंदी में ठीक है कल मैं लेकिए उबैनिस्ट सब्द का जिकर नहीं किया था क्योंकि जो उबैनिस्ट है यह कॉमन की हिंदी होती है जहां तक मुझे बता ठीक है कॉमन क्या चीज होता है कल बता चुका हूँ जैसे अगर मैं एक छोटा सवाल करूँ इसमें बहुत ही छोटा सवाल है मुझे बताओ संख्या 50 हुआ 55 में कॉमन बहुत अच्छा बच्चा पार्टी देखो बहुत अच्छा बेरे गुड बहुत से बच्चे जोड़े है कमेंट सब का दिख रहा है थोड़ा सा तफली रखे मैं आगे बात करता हूँ ठीक है अभी सब का नाम लूँगा लाइस्ट में अभी काम की बार ठीक है तो यह क्या है भी या 50 और 55 के बीच में common multiple आपको बताना है आज पढ़ेंगे L-F-E-M क्या पढ़ेंगे L-F-E-M क्योंकि कल हमने C-E-M पढ़ लिया है L छोड़ दिया था आज L-C-E-M पढ़ेंगे ठीक है क्या पढ़ेंगे आज L-F-E-M चलो C-E-M और L-C-E-M में क्या आनतार है भाईया आओ Question number पहला Sankhya 12 18 L-F-E-M ठोड़ा छोटी नमबर ले लो जिससे इस बात हम आपको समझा पाए अच्छे से कि चिरो लेबल वाली बाते हैं न यहाँ पर Sankhya 6 वा 12 का L-C-E-M आओ पहले इनका हम क्या करेंगे Factor करेंगे Only Factor तो 6 के क्या करेंगे Factor याद रखें यहाँ पर Only Factor करेंगे Prime Factor नहीं गुडन खंड करेंगे ठीक है हमें L-C-E-M निकालना है Least Common Multiple छोटे फे छोटा गुड़च है न यही न Multiple की बात हो रही बटे हाँ तो अभी तक हमने क्या बताया था आपको गुडन Factor बताया था न यहाँ गुड़च की बात हो रही छोटे से छोटा गुड़च तो मैं एक काम करता हूँ सबसे पहले मैं आपको गुड़च भी बता देता हूँ तो आपने गुड़च भी आपको पढ़ना जरूरी है है न तो चलो पहले गुड़च भी इसी मपता देता हूँ क्योंकि इसकी बेजरूत पढ़ेगी जैसे फारिक ग्याम पलेग देख लो बताता हूँ छे फिर बारा फित्री गठारा थे चोग चोबिस छे बंचे तीस वैसे यह बारा चोबिस पर तेश तीस बार चोग कर तालीस बार पंचे साथ ऐसे बढ़ता जाएगा आगे इसका मैं टेबल लिख दिया एक मिन चलो आगे चलो ठीक है जैसे संख्याच यह है उसका टेबल लिख दिया ठीक है वी सुनू कुमार भारती पूजा सबका कमेंट है रामित कुमार जी सबका आ रहा है तो हमें क्या करना है LCM तो सब में कॉमन मिलाओ जफे देखो यह कॉमन मल्टिपल कल कॉमन मल्टिपल साथ बताया था ना लेकिन कुछ अलग तरीके बताया था कॉमन फेक्टर बताया था कल जो भी होगा मुझे ध्यान नहीं आ रहा कल क्या बताया था आगे देखो यह 24 तो 24 तो इसमें भी आएगा आगे चलके इसमें देखिए 36 है ना इसमें भी 6 आएगा 6 35 फिर आगे 6 चक 36 तो 36 भी common यानि अगर हम बात करें common multiple के वैसे common multiple यह है यार कल मुझे लगता है आपको common factor बता दिया था तो जो common multiple हैं वो कौन कौन से है 12 और 24 चाथिस इसके आगे अभी और भी common multiple है समझ ना लेकिन हमें सिर्फ common multiple नहीं चाहिए हमें least common multiple चाहिए छोटे फे छोटा गुड़ज तो इन में सफे छोटा कौन है 12 क्या है 12 क्या है 12 क्या है यह LCM है समझ में यह क्या है LCM है बताता हूँ चलो देखो यह क्या है यह LCM है ठीक है clear नहीं समझ में आयोगा भी बताता हूँ आप एक लाइन में समझ लो कि जो multiple होता है किसी भी नंबर का वो उसका पहाड़ा होता है ठीक है जैसे 6 का मैंने multiple लिखा है तो 6 कम 6 चे तुना 12 चे तरिक ठारा चे चोट चोटा है इसको थोड़ा सा और डिस्क्राइब करता हूँ यहां पर देखना जैसे माल लीजे मैंने question किया इसी से संबंध में संख्या आठ का पांचवा गुड़ाज मतलब वही multiple बताओ तब ही बता लोगे ना संख्या आठ का जो पांचवा गुड़ाज है मतलब आठ में पांच से गुड़ा करने पर प्राप्त होगा बस यही simple सी बात है ठीक है आओ देखो आगी कैसे आठ का पच्वा गुड़ाज मतलब आठ में पांच से गुड़ा करने पर मिलेगा या नि चालिस ठीक है अगर मैं बोलूँ आठ का बारवा गुड़ाज तो तो आठ का बारवा गुड़ज क्या होगा च्छानवे होगा ठीक है अगर मैं बोलूँ कि भाई या आठ का तीफरा गुड़ज तो चौबिस किसी भी संख्या के अनंत गुड़ज हो सकते हैं मल्टीपल इन्फिनिट हो सकते हैं मुझे इसको पहले आपको बिस्तार से बढ़ाना पड़ेगा तब LCM HCF में जाएंगे तब आपको क्लियर होगा बढ़िया समझ में आएगा एक चीज और खासियत है जो गुड़ज है किसी भी संख्या का वो उससे छोटा ही कि क्या छोटा नहीं होगा या तो उसके बराबर होगा या उससे बढ़ा होगा यह भी सेस्ता है लेकिन गुड़नखंड में उसके बराबर हो सकता है अधिक्तम नहीं तो उससे छोटा ही होगा दोनों का अंतर जो मैं आपको बताऊंगा तभी आपको बहुत अच्छा से बेहतर समझ में आएगा चलो पहले एक पॉइंट के लिए करते हैं आज पहले गुड़ज बहुत अच्छे बता देता हूं ठीक ह कि तुझे फें देखो आठ का पहला गुड़ज क्या होगा कशन आठ का पहला गुड़ज मतलब आठ को एक से गुड़ा करें तो 8 अच्छा आठ का दूसरा गुड़ज बताओं चलो जैन कि बताओ ए चयतन बारी बहुत अच्छा प्यूस बेरे गुड थीक है पोई डाउट चले आगे बहुत अच्छा आओ देखो आगे आठ का पहला गुड़ज कितना आठ आठ का तीफरा गुड़ज बहुत अच्छा परी गूड़ तीन से गुड़ा करोगे दूसरा गुड़ा तो दो से करोगे बस खत्म आगे बढ़ू, कोई डाउट ना किसी को, ठीक है, बढ़िया, मनी पांडे, बरे गुड, ठीक है, एक मिनुट उक न, चले, यह हो गया, सभी समझ गये, गुलच समझ गये न, अगर गुलच समझ गये, तो फिर, यहां पर समझ गये, जो कि लिस्ट कॉमन मल्टीपल जो है, वो इसी से संबंदित होता है, आईए, आगला देख, यहां पर समझ गये, आगे मैं क्या बता रहा था, संख्या 28 का तीफरा गुलच, जल्दी बताओ, संख्या 28 का तीफरा गुलच, बता लोगे, ठीक है, बहुत अच्छा, वेरे गुड, ठीक है, ठीक है, देख्ये, तीफरा गुलच क्या होगा, 28 को 3 से गुड़ा कर दे, 3, 8, 24, 3, 2, 6, 2, 8, 84 ना, यह बताओ, सब को पता है ना गुलच, अच्छा, 28 का सबसे बड़ा गुलच क्या होगा, मैक्सिमम मल्टिपल क्या होगा, इसका मतलब सबसे बड़ा वाला, लार्जेस्ट मल्टिपल, इंपॉसिबल है, क्यों, अनलिम्टेड है, यह गिनती, पता नहीं कहा तक गिन सकते हो न, तो वो फॉसिबल नहीं, सबसे छोटा ग्याद कर सकते हैं हम, 28 गुड़े एक, 28, लेकिन सबसे बड़ा नहीं, ठीक है, जबकि गुड़नखंड में, गुड़नखंड में ऐसा नहीं होता है, एक नजर में आपको दोनों explain कर देता हूँ, तो अब बहतर समझ में आएगा न, आओ चलो देखो, क्योंकि यह दोनों भाई-भाई हैं, इन दोनों को साथ में समाझना जरूरी है, गुड़नखंड, और यह क्या है multiple, इनकी आलाग अलग नाम होते हैं, जैसे गुड़ज है न, वैसे इसको अपवर्त भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं? अपवर्त भी बोलते हैं. इसको गुडनखंड को विभाजक भी बोलते हैं और एक और नाम से बोलते हैं. अपवर्तक भी बोलते हैं. ठीक है? तो याद रखना नाम. चलो. तो पहले इनकी बिस्रेश्था आप समझे लो? मैं बताता चलोंगा point by point. जैसे गुड़ज होंगे वह 12, 24, 36, 48, आनन्त तक होंगे नोट कर ले ना मेरी बातों को सुन ले न क्योंकि सब कुछ यहां लिखनी पा रहा हूं में कि पहले भी सेचता है कि किसी भी संख्या का जो गुड़ज है वह उस संख्या से कभी छोटा नहीं हो सकता उस संख्या के बराबर होगा या उससे बड़ा होगा ठीक है किसी भी संख्या का गुड़ज उस संख्या से कभी छोटा नहीं होता है वो या तो उसके बराबर होता है या उससे बड़ा होता है गुडन खंड में क्या होता है जैसे संख्या 12 थी गुडन खंड में क्या भया वान-टू येंके फैक्टर है ठीक है 3, 4, 6 और 12 यानि किसी भी संख्या का जो factor है अधिकतम वो उस संख्या के बराबर हो सकता है कभी भी उस संख्या से बड़ा नहीं हो सकता है जिसे बताया था ना बेटा की कभी उमर बाप से जादा नहीं हो सकती बस वास्तों में रियल बेटा होना ची समझ रहे हो ना तो जो गुड़नखंड है ये कभी भी उस संख्या से बड़ा नहीं होगा उसके बराबर होगा अधिक्तम बस और हाँ आगला गुडनखंड की संख्या निफ्चित होती है किसी भी संख्या के जो फैक्टर होते हैं आप और्तक होते हैं यानि गुडनखंड होते हैं विभाजक होते हैं सब एक नाम है उनकी संख्या लिमिटेड होती है उन्हें हम प्राप्त कर सकते हैं कि इनकी कुल कितनी संख्या है तुम्हें लगता है कि मैं इदे उदर करूँगा तो नाम बोलूँगा नाम नहीं बोलता हूं चलो तुम्हें 24 गंटे के लिए डाउन कर दिया है आगे बढ़ें तो यह हो गया क्लियर सभी को समझ में आया गुडन खंड और गुड़ज में एक अंतर समझ में आया जैसे मालो 15 अब इसकी अगर हम multiple की बात करें यानि गुड़ज की तो इसका सबसे छोटा जो गुड़ज होगा वो क्या होगा 15 उससे बढ़ा दूसरा गुड़ज 30 तीसरा पैतालिस अनन्त तक होगा इसकी कोई लिमिट नहीं है अगर हम कहें कि 15 का एक लाख्वा गुड़ज तो पंदरा का एक लाख्वा गुड़ज भी हो सकता है कितना पंदरा लाख समझ में आया लेकिन इसके जो मल्टीपल है भईया ओ स्वारी फैक्टर यानि अपवर्तक बिभाजक वो लिम्टेड होते हैं तो पंदरा के जो अपवर्तक हैं वो क्या क्या होंगे एक तीन पांच और पंदरा यानि इसके जो आपवर्तक है कुल चार ही है पांचमा नहीं जनम ले सकता लेकिन विभाज वो गुड़ज जो है वो unlimited हैं कितने हैं आनंत हैं ठीक है समझ में आया क्लियर सभी को तो आप गुड़न खंड और गुड़ज समझ गए पका ठीक है तो इस तरीके से एक एक पॉइंट छोटा छोटा थोड़े थोड़े टॉपिक आप समझते चलें ठीक है कुश्चन है आपके लिए सभी के लिए हो मोर्क हैं क्या है देखो क्या क्या करना इसमें पर्थम पांच गुड़ज वा तभी गुड़न खंड ग्याद करना है ठीक है पर्थम पांच गुड़ज और सभी गुड़न खंड आपको ग्याद करने है जैसे इसमें पहला है संख्या 17 दूसरा 35 तीफरा 48 अभी हट जाता हूँ इनके पर्थम पांच गुड़ज और सभी गुड़न खंड आपको बताने है ठीक है कर लोगे की नहीं कुछ जादा बड़ा हो गया क्या नंबर जो जादा बड़ा थोड़ा छोटा कर लेना बता लोगे ना कोई डाउट है तो कमेंट करना तो ये क्लास का टाइम ओबर होता है थैंक्यू चोटी-चोटी क्लासे चलती है अगर आप बड़ी क्लास चाहते हो तो क्लास को लाइक करके सेर करो और कमेंट करके बताओ फटा-फट कि आप कितने दिर की क्लास चाहते हो ठीक है और हाँ आज का 100% तो भूली रहा था, इनाम वाला सवाल तो आज भूली रहा था, आज का सवाल क्या था, इस पर तो इनाम मिलता है न जनाब, इनाम वाली फ्रीज है न, ये 5000 रुपे तक का इनाम मिलेगा, जो इसको फालो कर रहा होगा सीरियल से, चलो, तो आज का संख्या 120 का सबसे छोटा अपवर्तक यानी खर्क्तर, ये आपको बताना है, ठीक है, आज गुडन खंड विदी से आप LCM करेंगे, ठीक है, ठीक है, थोड़ा सा मैं पिछली क्लास में कोशिस किया था, लेकिन कुछ चीज़ें चुट गई थी, तो उनके चक्कर में ये नहीं हो पाया था, चलिए, पहला सवाल है, आठ वा दस का LCM, तो मैं दोनों तरीके बताऊंगा, आज LCM क्लियर हो जाएगा, जैसे LCM को मैंने बताया था, इसका मतलब क्या होता है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल ना, तो पहले हम संख्याओं का मल्टीपल लिखते हैं, एट और टेन, मल्टीपल से LCM निकालते हैं, फिर हम फैक्टर करेंगे, अब आज ये कुड़नखन, ठीक है, प्राइम फैक्टर, तो इसका मल्टीपल एट का क्या होगा, पहला एट होगा, दूसरा सिक्स्टीन होगा, तीफरा 24 होगा, फिर 32 होगा ऐसे इसके मल्टीपल होगे, डाट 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 आनन तक, 10 का मल्टीपल 10 होगा, 20 होगा, समझ में आ रहा है न, ऐसे ये भी आगे बढ़ता जाएगा, हमें क्या निकालना है, L-C-E-M, लिस्ट कॉमन मल्टीपल, अच्छा एक बात बताओ, ऐसे जब हम आगे बढ़ते जाएंगे, जब तुम देख रहे हो, तो इसमें आगे जाने के बाद कुछ होगा, का होगा, थोड़ा छोटा कर लूँ, नीचे लिख लो, ज्यादा आएगा, इसमें ये आगे बढ़ता जाएगा, आठ दहम 80 होगा, फिर 80 होगा, है न, फिर 90 ह होगा, बोलो होगा की नहीं, भई 8 का मल्टीपल है, गुड़ज, अनलिम्टेड जाएगा, उसकी कोई लिमिट नहीं, अभी इसकी आगे और जाएगा, ये, मैं बताना चाहता हूँ, आपको जो वो समझो, बस, ये भी ऐसे बढ़ता जाएगा, ये भी आगे जाके 10, 88 होग होगा, 10, 90 होगा, 10, 10, 100 होगा, फिर आगे 110 होगा, खतम नहीं होगा कहीं, ना, क्लियर, no doubt, कोई दिक्कत ना किसी को, तो क्या करना है, भईया, यहाँ पर समझेना जारा प्यार फे, हमें निकालना है क्या, least common, multiple, है ना, जो दोनों में common है, अब भई, यहाँ से हम लोग स्टार्टिंग करते हैं, common खोजना, इनकी जुगार लगाना शुरू करते हैं, तो आप जड़ा देखो, 40 इसमें है, 40 इसमें भी है, इसके बीच में और कोई common नहीं होगा, तारेक्ट जाके क्या होगा, फिर 80 होगा, देख लो चाहें, अगला क्या common होगा, अफ्फी होगा, समझते चलो, 80 होगा ना, उसके और आगे अगर आप बढ़ते जाओ, तो 120 भी दोनों में common होगा, इमें 120 आएगा, अट जोड़ों के 104, फिर 8 जोड़ों के 112, फिर 8 ए 120, आएगा ना, इसमें भी 120 आएगा, बारा बार जाएगा तो, जाएगा कि नहीं, 11 गुड़ज क्या है, 110, 12 गुड़ज क्या आएगा 10 का, 120 आएगा, तो मेरा कहने का यह मतलब है, कि यह देखो बच्चा, पहला common multiple है, और यह दूसरा common multiple है, बट हमें क्या निकालना है, least common multiple, LFM, तो इसका जो LCM होगा, वो पहला वाला होगा, बस, यह क् 40 क्या है, LFM, यहां कोई दिमाग नहीं लगाना, समझ में आया न, लेकिन यह थोड़ी बड़ी गिंती थी, हो सकता है, लोगों को थोड़ा भरम होगा हो, थोड़ी और छोटी गिंती पर आगे चलते हैं, है न, थोड़ी और छोटी गिंती पर चलते हैं, कमेंट सभी का last म मैं देखूंगा भी, जो कुछ पूछना है, दिल में है, कर दो सब, सब का कमेंट देखूंगा, लाइब चल रहा है, रिकॉर्डिंग नहीं बच्चा, हां, सुबद सबा उड़ता हूं मैं, अपने आपको इतना करिया और या के मार पिट के, क्यो उड़ी जा बच्चा, उ इसमें ज्यादा मजाएगा, बातें किलियर हो पाएंगी, जो मैं कहना चाहता हूं, मल्टिपल सबाही लोग पढ़े हो, तो फोर का मल्टिपल लिख लो बच्चा, एक पर का टेबल होता है, आफेल लिख डालो इनको, आफेल इनको लिख डालो, हमें क्या निकालना है, कॉमन मल्टिपल, हमें लसी हम निकाल रहे हैं, लेकिन आपको कॉमन मल्टिपल मेथड से बता रहे हैं अभी, मतलब मल्टिपल मेथड से एक परकार से, अभी फैक्टर मेथड नहीं बताया, गुड़न खंड वाला नहीं, चलो, तो पहले common खोजो दोनों में, 12, फिर common आगे क्या, 24, फिर आगे क्या common होगा, 48 होगा, की नहीं, कहेंगे अगे दुर्ण तो दिखाते हो, आगे 48 होगा बच्चा, एमे न, ये 6 गुड़ज है, 24, 7 गुड़ज क्या होगा, 28, होता नहीं, 7 गुड़ज, 35, 8 गुड़ज, 36, फिर आगे बढ़ते जाओगे, तो 9 गुड़ज 36 आगया न, उपर, इसमें 6 गुड़ज ही 36 है, तो यहां भी आगे बढ़ते जाओगे, तो यहां कहीं 6 गुड़ज 37 भी आपके क्या हो जाएंगे, common multiple, यानि cm, हमें निकालना है, only lfm, least common multiple, least means छोटे फे छोटा, तो छोटे फे छोटा 12 हैं, तो लिख दो, यह अब lfm बराबर कितना 12, lcm वो संख्या होती, बच्चा जो दी गई दोनों संख्याओं से, भाग करने पर, पूर्णता विभाजी तो हो जाएं, यानि fully divide हो जाएं, एक परकार से यह माबाप होते हैं, इन दोनों के, परलब जो दोनों की सुनते हैं, उनके दोनों के गुणों में होते हैं, ऐसा समझ लो तुम, ठीक है, हर समझ में आ रहा है बाबू, खुब कमेंट कर रहा है तुम आमरिद, स्मार्ट गर्ल, इनका नाम है यह, सोहन, पूनम सिंग, पंकज, लोकूस, मोहित, सबका रहा है कमेंट, तो बढ़ियां, बाद सबी समझ पाएं, मुझे लगता है काफी टाइम हो गया कलास में न, कि नहीं, ठीक है, आगला सवाल, कुष्टा नमबर तीफरा, बहुत ही छोटे-छोटे पॉइंट होंगे, छोटे-छोटी कलासे होंगी, आप मतलब की बाद समझो बस संख्या, चल भाई, फात्वा, पाँच, का एलफियम, समझते चलना आच्छे, ठीक है, अब हाज ये गुडनखंड, बीधी से, ठीक है, अब हाज गुडनखंड नहीं अभी, अभी तो मल्टीपल मेथेड, साथ का मल्टीपल लिख दो, फिर पाँच का लिख लो, छोटा-छोटा लिखना जिससे आ जाए, साथ, दूना, चौदा, फात्री के कई, साचोग, ठाइफ, ऐसे 7, 35, फिर आगे बढ़ते जाएंगे, साथ, दूना, 70, ग्यारवा मल्टीपल, बारवा, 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 चौड़ा, फिर आगे जाएगा, पांच अथे 35, पांच अथे 40, फिर आफे डाड़ डाड़, चौदा, पंच अथे 70, फिर कर लोगे की नहीं, तब में पांच-पांच का अंतर होना चाहिए, पांच का चौदवां उड़ज जो है 70 होता है, चौदा, पंच अथे 70, पंदरवां, पंदरवां क्या होगा भई, फंदरवां पचे, उड़ा कर लो 25, पांच अथे 75, तई एक नहीं, ऐसे करते जाओ, आगे बढ़ते जाएगा, ठीक है, हमें निकालना है least common, multiple, दोनों में common मिलाओ, सबसे पहले 35 है, उसके पहले कुछ नहीं है, फिर 70 है, फिर ऐ पैसे आगे बढ़ते जाओगे, 35 यहां, 105, ऊपर भी 105 आएगा कहीं, नीचे भी 105 आएगा, 21 पार जब ले जाओगे, साथ का 21 वाँ, नहीं यार, ज़्यादा होई जाएगा भई, फुल मिला के आएगा दोनों बस, तुम करके देख लो, ठीक है, पाईते दोना फत्तर, पा में आएगा, तो यह सभी क्या है, यह बाई, एक में 25 का एको गहरा रहे, दादा, रुख जा, यह तो बर्धाग साथ है, गदाग जोड़ी लगा दिया, चलो, 35 का 35, 70, दोनों common है, अमरिका निकालना है, least common, multiple, यानि LCM, तो LCM क्या होगा बच्चा पर्टी, जो सब से पहले least common है, सबसे पहले क्या 35 है, तो 35 अंसर, ठीक है, इसमें कोई doubt भरमनाना किसी को, class बहुत बड़ी नहीं चलाएंगे, क्योंकि बहुत बड़ी आप लोग देखते नहीं हो, यह series 10-10 मिनट की है, बहले बता चुका हूँ, आज आपने एक point सीख लिया, कि गुरज विधी से LCM कैफे निकालते हैं, समझ गए ना, बढ़िया, चलो ठीक है, तो कुछ homework है इनको कर ले ना, जैसे 11-13, question आफान नहीं होते मेरे, 8-14, 18-20, 20-24, 6-4, 2-4, 10-12, 7-18, यह सभी आप लोग करोगे, यह homework है, यह आज का जो topic है, उससे आप पहले से परचित हैं, लेकिन, time ना कमाते हुए topic पर चलते हैं, एक बार सभी comment करके बता दे अपना नाम, एक बार दिख जाए कि यह इतना सुबह सुबह कौन उठ गया मेरे जैसे, देखो जल्दी जल्दी में आगया मैं भी, अब हाज ये गुड़नखंड विदी से LCM करना, आज का यह topic है, ठीक है, पहला question है, इसका answer क्या होगा, 15 वो 50 का LCM क्या है, कुछ tips and tricks मैं दूँगा, और कुछ basic तुम्हें पढ़ाऊंगा, basic क्योंकि क्लाफ है, तो tips and tricks पहले सवाल के लिए ये है, कि कोई 2 संख्या या 3 संख्या या चाहे 5 संख्या हो, जिसमें सबसे बड़ी वाली संख्या, अगर बाकी सभी छोटी संख्याओं से पूरी तरह से कड़ जाती है, तो LCM सदयो सबसे बड़ी वाली संख्या होती है, जैसे इसमें देखो 25 से 50 पूरा पूरा कड़ जाएगी न, तो LCM क्या होगा, 50 होगा, ठीक है, एक चीज़ और समझ लो यहाँ पर, basic तो मैं पढ़ाऊंगा ही, समझ लो, समझ लो, जैसे माल लो ये है, 5, 10, 20, और 50, और 100, अगर इनका LCM कहेंगे, तो जानते हो क्या है, बिना दिमाग लगाए, 100 है, काहे को, क्योंकि जो 100 है, वो 5 से भी, 10, 20, 50, सबसे, पूरी तरह कड़ जाएगी, अगर हम 100 में 5 का भाग करेंगे, तो 20 आएगा, 100 में अगर 10 का भाग करेंगे, 10 आएगा, 100 में अगर 20 का भाग करेंगे, 5 आएगा, 100 में अगर 50 का भाग करेंगे, 2 आएगा, ऐफी दसा में LCM क्या होगा, 100, LPM, Least Common Multiple, समझ में आया, LCM एक ऐसी संख्या होती है, जिसमें बाकी उन सभी संख्याओं का, यानि जिनका LCM निकाला गया है, भाग करने पर जीरो सेसफल आना चाहिए, ठीक है, आज अब भाजे कुड़न खंड बिदी से LCM सीखना है, आईए, पहला इदर सवाल दिया गया है, सोनल सर्मा जी, गुड मॉनिंग, रंजना कुमारी जी, गुड मॉनिंग, पंकत सिंग, लौकुस मिस्रा, पूनम स्रीवास्तो जी, गुड मॉनिंग, सभी लोग उठ गए हैं, उठ गए हो कि आप लोग की आत्मा कमेंट कर रही बस और कुछ लोग सर्मा रहे हैं अभी अभी उनकी आवाज नहीं निकल रही चलो कोई बाप नहीं अच्छा है कि आप उठ गए हो अभाज गुड नखंड विदी से LCM कैसे करेंगे देखना जैसा कि मैं बिल्कुल जीरो से बताऊंगा तो सारी चीजें करके दिखाऊंगा पहले 15 मैंने लिख लिया नीचे 20 इनकी अभाज गुड नखंड नहीं साइड में कर लेंगे आपको पता है कि 15 क्या है दो से पुर्था विभाजित नहीं है दो से भाग करेंगे तो सेसफल आ जाएगा तो हम 3 से करेंगे तो 5 बार जाएगा और फिर पाँच में तीन का भाग करेंगे तो फिर सेसफल आ जाएगा तो हम ऐसा काम बिल्कुल नहीं करेंगे जिसमें सेसफल आ जाए तो पाँच का भाग पाँच से ही करेंगे एक आ जाएगा बस खतम एक आगया नीचे में छोड़ देंगे तीन गुड़े पांच इसी करम में इसको भी करेंगे खाना पूरती करते हुए मुझे आदी खाना पड़ेगा करके बाकी मैं डारेक्ट भी लिख सकता हूँ सबसे पहले मैं दो फिर ट्राई करूँगा आपको पता है कि दो से भाग करने पर बीस में पूरी तरह भाग जाएगा जीरो सेसफल आएगा मतलब सेसफल बचेगा नहीं तो हम दो से ही करेंगे और दो से बीस में भाग करेंगे दस होगा फिर दस में दो का भाग कर सकते हैं पांच होगा अब पांच में दो का भाग नहीं कर सकते हैं क्योंकि ऐसे भाग करेंगे तो सेस फल बच जाएगा मतलब पूरी तरह भाग नहीं जाएगा ठीक है तो फिर इस तिलिए हम दो का भाग नहीं करेंगे तीन का करेंगे तब भी सेस आ जाएगा इसलिए पांच में ही पांच का भाग करेंगे तोड़ा मैं जल्दी जल्दी बोल रहा हूंगा आप लोग मुझे अर्जेस्ट करने की कोशिस करना में इन समझने की मैनेज करने की ठीक है जलो तो कितना हो गया यह दो दूना चार पंचे बीस अलसी हमें क्या करना है साथी मेरे देखो एक है सवाल समझो लेकिन समझ में आ जाए अगर हम सव सवाल समझा दें एक हो ना आए तो क्या फाइदा है जो दोनों में कौमन है पहले उनको ऐसे घेर लेते हैं कौमन सभी को पता है इतने भी सदस से मौजूद है सब के पास होना चाहिए तो उसको कौमन बोलते हैं जैसे माल लेजिए किसी कलास में अगर पचास बच्चे हैं पचास बच्चे हैं और पचास बच्चों में सब के पास एक सफेद कलार की कौपी है एक ही जैसे दिखने वाली इसका मतलब वो copy सब में common है है ना पचाफ लड़के हैं तो उन सब के छोटे-छोटे बाल है एक जैसे तो common है कि सब के बाल एक समान है लेकिन उसमें अगर एक ठी लड़की है तो उसके बाल बड़े-बड़े हैं तो इसका मतलब common नहीं है क्योंकि बिल्कुल अलग है सबसे समझ रहे हो? चलो समझ गए? आओ अब क्या करते हैं जो दोनों में common है पहले वो गिंती लिखते हैं फिर गुड़ा का चिन लगाते हैं फिर बाकी बची हुई जितनी भी गिंती जो common नहीं थी कहीं उनको भी लिख लेते हैं जैसे उपर तीन नीचे बचा था दो और दो सब का गुड़ा कर लेंगे पांत याई पंदरा दूना तीस और तीस दूना साथ यानि इनका LCM क्या हो गया? साथ LCM सही है कि नहीं सही है ये चेक करने के लिए जो भी LCM आया है उसमें दी गई दोनों संख्याओं से या तीन, चार, पांच जितनी भी संख्या है जिनका भी LCM निकाला गया था उनसे भाग करेंगे अगर भाग करने पर सेसफल जीरो आजा इसका मतलब LCM सही है अगर जीरो नहीं आ रहा मतलब LCM गलत है ठीक है, clear? चलो बस हो गया, पहला यही तरीका था यह अभाज गुड़नखंड भी दी से LCM चुकि मैं जीरो से पढ़ाता हूँ तो सो मैं इसको बहुत अच्छे से एक दम बिल्कुल सुनने से स्टार्ट कर रहा हूँ और इसको एक्स्प्लैन भी कर रहा हूँ, ठीक है? यह सवाल है पहरा संख्या 60 वाश्सी का LCM करिये कितने लोग कर लेंगे हाथ उठाओ एक बार? कर लोगे? जै विक्रानता, कर लोगे भाईया? तूफिया नाज और को यह नीवन? लाइक भी करो फटा फट, देखो सुबा सुबा ना मैंने चेंज कर दिया आदत जो इंसान दुबाहर बारा बज़े उठता था सो करके तुम्हारे लिए चार बज़े उठ जाता तुम्हें यकीन नहीं होगा वकल मैं ठधाई बज़े सोया था नभे मिनट में उठाओं समझ रहे हो कि नहीं? एक चीजा और जानलो, यहाँ पर एक मोटिवेसन मिलता है क्या पता है? जरूरी बात लोगों बहुत परिसान रहते हैं, सुबा उठ नहीं पाते हैं और फिर अगर तुम चार बजे उठ गए ना, एक गंटा सोयो ना, अगले दिन शिकायत नहीं रहेगे, निंद नहीं आती है, निंद या छवे बजे साख खड़ी रहेगी, चफकती रहेगी, और फिर सो जाओगे नौ बजे, दस बजे, या ग्यारा बजे जब भी तुम चाह होगे तब सो जाओगे, और फिर अगले दिन तो आराम से उठ जाओगे चार बजे, तो एक दिन के कुर्बानी दो ऐसे, समझ रहे हो, बस, ये सिकायत लोगों की रहती, ये सर रात में निंद आती नहीं, सुबा निंद खुलती नहीं, आएगी, दवड के आएगी, साम से ह जाके बठी रहेगे आपके दर्वाजे पर, बस तुम एक दिन सो हो न, इनकी अभाज गुडनखंड बिधी से करने के लिए, हम पहले अभाज गुडनखंड निकालेंगे, ठीक है, ऐसे, देखो इधर, साइड में कर लेते हैं, इनको मिटाना नहीं, अगर आप छोटे एक तीस में भी दो का पूरा पूरा भाग जाएगा, पंदरा आएगा, अब मुझे बताओ क्या पंदरा में पूरा पूरा भाग जाएगा, बताओ जल्दी, ना जाएगा न, दो का भाग पूरा पूरा ना जाएगा, तीन का जाएगा, फिर तीन पजे पंदरा, पांच में त आज ये गुडनखंड हो जाएंगे दो दो और तीन पांच clear no doubt किसी को चल भाया अगला वाला पकड़ो उसको भी कर डालो दो से भाग करोगे चालिस आएगा फिर दो से करेंगे बीस आएगा फिर दो से करेंगे दस आएगा पांच आएगा फिर पांच का भाग एक बार देखो यहाँ पे दो कितनी बार सामिल है चार बार हो गया लिख दिया चलो इनको अरजेस्ट कर लेते हैं कहीं साइड में सिस्टम से कर देते हैं जिससे जगा हो जाए यहाँ पर यह है अभाज यह गुड़नखन क्या है यह प्राइम फैक्टर है जो निकाले गए पहले जो किती सब में कॉमन है उनको ले लो जैसे पांच हो गया और कौन कॉमन है दो हो गया तीन गिंतिया कॉमन है जो कॉमन है यहाँ पे लिख लो दो बार कॉमन है एक पांच कॉमन है अब जो कॉमन नहीं है उनको भी उदार लेते हैं तरब से तो ऊपर देखो तीन बचा था नीचे टू टाइम टू बचा था सबका कर लो बात खतम कर लो बाबू दो दूना चार पंचे बीस पियाई साथ दूना एक सो बीस दूना दो सो चालिस बस हो गया खतम छापलो फटा फट चलो लिख लो जल्दी से सबको समझ में आ रहा है देखो जो इस टाइम देख रहा होगा कलाफ ना मैथ में माश्टर बनना गारंटी है उसकी क्योंकि सुबा सुबा कहते ना ब्रहमोर्त का टाइम होता है और इस समय की गई साधना कभी बर्थ नहीं जाती है जब ये कलाफ चल रही है तो पांच बज़े ये डेली चलती है मैंने प्रण किया चाहे पांच लोग ही क्यों ना देखें पांच लाख में अगर पांच लोग भी देखेंगे तब भी मैं पढ़ाओंगा सुबाई बाद में तो देखोगे ना चलो कामेंट करके बताना कि ये कलास आप कितना बज़े देख रहे हो इसका LCM बता भाई ये थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया है अब आज ये कुड़न खंड बिदी से LCM कितने लोग कर लेंगे एक बार कमेंटी कर दो जल्दी से चलो आब भया चलें आगे बढ़ें चलो इनको यहां ले आउस साइड में क्योंकि यहां ऐसे तरीका यही ये करने का अच्छा वाला सबसे बहले दी गई संख्याएं लिखेंगे इनका अभाजी कुड़न खंड करेंगे अभाजी कुड़न खंड इनके सामने करना चाहिए अभाजी कुड़न खंड करना पिछली क्लास में बता चुका हूं यह मत कहना कि यह कैफे करते हैं अगर आपने सारी क्लासे सिस्टम से नहीं देखा तो नहीं समझ में आएगा दुरू की क्लासों में यह पताया हूं कि अभाजी कुड़न खंड कैफे करते हैं अभाजी आना बताया ही ना हो यह देखा पांच ही यह चलागा यह इनके मैं उसी खिस्सा राज़न ही अभागगा लो अब फिर क्या करेंगे 125 का करेंगे तो पांच पांच और पांच आएगा मैं भीना यहां दिखाए भी कर सकता हूं क्योंकि उतना experience हो चुका है ऐसे क्योंकि यह दो से डिवाइड होगा नहीं तीन से भी नहीं होगा डारेट पांच से ही होता है तो यह हो गया सभी की अभाजे कुड़न खंड पहला इस्टप कंपलीट हो गया इकन्ड इस्टप में सब में कॉमन ले लो भीया जोड़ा बना लो बाबू जोड़ा बन गया एक थी जोड़ा बनना बड़ा इंपोर्टेंट है जिन्दगी में यहां अब कोई और जोड़ा बन रहा है नहीं न एक एक जोड़ा बन रहा है इनका कोई और गिंती नहीं सेम तो जो जोड़ा बना लिख दिया अब उपर जितने बचे थे जिनके जोड़े नहीं बने थे उनको लिखना है नीचे जितने बचे थे जिनके जोड़े नहीं बने थे उनको भी साथ में लिखना है तो पांच और पांच मैंने नीचे के सारे गिंती लिखती जिनके जोड़े नहीं बने थे तो भाई जिनके जोड़े बने हैं उनको थोड़ा अलग लिखो लगे कि इनके जोड़े बने थे उपर कितना बार है दो है ना चलो इनको साइड नहीं अच्छा नहीं है ऐसा ना करो गुड़ा कर लो सब का 25, 25 125 125 5-5 का गुड़ा करो कि सब का 125 हो जाएगा इसको कर लो बब वही आठ हो जाएगा और यह तीन ठीक है क्लियर कर लो भाई गुड़ा गुड़ा यार क्या मुझे परसान करते हो इनको इस्टेप बाइस्टेप तोड़के इसलिए बता रहा हूँ इनका गुड़ा करो 125 इनका 24 125 का 24 में गुड़ा करो गे आएगा 3000 बस हो गया इतना तो आनुभव हो जाना चाहिए यार कर लो ना इसे करके 125 इसलिए बस चलो अगला बता इसमें कितने लोग कर लेंगे अब थोड़ी बड़ी बड़ी संख्या जाएंगे आगे इनका LCM बताओ बताओ भाई जल्दी से फटा फट कितने कर लेंगे अच्छा इस समय बच्चे पढ़ने वाले होते हैं कमेंट डमेंट नहीं करते जादा जाग रहे हो ना बोलते जाओ नहीं मुझे लगता है सो गए हो तुम क्योंकि सुबा सुबा जबर जस्ती उठ तो भले जाते हो लेकिन आउंग आते रहते हो चलो 114 और 200 तब भी 80 बच्चे जोड़ गए हैं बहुत बड़ी बात है सुबा सुबा है ना चलो तो बहिया इनके अब आज जी कुड़ अनखंड करो 114 सबसे पहले टू से डिवाइड करेंगे क्योंकि 114 एक समसंख्या है समसंख्या हमेशा दो से डिवाइड हो जाती है तो दो पंचे दस दो सच चौदा अच्छा ये बताओ 57 किस से डिवाइड होगा जल्दी बताओ पक्का बता लोगे देखो जिनको टेबल आता हो बता लेंगे 19, 13, 57 होता है इसका मतलब 3, 19 में भी 57 होता है तो भी कैन से इसको मैं तीन्थ डिवाइड कर सकता हूँ 114 आएगा और फि 12 तो भाईया इसे राज आदमी है किसी और से विल्कुल नहीं पिखलता है तो 120, 120 से डिवाइड होता है तो 2 गुड़ा, 3 गुड़ा, 120 ये इसके क्या है अभाज गुड़न खंड है प्राइम फैक्टर 200 को ले लो इसके भी अभाज गुड़न खंड कर लो ऐसे भाईया ऐसे 2 से भाग करोगे 100 आएगा फिर 2 से करोगे 50 आएगा फिर 2 से करोगे 50 आएगा भाजी तुम जनवे करते हो अभाज जी गुड़न खंड बता चुका हूँ आठ नो कलास में सायद अब क्या करना है L.C.M चलो कॉमन ले लो कॉमन और कोई है नहीं है चल भाईया कॉमन मतलब जोड़ा बना दो इनका बिया करा दो इनका इनका तो बिया हो गया बन गया जोड़ा इनका जोड़ा लगी नहीं रहा है बियां कि सभशान होती है और मामा को थोड़न ना कि नहीं और कि रिष्टरारों को होती है उनको ठेकाने है कि अटारी साल का हो गए protecting और ょelen समय खेंगाई आफ er despite हो गए वियां नहीं कर रहे होता हैं कि हैं व्यक्ते नहीं होगा तो कौन दुनिया हार जाएंगे वैसे भी हम विश्व में जनसंख्या में सब से आगे हो चुके हैं तो क्या ही दिक्कत है चलो देखो आगे इनका जोड़ा बनाओ भाई किसी का नहीं बन रहा है उपर क्या बचा है फिर तीन वन इस नीचे क्या क्या बचा है लिख लो सबको एक दो लिख दिया पांच और पांच गुड़ा कर लो भईए सब का फटा फट चलो क्या क्या बच रहा है कर लो पहले दो दो का दो दूना चार दूना आठ तरिक चौवबीस ठीक है छोटा-छोटा अलग ऩर दो दो करेंगे पिर तीन का पहले मैंने दो क्षका कर लिया और तीन का भी कर लिया अब जिर गुड़ा क्रें दो पांच पांच में चेदमे बहु आएगगे इसका मतलब 11400 आएगा उड़ा उड़ा करना तो तुम फाइले सिक शुरू में अब थोड़ा ही हम जोड़ेंगे एक एक ठी प्रियम कुमार गुड मॉनिंग जाग गयो कह रहे हैं योर इंग्लिस इज इंप्रेसिब कि हम इंग्लिस बोलता है नैं तो कहा है इंग्लिस इंप्रेसिब लागति जाएं है az अधंस सुबा सुबावा खतना किव बताना ना गरो बेज़ति ना करो इंग्लिस नहीं आवत तो ना और बात खतम ना एपड़ित भाई English हम लोग जालो तो clear ना बढIFA देखो यही होता है न किसी कीज में मन लगता है तो वक्त का पता नहीं चलता है और किसी चीज में मन नहीं लगता है तो वक्त कटता नहीं है जनाब चलो फिलाल यह home work रहेगा टोफिक क्या है अलफियम भाग विधी गुड़नखंड विधी हो चुका है न ठीक है तो कुश्चन नमबर फ़र्स्ट है बहुत छोटा सा है छेवाद दस का अलफियम भाग विधी से करना है गुड़नखंड विधी आप सभी जान चुके हो देखो बहुत ही सिंपल सिंपल सी चीजें होंगी क्योंकि जीरो से सिखाया जा रहा है तो बहुत हाइफाई कुछ नहीं होगा इसमें क्या करते हैं साथी मेरे सबसे पहले ऐसे खीचते हैं जैसे आप फैक्टर करते हो और दोनों नंबर्स को लिख देते हैं जिनका हमें लसी एम फाइंड करना है कॉमा लगा लगा के अब एक ऐसा नंबर चूज करेंगे जिससे दोनों डिबाइड हो जाए फुली डिबाइड हो जाए सबसे पहले यही तरीका है ठीक है समझते चलो मेरी बातों को क्या आप सोच पा रहे हो कौन सा वो नंबर हो सकता है ऐसा परबीन कुमार हाँ बहुत अच्छा सीमा कुमारी ठीक है आदित करेक्ट सबसे छोटा नंबर और दोनों में कॉमन हो जाए तो दो है दो तियाँ इच्छे दो पंचे दस क्या अब आप सोच पा रहे हो कि कोई ऐसा नंबर जिससे हम डिवाइड करें तो ये दोनों डिवाइड हो जाए तीन और पंच वन को नहीं लेना वन को छोड़ कर क्योंकि वन से डिवाइड करने पर कोई फरक नहीं बढ़ता नहीं है वन को छोड़ कर कोई नंबर नहीं है जिससे इन दोनों डिवाइड हो जाए तो इन दोनों को अलग-अलग फिर करते हैं, जो छोटा है उससे, तो 3 को 3 से भाग करेंगे, एक आएगा, 5 में भाग करेंगे, तो सेस्फल बच जाएगा, इसलिए हम 5 को नहीं छेड़ेंगे, इसको ऐसे उतार देंगे, अगले लाइन, फिर 5 के लिए कर लेंगे, वनको ऐसे उतार देंगे पांच में पांच एक आएगा बस हो गया खतम नीचे लिखेंगे LCM equal जितना बार डिबाइड हुआ है 2, 3, 5 तू 3 जा 6, 5 जा 30 यानि 2, 3, 6, 35 ये था LCM और कौन सा भी धी भाग भी धी फटा फट लिख लो कोई डाउट किसी को नहीं ना कोई डाउट तो बता दो मुझे परवीन आया समझ में पका चलो भी या आगे बढ़ू कर लेंगे ऐसी चीजे ना बहुत छोटी छोटी सी हैं ये सब कुछ हाई फाई तो है नहीं बहुत बड़ा आँ चलो चलो देखो बच्चा देखो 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 ओ इधर फाईड में आ जाओ सिकेंड नंबर कुछ्चन बहुत ही छोटी छोटी सी नंबर होंगी जैसे पंदरा वा चलो ले लो ले लो एक नंबर मालो किसी कटेगरी का ले लो अच्छा रहेगा कितने लोग कर लेंगे इसको आईए पहले में टॉपिक पर बात करते हैं कामेंट नहीं पढ़ेंगे किसी का बात में सब देखा जाएगा चलो कि सबसे पहले क्या करेंगे बच्चा पाटी इनको आईसे लिखेंगे नंबर को लिखेंगे एक एक ऐसा common नंबर ले लो जिन से दोनों डिवाइड हो जाए अगर अगर कि आपको पता है कि तीन से दोनों डिबायट नहीं होगे यह बड़ पाँंच से हो जाएंगे तो पहले पांच से कर लेते हैं वैसे थो सीष्टम यह भी होता है कि सब से छोटे फे छोटे नंबर त्राई करो दो से कोई नहीं होगा तीन से 3 से हो रहा है चार से नहीं होगा कोई पांच से होगा ऐसे लेकिन पांच से भी कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं तो फाइब थ्रीजा फेफ्टीन फाइब अब तीन से भी हम इसे डिवाइड कर सकते हैं पांच से भी कर सकते हैं लेकिन नमबर एक जैसे ही कठा आ जाए इसलिए पहले हम पां LCM equal 5 into 5 into 3 multiple कर लो भाईया पचम 25 तियां 85 यानि 5 5 जा 25, 3 जा 75 this is the correct answer LCM वो संख्या होती है प्यारे बच्चा जिनको इन दोनों संख्याओं से भाग करने पर 0 सेस फलाए समझ रहो भाग करने पर क्या आए 0 सेस फलाए यानि 75 जो है अगर 15 से भाग करें तब भी 0 आए और अगर 25 से भाग करें तब भी 0 आए इसी को LCM बोलते है अगर नहीं आता है इसका मतलब LCM गलत है ठीक है LCM का इतना मतलब होता है least common multiple छोटे फे छोटा गुड़ाज गुड़ाज को अपवर्त भी बोलते है पॉइंट सिर्फ समझते चलना है बस बाकी चीजें होती रहेंगी ऐसे साथ साथ में ठीक है किसी को कोई डाउट है तो बतादो मुझे फट से और सेसन को लाइक ज़रूर करना चलो अगला नेक्स्ट नेक्स्ट 28 बान तालिस का सब का वही करना है जो अभी आप देख रहे हो चलो बैया तब का LCM करना है भाग विदी कर लोगे ना बताओ शिर्व तरीका सीखो बस ये सारी चीजें है ठीक है कुछ डाउट है किसी को तो बता दीजिए हमारी कोशिस होती है कि 10 मिनिट के क्लास में ये क्लास छोटी मैं इस लिए रख रहा हूं जिससे लोग इसे ज़्यादा ज़्यादा देखें पूरा कंप्लिट करें 10 मिनिट की क्लास में आप एक टॉप आज का प्रफ्न दुरू में ही रहेगा चलो जल्दी ये बताओ फटा फट बहुत छोटा सा सवाल है बहुत ही प्यारा सा सवाल है ये बताओ कि एक सरकल है जानते हो ना बृत है ये लेकिन इसको थोड़ा सा मैं सुन्दर बना दूँ इसकी सुन्दर था थोड़ा बढ़ आज जाए तब यह अच्छा लगेगा आगरू चलो ऐख यह क्या है ये क्या है यह रेडियस है ये रेडियस है तो यह बता मुझे इस ब्रित में कितनी तिरिक्जाएं हो सकती है कितनी त्रिज्याएं यानि रेडियस पॉसिबल है कमेंट करके बताना ठीक है यही है आज इनाम वाला सवाल एक बृत है सर्कल है इसके अंदर यह O और R मान लो इसको स्री O और मत मान लो इसे आप यह मान लो कि यहाँ O है यहाँ पर A है और एक क्या है एक रेडियस है जिसका नाम मैंने R मान लो रख दिया ठीक है तो यह बताओ कि इस सर्कल में कुल कितनी रेडियस पॉसिबल है आए पॉइंट पर आगे बढ़ते हैं आज का टॉपिक है पढ़ने में आपको पढ़ाएंगे हम HCF बिल्कुल 0 से मैं सिखाता हूं सभी को पता है इसके बारे में बिल्कुल famous ही जी ही एस्टी हाई एस्टी से लिख दो यार हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर स्पेलिंग कही मिसमें होगी तो मुझे बता दे न इसको इंग्लिस में बोलते हैं हाईएस्ट मतलब जानते हो एक लाइन में आप ऐसे लिख लो महत्तम समाप वर्तक समाप वर्तक आप कहोगे कि वो तो तीन सब्द था इतो दुएस सब्द है है ना याद आ रहा है कि नहीं कुछ मतलब आ रहा दिमाग में जिग्यासा हो रही कि नहीं कि ये तो तीन सब्द है दुएस सब्द कहे को हैं तो भाई साब इन में संद बिच्छेद करना होगा समधान आप वर्तक महत्तम मतलब यानि हाइस मींज मैं मच्छर प्तसान करके रख रहा है यार ये देखो इदर हाइस्ट मतलब महत्तम कॉमन मतलब होता है सम या समान जानते हूं ना कॉमन मतलब उभैनिस्ट यानि जो आई तो बोलते हैं एक से अधिक में हो जो इसको छोड़ो आप ऐसे जान लो एक लाइन में महात्तम समापवर्तक और आगे बढ़ें अगर हम तो नाम जान गए हो समझ गए बहुत चोटी-चोटी क्लासों में बहुत ज्यादा कुछ पढ़ाने की कोशिस है जैसे पहला सवाल है साथ यहां पर इक चीज आपको समझना है कने करने हैं कौंशे गुल्णखन अभाज गुल्णखन देखो यां अब समझो कि जैसे संख्या है दो ले लिए संख्या खे फैक्टर यानि गुड़न खंड तो हमें काम करेंगे पता है क्या नमबर तो बहुत छोटी है फिलाल लेकिन देखते हैं चलो इनके अब आज गुड़न खंड कर ले तो दो गुड़े एक इसके अब आज गुड़न खंड दो गुड़ा तीन अब हाज जी कुड़ निखंड करना अल्रेडी पहले बता चुका हूँ दोनों में common ले लीजिए common क्या है दो तो HCF वही होता है जो दी गई प्रतेक संख्या या प्रतेक पद में common हो वह HCF होता है ठीक है? इसकी बात खतम इसका आंसर कितना आ गया दो HCF वह बड़ी से बड़ी संख्या है जो इन दोनों को काट सके मतलब दो एक मात्र ऐसी संख्या है बड़ी से बड़ी जिससे दो भी कट जाएगा छे भी कट जाएगा दो से बड़ी कोई संख्या नहीं है तीन है आपका होगे तीन से छे कट जाएगा लेकिन तीन से दो थोड़ी कटेगा ये थोड़ा कम समझ में आएगा संख्या छोटी जादा है थोड़ा और बड़ी संख्या लेते हैं तो जादा समझ में आएगा जफे देखो question number अगला देखो जैसे मान लिजिए कि मैंने संख्या ले लिया चवदा वाड थाइफ ठीक है इनका HCF करते हैं देखो मज़ा आएगा भी और समझ में क्लियर आएगा तो देखो बच्चा पार्टी सबसे पहले आप का करोगे इनका अभाज गुडनखंड करोगे जैसे दो गुड़ा साथ ठीक है एक भी लिख लो कोई फारक नहीं पड़ता पहले भी बता चुका हूँ आशे करते हैं अभाज गुडनखंड अब इनमे जो भी कॉमन है आपको पकड़ना है उनको जैसे दो इनमे कॉमन था इनमे दोनों में सेबन कॉमन है वन से कोई मतलब नहीं है वन को ले भी लो या ना लो कोई फारक नहीं पड़ता है मान पर कोई फारक ना पड़ेगा लेकिन लिखा हूँ तो लिख लो जो जो कॉमन था मैंने लिख लिया इनका मुल्टिपल कर लो यह हो गया 14 मतलब 14 और 28 में 14 यानि 14 एक संख्या है बड़ी से बड़ी जिससे 14 और यह 28 दोनों fully divide हो जाएगा आप कहोगे कि यह तो 2 से भी हो जाएगा हाँ हो जाएगा बताता हूं देखो यह 14 और 28 जो है 2 से भी divide हो जाएगा यह बात सही है लेकिन लेकिन क्या है देखो 2 से divide हो जाएगा 2 से 14 यह 14 आएगा 2 से divide तो हो जाएगा लेकिन 2 के बाद भी एक ऐसी संख्या है कौन सी? साथ है साथ से भी divide हो जाएगा 14 और 28 साथ से divide करोगे तो साथ दुना चाउदा और साथ चोग अठाइस लेकिन ये चाउदा और अठाइस चाउदा से भी डिबाइड हो जाएगा तो चाउदा एककम चाउदा चाउदा दुना अठाइस यहाँ पर ये दोनों संख्या हैं क्रमसा तीन संख्याओं से फुली डिवाइड हैं किसे किसे पहली कंडिकन में ये दो से डिवाइड हैं दूसरे में साथ से हैं तीसरे में चवधा से हैं आपने क्या देखा सबसे बड़ी संख्या कौन सी है 14 यानि महत्तम यही है अधिक्तम महत्तम समाब और तक highest common factor means इन दोनों संख्याओं की 14 and 28 की यह सब factor है लेकिन बड़की वाली कौन सी है सबसे बड़की 14 है समझ में आया अब नहीं आया होगा तब यह और clear हो जाएगा आगे देखना चलो आगे देखो अब इस सब आ जाएगा चलो देखो कि मान लो कि मैंने यह संख्या ले लिया कि अध्वन्टी वा सिक्ष जीरो सिक्स्टी हाँ सही है का HCF मैं आपको बता दू इनका HCF 20 होगा 20 होगा लेकिन समझो कैसे निकाल लेंगे कि असदो अहिरे दूना चार पंचे बीस है दो दूना चार आए है अग्ज़े दो से बाग करोगे तो 15 एक फिर तीन से करोगने 5 से रिक है किलिए कि कॉमिललो छ skilled London मेलो भीए कॉमन बनायो जड़ा इनकी करा दो भी आख चलो देखो अब इसमें दो का एक जोड़ा ये इसमें से एक और इसमें से एक तो दो दूना चार पंचे बीस कितना आ गया 20 ये इसका HCF है अब मैं इसका दूसरा पहलू बताता हूँ ये तो किता भी भासा थी देखो इसका दूसरा पहलू का है भी ये समझो यहाँ पर इधर साइड में समझो तुम देखो चलो देखो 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 20 है ना और 50 इनको अगर हम सुरू से देखें तो ये पहली बात तो 2 फे डिवाइड होगा तो 2 फे डिवाइड करो तो दफ आएगा दो से करोगे तीफ आएगा यानि दो भी इसका क्या है फैक्टर है इससे ये दिखता है दो क्या इसका फैक्टर है यह 4 से भी divide है 4 से भी divide करो 4 पंचे 20 15 जोग का फ़ाट होता है यानि 4 भी क्या है इनका factor है 4 के आगे ये 5 से भी divide है 12 पंचे 60 तो 5 जोग 20 और 5 12 पंचे 60 होता है 5 से भी divide है यानि 5 भी इन दोनों का factor है छे फे नहीं है रहे बबा क्योंकि छे से ये तो कट जाएगा बट ये नहीं कटेगा चुटका तो साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा अब दस से हैं किस से दस से 20 and 60 लेकिन जाद है हो जा रहा है अब ये किस से हैं, दस से भी हैं समझों यहां पर तो दस दूना 20, दस छंक 60 ये भी इसका मतलब 10 भी क्या इसका फेक्टर है तो ऐसे हम कहां तक जाएंगा भाया 15 भी है नहीं है अब उसके आगे सिर्व 20 है तो यहां पर आप ये देखो कि 20 यहां कर लो ये 20 से भी डिवाइड है 20 से कम 20 20, 60 इनकी एक खासियत है कि जब ये हसे डिवाइड होते हैं तो इनकी इच्छाएं पूरी हो जाती फिर उसके आगे नहीं डिवाइड होते कभी समझे लिए अंतिम इच्छा हो जाती आप देखो 1 और 3 आ गया अब 1 और 3 को काट करके हम और छोटा नहीं कर सकते हैं लेके उनको काटते हैं आपकी बहाँ सामें गड़ित की बहाँ सामें डिवाइड करते हैं समझ में आया ना तो ये क्या है फिर अगर ऐसी कंडिशन जहां बन जाए कि उस इच्छा के बाद और कोई इच्छा ना हो यानि उसके बाद उस संख्या फिर और डिवाइड ना हो वही HCF होती है आप समझ गए तो 20 इधर 10 इधर ये आपका 5 4 और 2 ये सब इसके दोनों के क्या है फैक्टर है लेकिन सबसे बड़ी जो संख्या है वही HCF होती है समझ में आया सबको समझ में आया एक बार ये सब बोल दो फटाफट आगे बढ़ते है एक्समार्टरिसी समझ में आ रहा है आरती समझ में आ रहा है भारती बर्मा, सुजीद कुमार खुजबु महर्या, पंका सिंग लोकूस, रंजना संजना, मोहिनी सबको समझ में आ रहा है अमीद ठीक है, देखो सुबा सुबा इतने बच्चे जुड़े है बहुत अच्छी बात है लग रहा है कि आप पढ़ रहे हो है न गुड मानिंग, गुड मानिंग, सबको गुड मानिंग, पढ़ाई पे ध्यान दो भाईया मानिंग, बाद में होगी, चलो तो ये चीज आप समझ चुके हो तो फटा फट छापो भाईया लिको पंदरा पच्चीस ये सब आपके लिए होमवर्क हैं, ठीक है ये क्या है, होमवर्क है इनको पूरा करके, और इसी वीडियो में कमेंट करोगे आज का टॉपिक होगा भाग बिधी से HCF ये क्लास छोटी होती है इसलिए कि आप लोग पूरा देखें इसे तो मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा कि जिनको सीखना है, क्लास को पूरा देखेंगे छोड के नहीं जाएंगे और जिनको जाना है, तुरंद भाग जाएंगे पीछ में डिस्टब नहीं करेंगे क्योंकि जाने वालों को कोई रोंक नहीं सकता जाने वाले तो एक दिन चले जाते है भाग विधी से HCF के लिए पहले भाग आना चाहिए HCF के बारे में कल बता चुका हूँ Full Farm Highest Common Factor होता है सबी साथ ही हमारे जूड़े है Live, Attention, मदलो भया अंसू, कंसल, कमेंट आपका आ रहा है अज्जय विक्रांता, अभीपिन कोरी रंजना कुमारी, नितीश कुमार पंकज, पारूल सौरब सिंग, मोहीद, गोरो देखो बहुत-बहुत धन्यमाद आप सभी को जो आप सुबा उठ गया उतनी जल्दी आप भले न जुड़ो न पढ़ो लेकिन कम से कम इस परदूसित महाल में थोड़ा सा भी तो चैन की साफ लोगे न, दो चार घंटे उसके बाद तो फिर से सब चालू हो जाएगा ट्रेफिक, दुनिया, इंसान सब उठ जाएंगे चलो देखो जैसे कुश्चन है, बहुत ही छोटा सा सवाल में लूँगा जैसे संख्या छेवा दस का HCF भाग भी दी से, ठीक है? समझना, कैसे करते हैं? भाग करना सब लोग जानते हो आओ चलो चोटी वाली संख्या से बड़ी वाली संख्या हम भाग करोगे गटा होगे, फोर आएगा अच्छा, एक चीज़ सब लोग जानते होगे लगबग जानते ही होगे साइद में भाग वालें बताया हूँ ये चीज़ जानते हो जानते हो, इसको बोलते हैं सेस फल इसको बोलते हैं भाग फल इस संख्या को बोलते हैं भाजे इंगलिस में DVD and बोलते हैं भाजक, diviser बोलते हैं इंगलिस में और इसको इंगलिस में coefficient बोलते हैं ठीक है? जानते हो सबही लोग? सबही एक बार कमेंट करते हैं जो जो आएं अपनी attendance लगा दें कि आप आए हो और इस class में आपको ये भी कमेंट करना है लाइब इंड होने के बाद जो बाद में देखेंगे कि आप कहां से और कितना बज़े class देख रहे हो ठीक है? बढ़िया? चलो आओ, point पर बढ़ते हैं तो ये पहला भाग हो गया अभी कोई answer नहीं आया फिर क्या करते हैं? खातियों ये दो step में भाग, तीन step, चार step में जा सकता है इसकी कोई limit नहीं है, पहला step खतम जब सेसफल आ जाता है न यहां सबको पता दिये मैंने ये भाजक है, ये भाज्य है, ये भागफल है, ये सेसफल है अब मान लोग कि ये एक पीड़ी ही है, पीड़ी का मलने ये जनरेशन, जैसे देखिए अभी की जो जनरेशन है, हम लोग आप लोग जो हमारे parents हैं, उनके लड़के बच्चे हैं, बेटे बेटी हैं, वो हमारे माता पिता हैं आने वाली जनरेशन में हम लोगों में से देखवा, अधिकांस लोगों की हो गई है, अधिकांस लोग की होने वाली है, क्या, साधी, उनके भी लड़के बच्चे हो जाएंगे, तो हम लोग, आप लोग क्या हो जाएंगे, पैरेंट्स हो जाएंगे, तो वो क्या हो जाएं बइटा वो अगलरी जन्रेसन वं बन गया, समझरे हो. यह उसमें तीन जन्रेसन देख लोगे, Sanioak से सवाल अच्छा है. चलो देखो बताता हूं आगे अब दो जनरेशन हो गया भया खतम फिर सेजफ़ल आगया अब फिर अगले जनरेशन के लिए यह अगले स्टेप के लिए जो आपका सेसफ़ल था वो भाजक बन गया और जो पिछलका वाला भाजक था वो भाज बन गया फिर फे मैंने कहा ना यानि आपके आने वाई लड़के बच्चे भी कभी परेंट्स बन जाएंगे माई बाप बन जाएंगे है ना दुनिया में कोई इंसान कुछ भी नबने लेकिन वो जरूर बनता है तो यह कितनी पर जाएगा तो दूना चार आप देखो सेसफल आ गया ories फेसफल क कै आ गया जीरो आखुत्म अब आती अनसर की बारी आप कोके बयाऊंक आंसर क्या भाग तो हमने दो से भी किया था तो आंसर दो ही क्यों आया देखो इसका एक बड़ा मज़दार आंसर बताऊं पहले तो इसकी भासम समझ लो गड़ित की भासम अंसर इसका यह है कि जिस संख्या फिलाश्ट में भाग करते हैं और सेस्पल जीरो हो जाता है वही उत्तर होता ह है दूसरा अगर तुम्हें नहीं याद होता है तो तुम्हें ऐसे समझ लो एक सब तरीके से पढ़ाकू लड़कों के तरीके से कि बहुत से कॉंपटिशन के एक्जाम में कई लेवल होते हैं जैसे आप अगर यूपीसी ले लो जहां तक मुझे पता है पहुचाता तो नहीं पता है प्री मेंस होता है उसके बाद इंटर्व्यू है ना यह डाकूमेंट और पहले वेरिफिकेसन और फिर इंटर्व्यू है ना अगर लास्ट में आपके डाकूमेंट में कोई इसू आ गया तब भी नहीं होगा जहां तक मुझे पता ऐसा होता है ना तो यानि लास्ट में सारे स्टेप क्वालिफाई आप करेंगे या जो भी करेगा वही सेलेक्ट होगा है प्रमज रहे हो मानों कि प्रीज एक हजार लोगोंने कॉलिफाई कर लिया मेंस में आठ सो लोग ही कॉलिफाई हुए और इंटर्विव में तीन सो लोग ही पास हुए फाइनल में सेलेक्ट होए तीन सो लोग समझ रहे हो इस्टेप तो उन्होंने भी किया था ना सारे सारे थोड़ी सेलक्ट हुए वैसे इस्टेप सब ने किया था लाइस्ट में जीरो जिससे आए वह यह अंसर है दूसरा एक मज़तार एक जांपल जो तुम कभी न भूलोगे वह यह है जिसे तुम लोग को हो जाता है उसी सिर्फ पूटबल होती है सबसे थोड़ी होती है सब तो साइट हो जाते हैं बूलना नहीं कभी एक जांपल चलो सवाल बूल जाओंगे लाइजम्पल नहीं बूलोगे तो अब यह मत कहना कि हमारा तो कही जगा चला था सबसे काय नहीं हुआ तब से नहीं ह बागी बड़े-बड़े सवाल अभी नहीं करवाएंगे कुछ भी क्योंकि ये कंसेप्ट की क्लास है अगला देख संख्या 12 वा 18 का HCF तुम कहो तुम मैं इसका अंसर बता दू पहले इच्छे आएगा पता है कैसे होता अंसर बताता हूँ नितीस यूटूबर कमेंट आ रहा है रोस संख्या से बड़ी वाली संख्या में भाग करेंगे यानि 12 का भाग 18 में करेंगे ठीक है तो 12 एकम 12 गटाएंगे तो 6 ठीक है अब फिर क्या करेंगे जैसा भी मैं पहले बताया था पहले स्टेप में जो भाजक था और जो सेसफल था उनका रोल बदल जाएगा पहले स्टेप में जो सेसफल था अगले स्टेप में भाजक बन जाएगा और जो भाजक था वो यहां भाज बन जाएगा तो 6 दूना 12 गटाएंगे 0 यह दूए इस्टेप में qualify हो गए भाई तो फिर क्या होगा इनका HCF equal 12 last में जिस संख्या से भाग करने पर 0 आया था वो यह answer होता है यह है भाग विदी से HCF करना अच्छा अगर 4 संख्या या 5 संख्या हो तब कैसे होगा है वो भी मैं बताऊंगा बिल्कुल 10 था नहीं लेने का दादा चलो आगे बढ़ें लेकिन बात क्या है ना बात क्या है या आपना फीडबैक जरूर कमेंट करना आपके मन में जो भी है दिल में बताना जरूर देखिए concept सिर्फ सीखो बस बहुत बड़ी कलास तो मैं चला नहीं पाता हूँ इसको क्योंकि बहुत बड़ी कलास से कुछ होता नहीं है संख्या अठारा वा बाइस का HCF संख्या पचीस वा सथाईस का HCF हाँ इसको लिखने के पहले आज का सवाल कर लो नहीं तो भूल जाता है सायद कल की कलास का छूटा था आज का प्रफ्न पाट चौदा के लिए क्योंकि पाट चौदा का प्रफ्न छूटा था इसको लिख लो तब फिर मागे बढ़ते हैं ठीक है क्योश्चन मेरा ये है क्या है पाँच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या आपको बतानी है बता लोगे ये पाट चौदा का सवाल है क्योंकि इनाम वाला प्रफ्न है न डेली पूछते हैं तो मुझे कमेंट करना कुश्चन नमबर डालके किसका अंसर ये होगा पाट पंदरा का सवाल आज का सवाल है इसका कुश्चन क्या है ये बताओ कि भारत का संभिधान कब लागो हुआ भारत का संभिधान कब लागो हुआ था हमने कहा था इनाम वाले सवाल आते हैं सवाल कहीं से भी आ सकते हैं ठीक है ये सवाल हो गए चलो आगे पीछे बढ़ो हो मौरक वाले सवाल लो फटा फट बढ़िया तो पांच नमबर कुश्चन है देखो यार बहुत जल्दी जल्दी में न काफी छूट जाते हैं कल में तीन चार अंका बताऊंगा ठीक है इनका है सीफ आपको करना है है सीफ करना है ये हॉम वरक है सभी इनका सबका एच सीफ करोगे ठीक है चलो भई आज का टॉपिक क्या है एच सीफ टॉपिक क्या है हाइस्ट कामन फैक्टर सभी इनसे परचित है इनको जी सीफ भी कहते हैं ग्रेटेस्ट कामन फैक्टर मेथड इसमें जो होगा वो होगा भाग विधी डिवीजन मेथड टाइप होगा तीन या उससे अधिक संख्याओं का एच सीफ ठीक है डन आओ आओ बच्चों देखते हैं चलो भईया बच्चों कहना थोड़ा बुरा है मतलब कि आप लोग सीनियर हैं लेकिन फिर भी आदत है चलो संख्या आठ दस वा बारा का एच सीफ जो हमारे खिलाड़ी है वो इसका आंसर पहले ही बता लेंगे सोच लिए होंगे जरा सोचो क्या होगा इसका एच सीफ नहीं सोच पाये तो मैं जश्ट बता रहा हूं बस कुछ सिकेंड का इंतजार आईए मैंने कल बताया था कि भाग करेंगे अंति में छड़ तक जब तक तोड़ेंगे नि तब तक छोड़ेंगे नि यानि जब तक जीरो सेजपल नहीं आएगा तब तक हम बंद नहीं करेंगे ठीक है तो आठ दस वा बारा फंख्या है सबसे पहले हम एकदम छोटकी वाली फंख्या फे और मजल की दादी को भाग करेंगे आए फे ये तो आप सबही जानते हो तो एट बंजा एट इनको सब्ट्रे करोगे आएगा तू फिर मैंने आपको कलिये भी बताया था कि आज जो बहु है कल को सास बनेगी इकजामपल वताया था नं दूसरा एकजामपल वताया था आज जो लड़के वच्चे हैं चोटे चोटे इसका यहां क्या संबन्ध है? है देखो कैसे? यह भाजक है यह सेसफल है पहली जनरेशन में Second generation में IFA खेला पलड़ता है, जो सेसफल होता है, वो भाजक बन जाता है, और जो यहाँ पर भाजक होता है, वो यहाँ पर आ करके भाज बन जाता है, इसके अनुसार HCF क्या है, लेकिन अभी रुको, अभी बात पूरी नहीं हुई, चुकि तीन संख्या थी, तो हमें अगले की भी सहमती लेना है, इनहीं दोनों डिफाइट नहीं करेंगे, इसके लिए हम लाश्ट वाले फाइनल डिवाइजर फे, अन्तिम संख्या को भाग करेंगे, वहाँ पर जो आएगा, वो अंसर होगा, चुकि इनकी भी सहमती थी, देखो यहाँ पर जीरो से फ़ल आ गया, दो से ही भाग करने पर, इफले HCF क्या हो गया, दो, हाँ, लाश्ट में HCF बदल सकता है, जिन्दगी का खेला कभी भी पलट सकता है, अभी दिन सिकन्ड में, ऐसा नहीं है कि जो यहाँ पर HCF आया, वही लाश्ट वाली संख्या को भाग करने पर भी आएगा, आप सुकर मनाओ कि यहाँ पर अगर आट, दस, पंदरा होता तो, अगर पंदरा होता तो, यहाँ पर दो से भाग करने पर करता ही नहीं है, लाश्ट में वहन से डिवाइड होता है, HCF ओन हो जाता, सबही समझे रहे हो ना, बढ़िया, मस्त, एक बार सेशन को लाइक कर दें, जोरदार और सेयर कर दें, इमानदारी से, देखो आपकी भी जिम्मेदारी है, अगर समझोगे तो बहुत बढ़िया है, समझ गए ना, सबही लोग, पक्का, चलो, चोटी-चोटी कलासे मैं इसलिए देता हूं, इस स्रीज में, जिससे आप लोग बहुर ना हो, और पूरा देख जाओ, अगर बड़ी-बड़ी देखना चाहते हो, तो आप बिंटर भाइच फालो करिए यूटूब पर, बिंटर में आ जारे हैं, सर, हम तो फिरी में देख लेंगे, मिंटर भाइच में काहे को जोईन करेंगे, हम भी कहते हैं, ठीक है, सब पढ़ें, सब पढ़ें, मत करो, चलो, देख आगे, संख्या 12, 18 वा 20, लेकिन इसमें भी HCF जो है, वो, दो ही आएगा, फिर आप का होगे, फिर वही से आया, आफा नहीं, थोड़ा सा चट्र पटा हो जाए, 24 कर लो, आंसर बदल जाएगा, मैं बता दूँ इसका HCF तो 6 आएगा, चलो, सबसे छोटी वाली संख्या से मजली संख्या को भाग करेंगे, ये भाग आप बड़ी वाली संख्या को भी कर सकते हो, किसी भी दो संख्या को भाग कर लो, आपस में बस, छोटी से बड़ी को बस एफन एक चोबी से अठार हम करोगा फन नहीं भाग कर लो किसी भी दो संख्या को तो हमने इन दोनों को चुना है ए इसे गड़बड का है को रे ददा ये पहला इस्टेप हो गया पहला इस्टेप के क्या हो गया ये भाजक, ये सेशफल, ये भागफल ये भाज्य इंगले इसको डिवाईजर, इसको डिवीडियंड, इसको रिवाइंडर, इसको क्वाइफियंड बोलते है अगले स्टेप में इनकी जनरेशन चेंज हो जाएगी जो सेशफल था, वो भाजक बन जाएगा जो भाजक था, वो भाज्य बन जाएगा ठिक छेदूना बारा गटाओगे जीरो, खतम अब क्या करेंगे, अब एक नंबर, उर बचा है उनको भी भाग करेंगे, साइड मिला करके ऐसे किससे करेंगे, जिससे से अब कुछ थोड़ा नया कोईशन देते हैं, तुम यह कह रहे होंगे कि यहां पर जिससे भाग करते हैं, वही तो लाश्मे अंसर आता है फिर इसका तिफरकी का कोई रोल ही नहीं जिन्दगी में है उसका रोल है, बताता हूं तुमें देखो तिफरी संक्यात कुछ देखो भी दिखेगा, अभी उतरना पलट दिया तो कहें न, चलो संक्यात 10, 20 वा 22 काज C F, देखो अब पलट जाएगा मामला, समझते हैं चलो बस अईसे टाइम मेरे पास जादा नहीं, क्लास में बहुत बड़ी खीच ही नहीं पाता हूं क्योंकि आप लोग देखते नहीं हो, अगर आप फुल क्लास देखना सुरू कर दो, शुरू से अंद तक, तो मैं क्लास तिन-तिन गंटे पढ़ा दू, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं अप्लिकेशन की सारी भैचेवा बंद कर दू, सबको यहां ले आओं लेकिन चटपटा कुछ मसाले जार तो मैं दिखाता नहीं हूं कि देखो गए, पढ़ने किसी मज़ा आता नहीं, इंगड़ी तो ऐसे बोरिंग लगता है, जिंदगी भले नरक हो जाए, जंड हो जाए, लेकिन पढ़ेंगे नहीं दस से भाग करेंगे पहले सिकेंड संख्या कोदे को ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं, हमारे हैं लोग आते हैं, कि सर जब टाइम था, हमने पढ़ा नहीं, हमने बड़ी आसकी किया, बड़ा मज़ा किया है, अब हम हो गए अठाई साल के, अगर मैत आती तो हमारा ट्रेट सी हम बहुत कुछ हो गए होते, लेकिन जब टाइम था तब तो फिर विन फेरे हम तेरे वाली कहान ही चल रही थी, दस दूना बीस, कितना आया, सेसफ़ल जीरो, खतम, यहां से आपको यह लग रहा है कि हमेशा कि जैसे दस आएगा, बिल्कुल गलत नहीं आएगा दस, अब लाश्ट वाली संख्या से जिससे डिवाइड हुआ है, अन्तिम संख्या को भाग करोगे, गटाने पर दो आगया आंसर नहीं आया भी, क्योंकि सिसफ़ल जीरो नहीं आया, अब दो से भाग करोगे, दो पंचे, दस, मतलब यहां एक का इस्टेफ हुआ, आपकी सिकेंड संख्या में दो इस्टेफ हुआ, फाइनल में जिससे डिवाइड हुआ जा करके, साथी मेरे यह HCF है, क्या है, तो, अंडर स्टेंडिंग हा रही सा भाई को ना भाईया, वहनो डाउट नहीं ना क्योंकि, चला फिर दस मिनट होईगा, हम आप लोग के कमेंटों देख ली लगे हाथ वादे के मुताबिक, क्योंकि वादा मैं किसी से करता नहीं करता है, तो निभाता है, चलो, ठीक है, सभी को समझ में आए, एक बार जोटदार सभी कमेंट करें, समझ में आया, पक्का जूट नहीं बोलना, दिल की बात बताना, इमांदारी के साथ, ठीक है, बढ़िया, बहुत अच्छा भाई, इनका नाम आई है, अंजली गुपता, रंजना कुमारी, प्रीत, राकेश, और विकास, मिश्टर मंजीत, सिवम, कुनाल, अनुपा मग्रहरी, सुधान्सू, मोहित, भविता कुमारी, प्रांजल, अंकुष कुमार, गरीमत्र पाठी, सभी का कमेंट आ रहा है, बहुत सो जाओ, तो मुझ भी देख रहे थे, और रोज ही करते हैं, दिन बार सो लेंगे, खापी के, अराम से मस्ट, सोएंगे, चार गंटा, कहेंगे, खोपडिया दरद करा था, ही लिए सोई जाई था, और फिर, दिन में तो सोएंगे, रात में मोबाइल में टाइम पास करेंग सोएंगे, देर रात तक, तीन बज़े तक, दो बज़े तक, फिर सोएंगे सुबर नव बज़े तक, क्या जिन्दगी है भाई, ऐसे ही छोटी फी जिन्दगी मिल रही, आजकल पचास साड़ साल की, अर तो उसमें बारा घंटा सो रहे हो, बारा घंटा सोने का मतलब जान तो आजकल रहे हो, कि तुमें 50 साल जीना है तो तुम पचीस साल सो रहे हो, तो कहां करने लिए जी रहे हो, मर जाओ ना, जानते हो कि अगर साड़ साल की उमर है, आप, आठ घंटा रिली सोते हो, तो समझ रहे हो, अपनी जिन निका के एक दिहाई आप सो रहे हो, बीस गंटे निकलेगा, बीस साल निकलेगा ना, जहां तक मजोड़ पारा में यह होगा ना, आठ तरीक चौबीस, शे चौग चौबीस, इसलिए 6 घंटे सो गए, यह समझ लो कि आप साड़ साल में 15 साल सो हो, तो 45 साल जी हो, ठीक है, लेकिन जो लोग 12 घंटे सो रहे हो, उनका आठ भये, उनलोग को उठा दिये, चार बज़े मैंने करें, का करें, हमने का तुम कमेंट रिपलाई कर, तुम जाओ टाहल वाहल के आओ, तुम मंजन नंजन करके आओ, उसके बाद मैं बताता हूं क्या करना है, रात में बताया था, सो जाओ, लेकिन तुम सोए नहीं, चल निम्न में करडी है, इसका अंसर लाइव इंड होने के बाद, आप कहीं से खोज के, किसी से पूछ के कमेंट कर सकते हो, ये अंसर का सिर्फ एक रिकार्ड होगा, कि आप डेली क्लास में आये थे बस, और जो डेली क्लास में आया था, उसे लाश्ट में 5,000 रुपे मिलेगा मैं हर कलास में कहता हूँ, मुझे पता है नहीं आएंगे डेली न, देखो, फाहला सवाल ये है, अंडरूट 36, 37, 144, अनलाइश्ट में 0, इसमें कौन करडी है, सर्ड्स, इंगलिस में करडी को सर्ड्स बोलते है, और ये एक खास बात है, कि जिस दिन ये लाइब सेशन हुआ था, कमेंट उसी दिन होना चाहिए, अगर आपने उस दिन नहीं किया, तो फिर आप निकल गए, लाइन से बाहर, चलो, बढ़ियां, आज का सवाल खतम होता है, यक्ष्परस्णवाला, और इसी के साथ मुझे लगता है, टाइम भी ओबर हो चुका है, और हाँ, कुछ होमवर्क मैं दूँगा, कुछ होमवर्क मैं दूँगा, अगर आप चाहते हो, बड़ी-बड़ी कलास, तो आप बहिया, बिंटर बैच देखो यूटूब पर, बिंटर बैच में भी मैं ऐसे ही पढ़ाया हूँ, म दूसरा, अगर आप चाहते हो, बिल्कुल बी-आई-पी वाली सुविधा, कोई खीच खांच नहीं, तो आप PBR study app में करांती बैच जॉइन करिए, करांती बैच जॉइन करिए, अभी अठाइस अप्रिल से शुरू हुआ है, गूगल प्ले स्टोर से आप डाउनलोड और बाकी ऐसे मस्त पढ़ना चाहते हो, फ्री पढ़ना चाहते हो, तो ऐसे देखते रहो, याद रखना जो आग एक बार लगी है दिल में न, बिना उसको हासिल किये, बूजनी नहीं चाहिए, मैं यह देखता हूँ, बच्चे सब्सक्रिप्शन भी ले ले लेते हैं, उसम प्रेवित नहीं हो ना कि दोठी लगा के कान के इधर उधर पढ़ाया जाए, आज का टॉपिक है फ्रेक्शन यानि भिन, भिन यानि फ्रेक्शन, इनको अगर हम थोड़ा सा आपको दिखाएं, यहाँ पर आप देखिए, यह क्या है, कलरफूल एक इमेज, अलाग अलाग आपको दिख रहा है, अगर मैं आपसे पूछूँ कि लाल कलर की भिन को भिन रूप में, और स्वारी, लाल कलर का जो रंग है, या इस्पेस है, उसको भिन के रूप में लिखें तो कैसे बांटेंगे, बांट लोगे, थोड़ा सा आपको आजीब सा लगेगा, लेकिन अग अगर मैं आपसे कहूँ, आप सभी लोग ने जमीन जायदात के संबंद में बाते सुना होगा, वैसे भी आप लोग अधिकांस देशी लोग होते हैं, उनको पता होता है, है ना, या अगर आप सहर वाले हैं, तब भी आपको पता होगा, यह एक, मानली जीए, प्रपर्टी है, एक खेत है, एक जमीन है, ठीक है, यह क्या है, यह मानली जीए, किसी इंसान की है, जिसका नाम है A, अब इसके दो बचवे हैं, जिसका नाम P है, जिसका Q, मानलो, तो क्या होता है, आजकर हमारे यहाँ जहां तक मुझे पता ही होता है कि उस इंसान की बाद में उसके संतानी उसकी प्रपर्टी का क्या होते हैं उत्राधिकारी होते हैं तो अगर इनको इन दोनों में बाटा जाएगा आफ्टर वाइए यानि एक ही लाइफ के बाद P और Q में बाटा जाएगा तो ये आधा आधा हाफ हाफ ऐसे होगा फ्र तो P क्या कहेगा कि भाईया हमारा टोटल में कितना हिस्सा है एक बटा दो कि क्या कहेगा कि हमारा हिस्सा क्या है एक बटा दो है एक बटा दो क्या है भी नहीं समझे गए तो मैंने क्या कहा यहाँ पर परिभासा लिखी है कि नहीं लिखी है सायद नहीं लिखी है मैं कह देता हूँ कि भिन भिन यानि फ्रेक्शन एक ऐसी संख्या है कह सकते हैं जो किसी वस्तू या किसी संख्या के किफी निफ्चित भाग को दिखाती है ठीक है भिन एक ऐसी संख्या है जो किसी संख्या या किसी वस्तू के किफी निफशीद भाग को दिखाती है संख्या बस तू प्रपर्टी आप ऐसे बोल सकते हो ठीक है जैसे अगर इस पे हम ऐसे लकीर ना लगाते या एक बटा दो में ऐसे बटवारा ना करते ऐसे हम कहते कि भाई P का हिस्सा इसमें एक बटा दो है तो भिन यानि एक बटा दो जो आपके मुझे निकल रहा है वो ये डिनोट करता है ये संकेत देता है कि इसका आधा हिस्सा एक बटा दो का है खुद ही बिना बनाए बताओ कुछ हमन में आए नहीं आएगा भी आएगा जैसे अगर मैं एक बात और बोलूँ पहले बस तु आला समझो सब मिल्क्स नहीं मल लिजीए कि इन्होंने थोड़ा और प्रोग्रेस किया होता और एक बच्चा और पैदा कर लिया होता बहिया चलो अब इनके तीन बच्चे हो गए PQR अब अगर हम कहें कि P का हिस्सा कितना है इस संपत्ती में तो क्या होगा पताओ कितना होगा एक बच्चा तीन होगा बोलो होगा की नहीं तो एक बच्चा तीन क्या डिनोट कर रहा है एक बच्चा तीन ये दरसाता है कि ये जो संपत्ती है, प्रोपर्टी है, इसके तीन पार्ट होंगे बराबर, बराबर, होंगे की नहीं, तो जो आपके मुँझे एक बटा तीन निकल रहा है, वो इस भिन को क्या कर रहा है, मतलब इस प्रोपर्टी को, तीन भाग में बाट रहा है यानि इसमें एक हिस्सा P का एक हिस्सा Q का और एक हिस्सा R का हो जाएगा अगर हम कहें कि R का हिस्सा कितना होगा तो आपको होगे वन अपांथरी इसका कितना होगा वन अपांथरी समझ में आना सभी को एक बार कमेंट कर दें फटा-फट मंजेश कुमार जी गूड मॉनिंग पंकाज, लोकोष, पूनाम, स्वाति सिंग, अंजली कुमारी अनामिका, पबलु कुमार, चंदन सिंग एक आगरता सर्मा जी सब के कमेंट्स आ रहे हैं हो गया बात ये पक्की आए इसको संख्या के रूप में समझते हैं संख्या के रूप में कैसे समझेंगे देखो समझो जैसे माल लीजिए संख्या साथ है मैं कहूं कि साथ का एक बटा दो साथ का एक बटा दो तो कुछ आप महसूस कर पा रहे हो अगर आपको गडित में थोड़ा बहुत आता है तो आप sheild कर पा रहे होगे कि start का 1 बाटा 2 का मतलब क्या थोड़ा बहुत feel कर पा रहे होगे है न start का 1 बाटा 2 का मतलब क्या जनते हो बतता हूँ क्या मतलब पुड़ा 2 से divide करोगे 30 अगर मैं कहता कि 60 का एक बटाचार सिर्फ समझे ना यह बस इसको लिखने वाली चीज नहीं 60 का एक बटाचार तो क्या आप कुछ महसूस कर पा रहे हो कुछ महसूस कर पा रहे हो 60 का एक बटाचार मतलब अरे वही चार से बाग करोगे पंद्रा आएगा तो परिभासा सिद्ध होती है कि भिन एक ऐसी संख्या है जो किसी संख्या या किसी वस्तू के एक निश्चित भाग को दर्फाती है जैसे एक बटाचार इस संख्या के एक निश्चित भाग यानि पंद्रा को डिनोट करती है चलें आगे बढ़ें कोई दिक्कत ना किसी को कोई परिसानी नहीं बढ़ियां चलो ठीक है तो समझ गे बिन क्या है चल भई या आईए तो इसमें अगर हम बात करें कि लाल कलर वाला जल्दी कमेंट करके बताओ बिन रूप में टोटल चार पार्ट हैं लाल कलर वाला सिर्फ एक भाग है स्वांसा रीज बी अब हम करेंगे भिन का जोड़ना बहुत ही आसान है बहुत इजी है बेरी इजी है कैसे करोगे बच्चा देखो बहुत ही आसान है जब हर बराबर हो तो आपको अंस अंस को ऐसे लिख देना है बिना कोई बदलाव किये तीन बीच में पलफ है तो पलफ बड़ी फिलाइन खीच के साथ इनको जोड़ेंगे सेवन वो सरी फाइब थ्री एट और नीचे सेवन होगे आंसर ऐसे इसको भी कर लेंगे एक बड़ी फिलाइन खीच होगे नाइन जो दोनों में था एक जगा लिख दोगे उपर दोनों नंबर जैसे थे वह से लिख के जोड़ देंगे तो ये भी हो जायागा साथ बटन हो इफी तरीके से नीचे वाला भी कर लोगे सब ही लोग ना तेरा नीचे लिख दोगे एक आईस और दोनों जोड़ दो चालिस अगला कर ले ना ये भी भिन का जोड़ना है जब हर असमान हो इसमें क्या करते हैं बच्चा क्रास मल्टीपल करते हैं मेरे बाबू देखो यहाँ पर कैसे ऐसे फोर का थिरी में तो फोर थिरी जा तो एल फिर बीच में प्लस था तो प्लस ठीक है सेबन का इधर फाइब में तो सेबन फाइब जा यहनी साथ पच्चे 35 तिरह से बड़ी फिलाइन फिर क्या करते हैं इधर का इधर में ऐसे तो साथ चोग 28 नहीं दिखा का जोड लो उपर 35 तो 47 बटा 28 सबको समझ में आया बिल्कूल आया जरूर आया आओ इधर आजाओ इनका क्रास मल्टीबल करो 6 का एक में तो 6 का एक में क्या करोगे 6 कम 6 बीच में प्लस है तो प्लस साथ का 5 में 7 पच्चे 35 साथ का 6 में 7 शंग बया 40 ऐसे करना है जोड दो हो गया अंसर अगला कोश्चन आपके लिए कर लोगे बया तो ये था भिन्न का जोड़ना जब उनके हर असमान हो ठीक है क्रास मल्टीबल में ने बताया अब अगला LCM में थर्ड है लेकिन ये क्लास तो मैं आपको 10 मिनट देता हूँ इसके अगले पार्ट में मैं LCM में थर्ड बताऊंगा बड़ी बड़ी भिन्ने बताऊंगा आज आपने सीखा भिन्न क्या होता है भिन्न का जोड़ना जब हर असमान हो पहले समान फिर भिन्न का जोड़ना जब हर असमान हो और cross multiple method तो आज के लिए इतना ही मैंने आपसे promise किया था कि 10-10 मिनट की ये video live session आपको हम देंगे ठीक है तो good morning सभी को एक बार फिर फे जो भी छातर जुड़ गए है उठ गए है एक या दो हाँ last में आपका ही comment आया है ठीक है thank you ठीक है जब हर आसमान हो एक और आज बता देता हूँ इसी में जैसे मान लीजिए कि 8 बटा 5 है और ये है 1 बटा 3 इनको कैसे जोड़ेंगे cross multiple में जला एक बार और देखना clear हो जाए आईसे तिर्षा गुड़ा करेंगे 8 का 3 में तो 3 अठे 24 यानि 3 8 जा या 8 3 जा 24 दूसरा इस्टप में इसको cross करेंगे इसमें बीच में plus का sign था तो plus तो 5 बटा 5 फिर एक बड़ी line खीचेंगे अब उसके बाद का करेंगे बच्चा party उसके बाद इनको cross करेंगे तो 5 तिया 15 जोड़ेंगे 24 पांच बटा 15 अगर आपने पिछली class देखा होगा तो बड़ा आसान लगेगा मज़दार भी लगेगा और नहीं देखा होगा तो फिर आप जाने आपकी मर्जी इसको कर लेना खुद से ठीक है अभी मैं तीन पद वाला नहीं बता रहा हूँ यह मैं बताऊंगा आगे तीन या पांच पद आठ पदे से कुछ भी अगला तरीका है साथी मेरे इसमें least common multiple method यानि LCM method इसमें आपको गुड़ा गुड़ा नहीं करना होता थोड़ा ज़दा professional तरीका है दी गई दोनों संख्याओं के हर का LCM लेते हैं पांच और साथ का LCM लोगे तो 35 आएगा इसके लिए आपको LCM निकालना मैं पहले से सिखा चुका हूँ है ना दूसरे स्टेप में क्या करोगे जो LCM आया है उसी LCM में यानि 35 में पहली भिन्द के हर्फे भाग करोगे यानि 5 से फिर हमें यहां से सिर्फ मतलब भाग फल से है बाकी किसी से कोई मतलब नहीं साथ को पकड़ेंगे इसके अंस में गुड़ा करेंगे तो साथ तरी क्या कैस यानि 37 जा 21 हो गया पहला इस टेप इसमें पहली भिन्द की हो गई जो होनी थी दूसरे में आ जाओ इसमें भी क्या करेंगे दूसरे भिन्द के हर्फे LFM में भाग करेंगे LCM यानि 35 में जब 7 का भाग करोगे तो 5 आएगा और 5 का गुड़ा करोगे 8 में तो आएगा साथियों मेरे 40 बस हो गया आपका पूरा इस्टेप खलास इनको जो लोगे भई या 40 भी 60 होता है एक और जादा है तो 61 बटा 35 इनको हम सही बटा में चेंज कर सकते हैं या दसमलों बदल सकते हैं लेकिन हम ऐसा क्तट ही करेंगे क्योंकि हम आपको भिन सिखा रहें अभी और यह आपki Nah और पर फ्रेक्फन है यह tamaPro परिया इक्वलियंट वगरा वगरा किस टाइप की फ्रेक्फन है यह देखेंगे आगे ठीक है क्योंकि अभी यह पार्ट जो चल रहा है वो उस लेबल का नहीं उसके लिए रही है आगे की कलस में देखेंगे ठीक है इसको कर लेंगे इसको हम और कर लेना एक और पता देता हूं लिए आप मानलो लिख लो भाए या आट बटा ओजनो द दन्रावा हा के चार बटां के दीन लिखलो अच्छा लगेगा चलो की पहले स्ट्ट में क्या करोगे बच्चार नोट करलो चाहें कई पेपर में क्या क्या करना step by step हरों का LCM लोगे पहले step में तो 9 और 3 का LCM 9 होगा ठीक है नो तरी फताइफ नहीं होगा क्यूं क्यों क्यों वो जुगार तब काम करता LCM में बताया था जब दीकर दोनों संख्या अभाज होती है तो उनका गुड़ा करके LCM निकालते हैं लेकिन पहली भिन्न के हर से भाग करेंगे तो यह LCM दादा है पहली भिन्न का हर 9 है भाग कल भाईया भाग कर बाद 0 ना आए से मतलब सेज़ फल 0 आए और भाग फल 1 आए एक का गुड़ा करब पहली भिन्न के हर में मतलब अंस में नुमरेटर में तो 188 वही इस चप आगे भी कर प्रेंड वाले में तीन का भाग करो LCM में तो तीन आएगा अई कल ना यार का जानते हो कहमाई से करें हर जगा तब अच्छा है यह लो हो गया भाग फल कितना आया तीन तो हम क्या करेंगे भाग फल का पहली भिन्न के अंस में गुड़ा करेंगे यानि तीन का गुड़ा चार में तो 12 clear चलो आओ बढ़िया अब इनको जोड़ेंगे 12,8,20 20 बटन ओ बढ़िया सभी को समझ में आया किसी को कोई डाउट नहीं कमेंट में सबका देख रहा हूँ थोड़ा तफली रखें कलास के लाश्ट में मैं इंपॉर्टन कमेंट सबके पढ़ूँगा जो काम के होंगे जो सिर्फ बजी से लिखे होंगे आयली बैली काई टाइप का उसको नहीं यह हमँर का इसको फटा फट छापो भाईया इसको घर फे कहना चाया दुवारे बैटके करना चाया बगी चाम बैटके करना अब जब दो तीन पद की भिन है तो कैसे करेंगे देखिए इसमें क्रास मल्टीपल और बड़ा हो जाता है जूल जाल टाइप का मतलब उल रच जाता है हम इसमें सिपे ल्सीम मेथट लगाते हैं ओनली ल्सीम मेथट ठीक है तो अब हम दी गई भिन के हरों का लल्सीम लेंगे लिखेंगे हरों का अरल सीम किटना होगा साथ पच्छे पैती दूना शत्तर कितना होगा भाईया शत्तर होगा लिख दिया अच्छा लगता है अब एक बड़ी लाइन खीचोगे और लिख दोगे नीचे 70 दूसरे स्टिप में वही तरीका फिर फे पहली भिन्न के हर्फे LCM में भाग करोगे जो आएगा भाज भागफाल उसको अंज में गुड़ा करोगे फिर दूसरे वाली भिन्न के हर्फे भी LCM में गुड़ा भाग करोगे प्राप्त कोईसियंट का मल्टीपल करोगे इसके नुम्रेटर में थार्ड में भी वही सेम प्रॉसेस आँ चलो साथ का भाग सत्तर में करेंगे दस आएगा और दस का तीन में गुड़ा करेंगे तीस आएगा पांच का भाग सत्तर में करोगे प्यारे मेरे तो देखो क्या होगा पांच का भाग सत्तर में करोगे चौदा आएगा और चौदा एककम चौदा दो का भाग सत्तर में करोगे 35 आएगा 35 का आठ में गुड़ा करोगे तो बड़ा हो जाएगा बड़ी गिंती हो जाएगी कैसे कर लो भाया 35 का आठ में गुड़ा करो एक बार आख बंद करके चिंदन करो आठ पंचे चालिस हाफिल चार आठ रिक 24 चार अठाइस आइफे करे हैं भाई याओ आइफे करे रहे हैं आइफे जोड़ डालो इनको सबको काम खतम चलो हमें काम करते हैं इनको जुगार फे जोड़ते हैं कैसे यह 280 है 30 है हम अगर 280 में 20 आउर मिला दें तो 300 हो जाएगा 300 हो गया दस यह में आउर बचा था 310 310 ना और 14 तो 10 में 14 जोड़ा 24 यह नहीं 324 दिमाग का परियोग नहीं करना है बस उत्ता लिख देना है 324 बटा 70 इसके आगे हल नहीं करना इसको बिल्कुल खबरदार क्योंकि अभी इसके आगे नहीं बताने वाला हूँ ठीक है जब परकार पढ़ाऊंगा भिन का ते बता दूँगा तो भिन पढ़ रहे थे फ्रेक्षन फ्रेक्षन क्या होता यह हमने सीख लिया फ्रेक्षन कैसे जोड़ते हैं यह भी सीख लिया जैसा कि आपको पता है कि हम जीरो से सिखाते हैं है यह बिली बड़ी विश्यशता है तो सबस्ट्रेक्षन आफ फ्रेक्षन नहीं फ्रेक्षन जोकि क्लास ये बहुत छोटी होती है जिससे आपको पूरा समझ में आए और आप पूरी क्लास देखे मेरा ये कोशिस है चलो आ गए हो सब भी इंग्लिस में बोलते हैं सब्ट्रेक्शन आप फ्रेक्शन ठीक है सुन रहे हो ना इंग्लिस वाले तो आप लिख लेना सब्ट्रेक्शन आप फ्रेक्शन चलो बहुत इजी होता है नीचे जो डेनोमेनेटर दिया है उसको एक बड़ी लाइन खीच के लिख लेते हैं उपर का जो नुमेरेटर है जैसे हैं उनको वैसे लिख लेते हैं बीच में जो चिन है वो चिन लगा देते हैं बस ठीक है क्लियर पढ़िया कोई डाउट कोई दिक्कत कोई परिशानी नहीं न ना नाइन से जब आप फाइब सब्ट्रेक करोगे फोर आएगा नीचे सेबन था सेबन हो गया अंसर बस खतम वैसे इसमें भी हो जायागा एक बड़ी लाइन खीचोंगे 13 उपर 21 है 19 है ऐसे लिख लेंगे इसमें से खटायेंगे 3 आएगा नीचे 13 था बस हो गया अंसर बहुत इजी है एक दम स्टार्टिंग है नहीं है ठीक है एक बात याद दिला दूँ कि जितने बच्चे चैनल सब्सक्राइब करके और बेल आइकन में आल नोटिफिकेशन नहीं आन किये उनको नोटिफिकेशन नहीं मिलागा यूटूब से लाइब का पता नहीं चलता है चलो आओ आगे बढ़ते हैं ये थोड़ा सा अलग है ये क्रास मल्टीपल मेथर से होगा जैसे जोडने में करते थे सेम हो ऐसे होगा एक बता देता हूं ऐसे गुड़ा करेंगे तो चवदा का साथ में करेंगे कितना होगा जानते हो खड़ोना इसे साथ चोकटा इस साथ एकम साथ दो नो यानी 14,98 इसका इधर तिरिछा गुड़ा करेंगे पांच का तो ग्यारा पच्चे पच्च पन और फिर लाश्ट में नीचे का नीचे कर देते हैं पांच साथ यपातिस इसमें से घटा आलो भया गटा लो पांच में से आठ में से पांच जाएगा तो तीन, नौ में से पांच गया चार ये मैं आपको बता चुका हूँ गटाने वाले में बगल बगल कैसे घटा आते हैं है ना कितना आसान कर लेंगे ना बढ़िया है ना वसे इसमें भी करेंगे क्या आएसे क्रास मल्टिपल करो ते इसका पांच में गुडा करो पांच तीन, पंदरा पांजुना तास है कि ग्यारा फिर पंदरा का गुडा नौ में करो ऐसे इधर तो पंदरा नौ ही है पंदर दामा 150 होता है पंदरा कम कर दो 135 तिर्षा गुडा करो 15, 75 घटा आलो भाईये देखो उल्टा घट रहा है छोटा बड़ा नंबर होगे तो माइनस में आएगा ठिक है? वजसे भी जान लो 35 से 35 से अगर 15 घटा होगे तो कितना आएगा? 120 क्योंकि 20, 10, 35, 35 होता है यानि माइनस का 120 आएगा माइनस का इफ लिए आएगा क्योंकि ये नंबर छोटा होगे और बड़ा होगे इसमें कोई दिक्कत नहीं अगर ऐसा भी आगे आप माइनस में लिखते हो, अब आप बड़े हो गये हो है न? गुड मॉर्निंग सभी को गुड मॉर्निंग इसको होमवर्क कर लेना ये होमवर्क है होमवर्क आगे अभी चुट्टी नहीं हो रही ये भी होमवर्क है फुट से करना प्रेक्टिस कहते हो न? ये तीन पद है इसमें भी कुछ नया नहीं होता बिल्कुल वैसे है, तीन पदवाले में कैसे करते हैं, थोड़ी सी सीखने की बात है बस, एक बड़ी सी लाइन खीचेंगे, नीचे लिख देंगे जो हर है, यानि जो डेनोमिनेटर है सब में, उपर के नमबर वैसे लिख देंगे चिन के साथ, बीच में माइनस है तो, 31 माइ माइनस सेवन्टीन, माइनस नाइन, यहां एक साथानी बरतना है, हमेशा सेम चीन जुड़ते हैं समान समान, तो माइनस माइनस जुड़ेगा, ठीक है, पहले इसको आप घटा होगे नहीं, तो एक लाइन और बढ़ जाएगा, 31 माइनस यह दोनों जुड़ेगा, तो 17, 3, 20 है 26, यानि यह हो जाएगा 26, और नीचे 12, ठीक है, कोई डाउट नहीं, देखो यह इतना अलग है अपना, 31 में से घटा तो भईया आगे जागा, नहीं यह नीचे तो आगे लिख दो, कितना हो जाएगा, नहीं आपके साथ अन्याय नहीं होने देंगे, आप नहीं समझ पा आओगे ना उदर, रुको, कहोगे अब तक ऐसे वही से कईसे, तो इसमें से खटा आओगे तो पाँच आएगा, है ना कितना ही जी, आसान है ना, सबको समझ में आ रहा देखो, आज बच्चे जुड़े हैं, आज 1400 बच्चे इतना सुबह सुबह जुड़े हैं, बहुत अ अच्छा, बंदना, साइलेंट किलर, ये ना महिन के, बहुत अच्छा, चलो, इसको कर लेंगे, आएक और बता देता हूं, देखा जाएगा, जो होगा, आराम आराम से पढ़ना है, प्यार प्यार से पढ़ना है, चलो, एक बड़ी फिलाइन खीचना है, जो डेनो मेनेटर है, उसको लिख देना है, ऊपर के जो नंबर जैसे हैं, उनको वैसे लिख देना है, 48, पीच में माइनस था, तो माइनस, 37, माइनस, 10, हमेज सा माइनस माइनस जुडता है, प्लस प्लस जुडता है, सेम सेम चिन आपस में जुडते हैं, विरोधी चिन में, क्या होता, इस प 37 47 minus 14 कोई doubt ना इनको घटाओ एक आएगा तो एक बटा चौदा कितना आएगा 1 upon 14 no doubt है ना बहुत जी है ना चलो फटा फट लिख लो आगे बढ़ते हैं ये तो बता चुका था ना ये टाइप अभी क्रास मल्टिपल वाला कि नहीं पिछे देखो लो एक बार हाँ घटाने वाले में ये बताया तो था ये हो गया ठीक है तो ये टाइप हो चुका है अब भिन्न का करेंगे हम गुड़ा सबसे आसान ये होता है मल्टिपल आफ फ्रेक्शन मल्टिपल आफ फ्रेक्शन देखो बच्चा ये का होता है समझो समझो यहां पर सकेते हैं समधियान करने के लिए लोग आ गए इनको अटा यहां से चलो इसी कर लेता हूं बाद में डिश्टर्ब नहीं करने का देखो इनमें ऊपर का ऊपर गुड़ा होता है नीचे का नीचे बाकि कोई लफ़ड़ा नहीं सीधा फीधा सारा काम सीधा फीधा अभी सिर्फ हम आपको यहीं बताएंगे बाकि इसमें चीजा और होता है यह अगर क्रास डिवाइड हो रहें तो डिवाइड भी कर लेते हैं लेकिन वह चीजा भी नहीं बताऊंगा तो ऊपर का ऊपर गुड़ा कर लो छे चोग चौविस यह नौश के बार में सबनी नहीं तो डिश्ट्रब हो जाएगा ठीक चलो कि ऊपर का ऊपर ऐसे मल्टीपल कर लो अंस का अंस हर का हर में मतलब यह सेम जंडर भी आ है लड़की लड़की भी आ कले लड़का लड़का अब पोजिटिव नहीं जाना है हां होता है पॉस्बल है देखो कि थीख सब बंढ़ियाँ थो फिर जाएं बनिया रहना चाहिए इसको भी कर लेंगे इसे कर लें आई होम अियंग भ आ है आगे बढ़िये आईए इसमें भी ऐसे ही करना है लेकिन मुझे मजबूरी में आपको डिवाइट करना बताना पड़ेगा नहीं तो बहुत बड़े बड़े नंबर हो जाएंगे फिर गुड़ा करने काफी मेहनत करनी पड़ेगी तो आओ मैं पहले आपको मल्टिपल करना उ उनको डिवाइट करना बता देता हूं आप जैसे देखो तरली करना आना अचाहिए नहीं तो कड़बड़ा जाएगा माम लागे फिर लंबा मेहनत कनी पड़ेगी देखो कैसे जैसे माल लो पहला है और 48 यहां पर लिखा है 17 यहां पर लिखा है 51 यहां पर लिखा है कितना 96 अगर अगर अब इन दोनों को हम गुड़ा करेंगे इनको करेंगे तो यह लंबा-ंबा कटेगरी को होते हैं कभी दूसरे में नहीं आप देखो अधिकांस दुख जो आपके लाइफ में हैं आपके रिस्तेदारों से ही है आपके सबसे पहले जो इस वे गल्फेंड से हो चाहिए आपके किसी रिलिस्टन वाले से हो समझ रहे हो और सबसे बड़ा दोखा भी वह इस है नंबर क्या इसमें कहीं मिल रहे हैं आपको ऊपर खोजना है बस पहले यहां खोजना फिर यहां खोजना है अन्समें होना चाहिए बस हो इनिकी प्रपरटी है इधर से मतलब नहीं है ठीक है वाला ऊपर मिले बस कहीं भी तो आप देखो 17 के टेबल में आपको यह नंबर क्या हो तो नहीं मिलेगा लेकिन जर्प बड़ा हो सूसरा पें आपकोम मैं hatte नहीं पा रहे हो गयं तो काड़ावर्यों अब मैंने आप लगदिया किहां पर मैंने लिए तीन यहां पर मैंने लिए नो यहां लिए चार अब तुम्हें दीख रहा होगा है आन्गी चलो और 3 को पकड़ो इनको लाग दिवाइड करो तीन एकम तीन तीन तरिक करने हम तीन को काटके लिख सकते हैं किहां इसे करना ठीक हो गया इसे इनका भी यह लगा तो जोड़ी क्योंकि 4 की टेबल में आठ आता है तो चार एकम 4, 4, 2, 8, अब नया नया नमबर उपर 2 बचा है, इसमें नीचे 1 बचा है, ऊपर 3 बचा है, नीचे 1 बचा है, इनको घूड़ा कर लो, तो 2, 3, 6 और 1, यह आंसर हो गया, अगर हम ऐसा ना करते, इनका डारेक्ट घूड़ा करते, तो पता यह तो में क्या आथा, बता यह इतना बड़ा आता अब बताओ कहां 72 वात्तर हम लिखते इतना बड़ा फालतू को मैंने लगता है इतना छोटा आ गया फैना बात समझ में आई किसे को कोई डाउट नहीं यह से बोलते हैं सारली करन एक प्रकार से जो की छोटा मोटा आपको आना चाहिए बाकी चीजें आगे होती जाएंगी चलो एक आउट लेलो फिर जैसे माल लीजिए मैंने एक लिख दिया बहुत ही छोटा सा ही बताऊंगा मैं अभी बारा और यहाँ पर मैंने लिख दिया दस चीक है यहाँ पर मैंने पंदरा लिख दिया यहाँ पर मैंने लिख दिया पचीस अब ये आपस में क्रास किसी से भी डिवाइड हो सकते हैं ये इससे कोई relation है तो डिवाइड कर दो इनका इससे है तो कर दो लेकिन यहाँ इनके दोनों हाथ में लट्डू है इनको चाहे इससे डिवाइड करो चाहे इससे दोनों में हो रहे है पहले आपस में कर दो जो इनके ज़्याद नजदीक है एक नंबर फिर डिवाइड करोगे याद रहे नंबर अलग अलग नहीं करना बस तो 2 से अगर भाग करेंगे 10 में तो 5 आएगा 2 से 12 में भाग करोगे तो 6 आएगा जैसे हमारे देश की राजनीती में नेता नेता मंतरी मंंतरी विदायक है कभी आपास में मार नहीं करते हैं बहुत ही रेयर केस में होगा लेकिन कारेकरता जो उनके चाटने माले आगे पीछे होते हैं दूसरे का मडर भी कर देते हैं पचाहिए ना जिनको आज गरी आते हैं कर उनकी पार्टी में सामिल हो जाते हैं जिसके लिए उनके कारेकरता अगले पार्टी कारेकरता को पीट-पीट क्या धमरा कर दिये होते हैं वोकल को उनिक पार्टिम छोड़ चले जाते हैं समझे ना ते नीचे नीचे नेता नेता है समझे लो तुम तो इनका मल्टीपल कर लो बस छेत्री गठारा और 25 यह हो गया आंसर तो आज टाइम ओबर होता है बहुत ज्यादा बड़ी कलाफ नहीं हो सकती जैसा कि मैं आपको आया था बहुत बहुत धन्यवाद और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करके सेशन को लाइक जरूर किया करें जिससे आपको अगला पार्ट भी मिले और वो भी टोटल फ्री मिलेगा यह सिरीज तुबाब पांच बज़े से इसका आता है पूरा पार्ट और हाँ आज का भाज अभाज नॉन आपदीज इन में से कोई नहीं यह कुश्चन नंबर वनाईस है आज का प्रस्ण हो सकता है साइथ पिछली क्लास में मैंने आज का प्रस्ण पूच्छा था कि नहीं मुझे ध्यान नहीं है रहा वो भी पूच लेता हूँ चलो यह इनाम वाले सवाल है अगर आपने सुरुष से सुरुष देखा होगा तो मुझे याद दिला दिया करो कि इनाम वाला सवाल आज नहीं हुआ भूल जाता हूँ कभी-कभी में चलो अगला अठार अकल के लिए यह जो बीत गया उसमें साइद इनाम वाला कोश्चन नहीं पूछा था मुझे याद है एक और बताओ संख्या कि अंडर रूट वनतालिस कि करड़ी है कि हाँ कि भी है नहीं पस यहीं बताना है ती है नान आप दी जिन में से कोई नहीं अब पढ़ रहे हैं भिन यानी फ्रेक्शन पिछली क्लास में आपने पढ़ लिया था कि भिन क्या होती है है ना भिन का जोड़ना घटाना गुड़ा यहां तक पहुंचे थे कुछ हद तक और आज उसके आगे बढ़ेंगे जो नहीं पूरा हुआ था कल वह आज हो जाएगा ठीक है पढ़ियां तो यह सारी चीजें पढ़ना है चलिए मुझे लगता है कल यह हो गया था अपने सीख दिया था जिसमें एक इस्टेप आगे बताऊंगा क्या कि जहां पर आप नीचे लाके फ्रेक्शन को छोड़ देते थे वहां छोड़ना नहीं है उसको पकड़ के रखना है जैसे अगर मैं इन सवालों को तो कल किया था इसलिए आज इनको करूं कि नहीं चलो कर देता हूँ मैं आपको बताता हूँ अगला इस्टेप क्या था समझना है यहां से सबसे पहले तो इनको हम छोटा छोटा कर लेंगे ठीक है जैसे देखो 9 है अब 9 जिन जिन संख्याओं से संख्या अगर डिवाइड हो रही है चाहे इधर हो चाहे इधर कहीं भी तो इसको कर लेंगे अब उपर दो है और चार है तो दो और चार इन दोनों में कोई ऐसा common factor जो भी है वो तीन और साथ में नहीं है तो इनका आपस में गुड़ा करेंगे आठ और ये तीन सते 21 अब ये आलरेड़ी हर एक बड़ी संख्या है अंस से तो इसमें कुछ भी पॉस्बल नहीं है ये अंसर है ये उचित भिन्न है प्रॉपर फ्रेक्टर नहीं है ठीक है चलें उधर साइड में अगर देख लो इसमें अगर आप देखो तो कुछ भी डिवाइड नहीं होगा common factor नहीं है साथ और तीन के जो भी factor है वो ना तो आठ में ना पांच में वन को छोड़ दो वन से को मतलब नहीं है ना तो क्या करोगे फिर भाईया इनको डारेक्ट मल्टिपल कर लो तो ये तो मैं आपको कल बताया था अभी आगे बढ़ेंगे तो और चीज़ें होंगी यहां पर देखो अंस वाली किसी भी संख्या से हर वाली कोई भी संख्या अगर डिवाइड हो रही उनमें common factor है तो उनको पहले simplification कर लेंगे फिर गुड़ा करेंगे यह step कल मैंने जाता जो और देके नहीं बताया था आज ये focus में रहेगा जैसे देखो यहां 35 है अब 35 के जो भी factor है वो 12, 7 या 6 किसी में अगर है तो उनको डिवाइड कर लेंगे तो देखो भाई यह 35 के जो factor है वो 5 भी है, 7 भी है, मुख्यता 35 भी है यह 35 के factor है अब उपर आल्रेटी साथ दिख रहा तो यह डिवाइड हो जाएगा जितना भी डिवाइड हो सकता पहले कर लेंगे फिर आगे बढ़ेंगे अब यह और भी हो सकता है, क्या? देखो 12 से हो जाएगा 12 भी हो जाएगा, 12 भी हो जाएगा, बोलो हो जाएगा न, मैंने कहा एक संख्या उपर की होनी चाहिए, दूसरी संख्या नीचे की होनी चाहिए, बाकी वो कहीं भी रहे इससे लोकेशन से नहीं मतलब है, यह नहीं जरूरी को उसके नीचे ही रहे जैसे मैंने आपको एक्जामपल बताया था, अगर तुमको भीयाह करना है साधी तो वो लड़की से करना है, लड़के हो तो, वो लड़का कहीं कभी होना चाहिए, ऐसा तोड़ी का आपके गाउं महले का ही होगा अगर आप लड़की हो तो लड़के पर लागो ती उल्टा होता है तो लेकिन होना चाहिए अपोजिट यही लड़का हो तो लड़की हो अगर आप तो लड़का होना चाहिए तेम नहीं होना चाहिए वह सेम कंडिसन यहां है यह अंस है ना वह हर में होना चाहिए कहीं भी हो अंस में नहीं होना चाहिए, नहीं तो कहों कि 12 से हम 7 या 6 को कड़ दें, 6 कम 6, 6 तुनी 12 ऐसा नहीं, यह तो फिर वही हो गया कि आपकी से हम जंडर में महरेज हो गई, होती भी आजकल वह, लेकिन आप वाध हैं, उसकी बात नहीं करेंगे, समझ गया ना, चलो, तो वह अलग होना चाहिए बस, उससे नीचे वाले में, अब इसमें कोई कॉमन फैक्टर, देखो यह 9 है, यह 6 है, दोनों अपोजिट हैं, एक अंस में, एक हर में, यह भी डिवाइड होगा, 3, 2, 6 और 3 तरीक का 9, अभी कहीं कुछ बचा है क्या, अगर बचा है तो उसको भी काड़ पी आप कुछ नहीं बचा, उपर 1, नीचे 5, इन्टू, उपर 1, नीचे 3, उपर 1, नीचे 2, तब मल्टीपल कर लो, 1 अपान, यह 5, 3 जा, 15, 2 जा, 30, यानि 5, 2, 10, 3, यह हो गया अंसर, खतम यही चीज में इन फोकस करके आज सीखना था, कि आप इनको कैसे डिबाइड करके आगे बढ़ेंगे, है न, किलियर है, कोई डाउट ना किसी को, बढ़िया है तो एक बार सभी कमेंट करते हैं जोरदार, और लाइक, सेयर जरूर करें, जैसे यह सिरीज हम जल्दी-जल्द आगे बढ़ा सकें, न, तो फिर यह रूख जाती है, फिर थोड़ा लंबा टाइम पर आती, यूटूब पर याद रखना, अगर आप लोग ऐसा नहीं करते हैं, यह कि मुझे भी अर्जेक्स करना पड़ता है, गुड मॉनिंग, सभी को गुड मॉनिंग, कमेंट्स आपके वैसे भी हमारे एक कंडिडेट सो के बराबर हैं, सबास ही रहे न, चलो आगे, तो इसमें कैसे करेंगे भीया, इनको भी समझना है, बिल्कुल प्यार से अच्छे से, चलो देखो, अच्छे समझो, आओ, पूरा क्लास को देखना अगर सीखना, बीच में न जाना, बीच मे में हाँ, एक चीज है, आपको टेबल आना चाहिए, अगर टेबल नहीं आता, तो आप इनका समझे ने पाओगे का कहानी है, टेबल ना आना वैसे है, जैसे बिना टार्ज के अंधेरे में जा रहे हैं, आख बंद करके डखे ले, और तुमको अगल बगल कुछ दिखे ने जा क्या है, तो टेबल आना चाहिए, कमेंट करके बताना, जब लाइब सिसन इंड हो जाएगा, बाद में अगर आपको टेबल नहीं आता है, तो टेबल ट्रिकर लिंक दे देंगे, ठीक है, तो ये answer में है 6, ओ स्वारी, 42, अब हर में कोई भी नंबर ऐसा खोज लो, जिनक ये common factor 42 से मैच करते हो, अगर मैच करते हो, उनको डिबाइट कर दो, तो सीधा फीधा दीख रहा है, ये कौन सा, 6, 6 कम 6, 6 सते 42, बोलो कोई दिक्कत ना किसी को, common factor निके मैच करते हैं न, 26, 7, जा 42 होता है, चलो, अब अगर हम देखें, 7 answer में है, हर में 28 है, इनके भी common factor है, इनको भी डिबाइट कर दो, तो 7 वंजा 7, और फेवन 4 जा, 28, बढ़िया, अब कहोगे, एक तालिस का common factor कहां मैच कर रहा है, कर रहा है, दो दो जगा कर रहा है, देखो, एक तालिस, एक तालिस, एक तालिस, पंचे, का बोला, मैंने ये बोला, एक तालिस का 5 में गुड़ कर लो भाईया, 5 एक पांच, 5 योग 20, दूसर पांच हो था, का हो था भाईया, दूसर पांच, तो इस तरीके से हम 41 को डिबाइट करके 1 लिख सकते हैं, और उसको डिबाइट करके 5 लिख सकते हैं, खतम, इसको बोलते हैं, सिंपलिफिकेशन, यानि सरली करण, अभी ये च पामन फैक्टर हो नीचे उपर, तो उनमें यही दिख रहे हैं, दो मुझे लगता है, दो चौकाट, दो एक कम दो, और दो दूर अच्छा है, उपर अगर पहली भिन्न में कुछ बच रहा है, तो 1 बच रहा है, नीचे भी 1 बच रहा है, दूसरे में उपर 5 बच रहा है, तीसरे में 41 बच रहा है, इसमें आपकी वो अंति मिच्छा भी पूरी हो जाएगी, जो मैंने सोचा था, देखो, इनका गुड़ा करेंगे 5 एकम 5, और 5 चौक 20, 205 बटा 2, हाँ, अंति मिच्छा में यह बोल रहा था, कि यह एक अनुचित भिन्न है, इसको एफे नहीं छो करते हैं, नहीं the decimal में बहुत कम ही करते है, इसको हम सही बटाम चेंज करते हैं, जिसे बोलते है, मिस्र फ्रेक्फन, या मिस्रित भिन्न, ठीक है, तो कैसे चेंज करते हैं, बताता हूं, तुमें, देखो, 2-1-2, 0-2 दूना 4, ठीक है, बचेगा किटना, एक होचेगा आपका ये रियल में आंसर आएगा लेकिन आपको यह आया कर इसे यह कहां से आया वो दिखाता हूं कहां से आता है देखो कितना सही कितना गलता हूं समझते हैं 205 बटा दो रियल में इनको का करते हैं इधर भाग करते हैं इसे दवड़ा दवड़ा करते हैं इसे खाना बना लेते हैं इसे लिख लेते हैं और इतना भी गंदा नहीं लिखते हैं चलो पोलियो मार गया उसको लग रहा है टेना मेडा हो गया चलो कोरोना की चक्कर में लोग पोलियों को बुल जा रहे हैं आगे बढ़े तो दो एक कम तो गटाएंग कितना हैगा जीरो अब देखो भाई ये फाइनल हो गए खतम इनको जीरो न लिखो थोड़ा साथ चन लगता है क्योंकि बगल में जीरो उतारना है तो मिसमेच कर देगा अब जीरो उतार लो अब दो का भाग जीरो में एक बार तो जाएगा नहीं जीरो बार जरूर जाएगा इनको घटाया लबाई साब यो खतम उपर से पांच उतार लो तू टू जा फोर इनको सब्ट्रेक करो बनाया बस खतम हो गया एक सो दो क्या है एक पूड फंग क्या है यह भाग फल है यह होल नंबर है ठीक है तो एक सो दो यानि जो भाग फल रहता उसको एफे लिख लेते हैं प्यार फे और यह अंस अंसर क्या है अभी कहने का मतलब यह समझो भाग हम कर रहे थे अभी इनकी जिम्मेदारी है दो की इनको भाग करना क्योंकि यह सेसफ़ बच रहा है जब तक सेसफ़ एक को ना बचे जीरो ना हो जा तब तक जिम्मेदारी होती भाजक की भाग करने की न लेकिन अभी भाग तो कर नहीं रहा है क्योंकि छोटा हो गया उससे तो इसको दिखाते हैं कि अभी आपकी responsibility है यानि ऐसे लिख देते हैं समझाना इसका मतलब ही होता है कभी इसको भाग करना है जैसे अगर एक बटा दो लिखात मतलब क्या है कि हमें एक में दो से भाग करना है अगर चार बटा दो लिखात इसका मतलब क्या है कि हमें चार में दो से भाग करना है यह अपूर संख्या होगी नहीं यहां तो पूर सं तो यह बाते समझ में आ रही सभी को क्लियर ठीक है बढ़िया है तो यह चीजें आप सीख गए होंगे उमीद है गुड़ा और डिवीजन इनका सीख गए इनको आप कर लेंगे होम और आपके लिए अगली क्लास में बताऊंगा क्योंकि क्लासे हमारी यह स्री छोटी चलती है इस लिए बहुत ज़्यादा वक्त है नहीं आप लोग पूरा देखते भी नहीं हो ना ये भी तो मुसीबत है अगर आप पूरा का पूरा वीडियो देखो 100% तो हम इनकी क्लास की जो टाइमिंग है उन्हें दो-दो घंटे कर दें लेकिन आज तो चाहते हो क्यों ऐसे चट कुश्चन नंबर 20 आज का प्रस्ण इसमें तो इनाम भी मिलता है ना जो पीछे देखे होंगे उनको पता है या दिला दिया करो भूल जाए तो आज का प्रस्ण क्या है लेको भारत में शर्बाधिक आलू का उत्पादन कहां होता है बता भाई आलू एक ऐसी सब्जी है जो सब के साथ सेटिंग कर लेती बता ना इसको कमेंड कर तो उसी क्रम में आज पढ़ेंगे भिन्न का भाग करना या division of fraction ठीक है सभी को good morning very very good morning अगले पांच मिनट में सब के नाम बोलूँगो मैं जो जुड़े हैं क्योंकि सुबा सुबा आप बहुत मेहनत करते हैं उठने में है ना बाकी गदाहा लोग तो उठने नहीं करते हैं चलिए तब से पहले भाग में देखते हैं आसान चीज क्या है कि पहली भिन्न को एफे लिख लेते हैं फिर भाग का चिन हटा के गुड़ा लगा देते हैं डूसरी भिन्न का आंसा और हर आपस में बदल देते हैं ऐसे बस खतम सिंप्लिफिकेशन कर लेंगे इनका सरली करण आफे जैसे बताया था पीछे 19 एकम 19 एकम 19 एकम 19 एकम 22 एकम 42 आप देखो दो से दो भी डिबाइड हो जाएगा तो आपका फाइनली अगर कुछ बचेगा तो वो एक बचेगा और कुछ नहीं है इसमें देखो one upon one one upon one फाइनल सिर्फ एक बचेगा बस है न कोई डाउट इसमें नहीं न चलें आगे सौरफ रंजना कभिता अंकीत चलो आओ आगे बढ़ते हैं सबसे पहले पहली भिन को ऐसे लिख लेते हैं बिना किसी चेंजिंग के फिर गुड़ा का चिन लगाते हैं भाग अटा की फिर इसको पलट देते हैं चीक है बट यह 180 नहीं 108 है अब यह डिवाइड हो जाएगा चालिस दूना अफ़ी और चालिस दियां 112 12 है ना या अगर आप ऐसे नहीं कर पा रहे हो तो ऐसे भी कर लो इसे अब एसे खरो आप जीरो जीरो डिवाइड कर दो अब बारा को ऐसे डिवाइड करो 4 तहीं 12 चाल स्टम आठ प्र जान का वही तीन बटा दो तब भी आया है कर लेंगे ना देखो 27 और 108 में कोई रिलेशन है क्या साथ के पाहड़ा में कहीं आठा था लाश्ट में चार बार देखो 4 सत्य 28 हां सिल दो 4 दून 8 दो 10 हाँ एक और दो बचा है इधर एक और दो इधर 3 और 4 बचा है मल्टीपल करेंगे 3 और 2 चोगार्ड दिफिज आंसर हो गया चलो चापो भाई समझ में आख सबको पढ़ाई पे ध्यान देंगे नाम पे नहीं, ओनली काम पे ध्यान आज कही नाम वाला सवाल बताए लाइब क्लास इंड होने के बाद इसका जबाब आप कमेंट करेंगे ठीक है जब लाइब इंड हो जाएगी तो चलिए इनाम वाले सवाल के बारे में बहुत जानते होंगे अगर सुरू से देख रहे हैं तो क्या है वो पांस जार का इनाम मिलता है ना इसे सवालों पे लाश्ट में मिलेगा 142 बटा 120 भाग अटा के गुड़ा लगाओ गए यह भिन पलट जाएगी अंस का हर हरका अंस बन जाएगा इसका फाइनल आंसर क्या आएगा एक बार बता दो सभी चलो जो यह डिवाइड हो जाएगे आपस में 60 एकम 60 30 दूना 120 इन में भी कोई रिलेशन है 71 एकम 71 71 दूना 142 होता है दो से दो भी डिवाइड हो जाएगा फाइनल में वन अपान वन इंटू अपान वन बचेगा सिर्फ एक बचेगा बस शोफिया समझ में आ रहा है वो पाल बाबू आ रहा है सबको आ रहा है एक बार यस बोलके है और सेशन को लाइक करें फटा फट देर ना करें रिस्पांजबिल्टी समझें आई आगे बढ़ते हैं सबसे पहले फास्ट फ्रेक्शन लिखेंगे ठिक है भाग अटा के गुड़ा लगाएंगे इसको चेंज करके क्या करेंगे अंस का हर हर का अंस कर देंगे डिवाइड कर लो भाईया इनको 32 एकम 32 और 32 छक्का ख़दूना बाराच शतरी कठार है को नई 32 छक्का 101 बे होता है आप कहोगे हमें नहीं आता है 32 को काट के 6 कैफे लिख दिया बताता हूं देखो एक्चूल में मैंने ये किया था HCF पहले सिखा चुका हूँ ना आपको इन दोनों का HCF ले लोगे दोनों का HCF आएगा 32 तो 32 से भाग करोगे देख आएगा इसको करोगे 6 आएगा ठीक है यह दूफरा तरीका ये है बच्चा कि आप इनको F लिखो आप इनको दो-दो से भाग करो अगर हम दो से भाग करें 32 को तो 16 आएगा जानते हो 16 आएगा तो 2 से भाग करें 16 आएगा वैसे 2 से इसको भाग करोगे 192 को 192 आएगा ठीक है फिर से 16 को 2 से भाग करो 8 आएगा फिर से इसको 2 से भाग करो 48 आएगा फिर इनको देखो 4 से भी काट सकते हैं 4 दूना 8 12 आया फिर इनको 2 से डिवाइड कर सकते हो देखो final में एक और 6 आया लेकिन इतना उजाई करने अच्छा है एक बार में आ गया तो ठीक है ना बताओ ये तो एक बार में आया था ना अब ये इतना बार में आया अभी और बढ़ जाता छोटा किया होता तो तो यही होता है तरीका अगर आप सीखोगे तो बहुत बढ़िया है ठीक है भया तो 10 मिनट की क्लास में एक टॉपिक हम कम्पलिट करते हर दिन पोसिस यही है तीन से अधिक पदवाली भाग हैं तो कोई घबराने की बात नहीं है पहला भिन को एफे लिख लेंगे गुड़ा लगा देंगे इनको पलट देंगे जैसे अब तक करते आए हैं इसमें भी गुड़ा लगा के इनको पलट देंगे डिवाइड कर देंगे 17 एकम 17 फत्रत दें 15 ठीक है 16 एकम 16 16 चोक 16 तीन तालिस होता भाईया तिन चांग ठारा तिन एकम तिन एक चार और कुछ डिवाइड है नहीं नहीं तीन से तीन भी हो जाएगा पहले वाले में वान अपान वन बच रहा है दूसरे वाले में भी वन अपान वन इसमें 5 बच दो तो आपका आंसर आएगा 5 बच दो बोलो आसान है ना एक बार बता दो सभी आसान है समझ में आया आया ना ठीक है बहुत अच्छा बेरी गुड बेरी गुड चलो बच्चा उठी गया और सुबह बहुत बड़ी बात है नहीं देखो गदा जीसे घोड़ा बेंच के सो रहे हैं कहां उठते हैं अभी जगा कि आया मैं दो लोग को फिर जाके लेट गए हमने कहां मर जाओ तुम क्या कहूं और पैंतीस बटा सोला इंटू आफी बटा फत्तर पलट देते हैं भी न को ठीक है फिर ये गुड़ा हो जाएगा भाग की जगा ये भी पलट जाएगा ये सोला है आप देखो कुछ डिवाइड है नीचे उपर में नहीं है वन अपान वन इंटू फाइव अपान टू इंटू इंटू सेबन अपान फोर कोई भी कॉमन फैक्टर नीचे उपर में नहीं है तो पैंतीस बटा आठ इनको चाहे तो सही बटा में बदल लो तो आठ चोग बद तिस चार बार जाएगा तीन सेशपल बचेगा और आठ ये हो जाएगा सही बटा में ठीक है नो डाउट किसी को कोई दिक्कत नहीं चापो कासिफा काजल जी गुड मॉनिंग इसको कर लोगे सबही लोग पका कर लोगे कर लोगे तो ये रहेगा हो मॉर्क ठीक है ये करना आप लोग चलें मस्त है सब चलिए तो जैसा कि आपको पता है कि मैट्स का दर्द मैट्स का दुख क्या होता है आप ही ही से पूँचे है न आईए आईए आज का टोपिक होगा एक नया टोपिक फ्रेक्शन इंटू डेसिमल इंटू फ्रेक्शन इसमें रिवर्स एक्षन होगा इससे इसमें जायागा इससे इसमें जायागा देखो कैसे भिन को दसमलो दसमलो को भिन में बदलना आईए पिछली क्लास में भिन वाला चैप्टर आपने कम्पलीट कर लिया था है ना भया कोई डाउट परेशानी के ओको दुख दर्दना ना चले आओ चलो कि सबसे पहले क्या करते हैं सिंपल सा भाग करते हैं घर को पहाड़ा सभी जानते हो नहीं जानते हो तो कलास के लाशन में कमेंड करना मैं बता दूँगा ठीक है तो दो का पहाड़ा पढ़ेंगे कि 5 हो जाए या 5 के आस पास आजाए तो आपको पता है कि 2,3,6 यह 5 से जादा हो जाएगा, 2 दुना, 4 पांच से कम हो जाएगा, ज़्या जादा न जाए, उससे कम हो जाए, चलता है, अगर आप एक रोटी कम खाओगे, चलेगा, लेकिन 3 रोटी जादा खा लोगे, तो नहीं चलेगा, गरबढा जाएगा सब, तो जादा न होने पाए, गटाएंगे क्या आएगा फोर काए को आएगा रहे भीया काए को दिमाग कदही बनाया सुबह सुबह वन वन आया अदे को समझे ना मेरी बात को समझने की कोसिस करना मैं कमेंट से अब का पढ़ूँगा कलास के लाइस्ट में जिनको सीखना है उनका जो सिर्फ नाम वहां बोलने के लिए चुप चाप भाग जाएं मैं बोल रहा हूं ठीक है जो दिल से सीखना चाहते हैं उनका दिल से स्वागत है दिल से दिल तक चलो अब क्या है वन में तो टू का भाग जाएगा नहीं नहीं जाएगा ना तो हम बढ़ाते हैं एक दसमलो नाम की परजाती इसको और फिर यहाँ उतार लेते हैं एक जीरो दसमलो बढ़ाने का मतलब ही हुआ की जीरो उतरेगा अगर आपने दस्थाम्लों बढ़ाया मतलब जीरो उतारना पड़ेगा ही पड़ेगा उत्रा ही जीरो ठीक है जैसे आपने वो कमेडी देखा होगा जब से मांग भरो तब से मांग पूरी करो और मांग भरते बरते अपनी मांग खतम हो जाती है किसी को बुरा ना लगे जेस्ट हर जोक चलो अब दो का पाड़ा पढ़ेंगे तो पांच बार जाएगा दो पंचे दस घटाएंगे कितना आएगा जीरो देखो यह हो गया खतम यह नहीं हम कह सकते हैं इना से हमें जो मिला है जो हाफिल हुआ है वो क्या है दो बटा पांच यह बटा पांच नहीं था यह पांच बटा दो था इक्वल डो 2.5 कि अगर मैं सीधा सीधा कहूं तो पांच का अधा क्या होता आधाई दो सभा करने का मतलब ही होता आधा करना ठीक है फांच का एक पट Rebel निकला एंड इसको कितने लोग कर लेंगे सैं इमानधारी से बता कितने लोग कर लेंगे इसको से बहुत अच्छी बात रख सूबह इतनी एबन का टेबल पढ़ो कि 25 से ज्यादा नहों उससे कम रहे चलेगा साथ दूना चौदा आपको पता है सात्री के कैस साथ चुका 28 28 25 से ज्यादा हो जा रहा है इसका मतलब चार बार न जाएगा सिर्फ तीन बार जाएगा तो सात्री के कैस घटाएंगे कितना आएगा बढ़ाएंगे चार आएगा अब देखो यहाँ पर समझना अब हम उपर दस हमलों बढ़ाएंगे और यहाँ पर उतारेंगे का जीरो साथ का पहड़ा पढ़ो भहिया कि 40 के आसपास आजाए सभी को पढ़ा है पढ़ा नहीं मतलब पता है कि 7 अंजा 7 7 7 2 जा 14 7 3 जा 21 एंड 7 4 जा 28 जा 35 और 7 6 जा 42 होता है 42 जा ग्रेटर देन 40 तो 6 टाइम तो जाएगा नहीं तो आप 5 टाइम ले जाओगे या नहीं 5 बार जाएगा तो 7 पचे 35 गटाओगे आएगा इसमें से पांच सब्ट्रेक करते हैं एक बार दसंबलो बढ़ा दिया तो आप बार बार जीरो उतारोगे समझे लो जैसे मैंने सुरू में एक्जामपल दिया था एक बार आपने मांग भर दिया तो आप बार बार जिंदगी पर मांग पूरी करोगे अपर उतार लो तास सब्टा 49 घटाओगे तो कितना आएगा एक अब कितनी बार जाएगा अब दसंबलो उतार लोगे फिर से कि इसमें 10 में इसका भाग एक हाँ जाएगा तक गटाएंगे तीन आएगा फिर फिर जीरो उतारोगे देखो इनको पूरा में छोटा करूंगा क्योंकि जगा नहीं आ रही है अर्जस्ट नहीं हो रहा है चले अब साथ चोग अठाइस यहां पर लिखने का भी जगा नहीं बन रही मेरे पास रुकना दिख रहा है यहां पर ठीक है दिख रहा है बहुत अच्छी बात है इनको थोड़ा सा आफ्रेशन करता हूं यह लो साथ चोग अठाइस फिर यहां लिख लो भी आठाइस घटाओ के कितना आएगा दो बड़ा जीब सा कंडिशन बना रहा रही है फिर से जीरो उतारेंगी साथ दूना चवुदा अपिर गटाने पाया च्छे जीरो उतारा चाथ अठेश छपपन कहेंगे पागल कर देगा रही है दादा नहीं मिल गया तो लुफण मिल गया पताए का मिल गया फिर से फोर आ गया ना नीचे फिर से फोर आ गया अब यार मैं बहुत आसान-सान कोश्य बताने अला था तो यह भाग आप इग्नोर कर सकते हो फिलाल अभी आपके लेबल का नहीं आगे में बताऊंगा इस तरीके का कि इसमें नीचे फोर आ गया फिर फिर फोर जीरो फोर्टी आ जाएगा यहां पर आप देखो सिकंड टाइम में फाइब बार भाग गया था ना कि वह था इसका मतलब यह इतने लेटर आप बार बार रिपीट होंगे इतने इन पर बार लग जाएगा ठीक है क्योंकि अब फिर फिर यह साथ पच्छे प्रतिश जाएगा फिरो ही सबाएगा यह अभी के लिए फिलाल नहीं था इसको छोड़ जाने तो चल अब भाग ऐसा लिख दिया था मैंने तो कर दिया यह नहों कि यहां लिखे थे लगाये नहीं अब जलें आगे बढ़ें अब बढ़ियां कोई डाउट ना किसी को यह है आपका भाग मस्त वाला अच्छा वाला सुन्दर वाला चलें इस पर आगे बढ़ें चलो देखो बच्चा चार का भाग छे बार जाएगा चार शंग चोबिस घटाओग एक आएगा उपर दसमलो बढ़ाओगे जीरो उतारोगे है ना एक बार दसमलो बढ़ा लोग तो चार दुना आठ गटाओगे कितना आएगा दो अब फिर फिर आप जीरो उतारोगे फोर फाइब जा ट्वन्टी तो आपका यह हो गया डन खतम समझ में आया फट से चापो में हट गया हूं चलो सौरब समझ में आ रहा है रानी अदित्त चौहान आया समझ में चैविक्रांता राकेश बिनोद सबको आ रहा है समझ में देखो बहुत से बच्चे जुड़े हुए सबका नाम पॉसिबल नहीं है बढ़ा जो बच्चे अंसर देते हैं फटा फट उनका पॉसिबल हो जाता है तो चलो बच्चा पार्टी आगे बढ़ता हूं फटा फट आठ का भाग इसमें कितनी बर जाएगा देखो दस में ले जाएगे पूरा पूरा सौ में न ले जाएगे तो आठ एक कम आठ गटाओगे दो आएगा उप और आठ पंचे चालीस तो दिफिज आंसर यानि यू कैन से इतना बराबर 12.5 इसे आप चार फे डिवाइड करके पचीस बटा दो भी लिख सकते हो पचीस बटा दो कमान भी इतना आएगा समझ मैं आया चुकि मैंने आपको कहा था कि ये सीरीज 10 मिनट की होगी तो इसको म यहीं पेंड करूंगा या आपके लिए होमवार का जो दिख रहा है फटा फटा इसको नोट करें उसके पहले आज का यक्ष प्रस्ण उसको देख ले यक्ष प्रस्ण जो है जिसका इनाम मिलता सर्प्राइच बताओ फिशले क्लास में साथ यहाओ बहुड को सामलो में चेंज करना आपने सीख लिया था आज आपके लिए दो सकता है कि अगली क्लास में करेंगे डासा हमलो को भिंद में बदलना ये चीज़ कल आपने सीखा था पिछ्ली कलास में है तो जेख न से से दशम्लों गये था हमलोग आज से भिंद में जाएंगगे आओ, दो अंक पर दसंबलो है ना, यहीं से सुरू करेंगे, छोड़ी है, इसके और पीछे चलें, थोड़ा और पीछे हो जाएं, रुको, एक अंक और पीछे, चलो, मानलो की लिखा है 0.5, इसको हमें भिर्ने में बदलना है, यहां पर देखना, प्यारे बच्चा, एक अंक पर दसंबलो है, इधर दाहिनी तरफ से किना जाता है, एक अंक फिर दसंबलो, अगर एक अंक पर दसंबलो है, तो ऐसी दसा में हम इसे वन लिखने के बाद, एक 0 लगा के गुड़ा करेंगे, मान पर कोई फरक ना पड़े, इसलिए उतने से ही भाग भी करेंगे, अगर द दो अंक पर दसंबलो होता, तो एक के बाद 2-0 लगा के गुड़ा करतें, तीन अंक पर दसंबलो होता, तो यहां पर एक के बाद 3-0 लगा के गुड़ा करतें, अभी सब बताऊंगा, दस का 5 में गुड़ा करोगे 50, दसंबलो एक अंक पर था, इसलिए यहां एक अंक पर लगा दिया नीचे दस है तो दस ठीक है कि दसमलों के बाद जीरो का कोई मतलब नहीं होता है तो इसे हम पांच बटा तफ लिख सकते हैं इसे हम फिर से भाग करेंगे फिर होई आ जाएगा तो यह था दसमलों से भिन्ने में बदलना ठीक है बढ़िया मस चल रहा है सब इंदास नंबर एक ठीक है कमेंट सभी के आ रहे हैं मैं देखूंगा बस आधा मिनट तफली करेंगे ठीक है आगला सवाल जैसे 0.32 इसको बदलो भई जल्दी से फट से यादा मिनट में खलन नहीं करना जो आएगा भिन्ने में वैसे छोड़ देना है सर्वन सिंग, पंकाज, मोहिद, सबनाम, लौकोस, निदान, इनका नाम आईए, गितिका, आर्यान सिंग, अनुस्का सर्माज, सभी के कमेंट्स आ रहे हैं क्या हुआ आज में कुछ सोर को लेक्या नहीं, नो, चलो तो पहला लिखेंगे कुश्चन, ओ स्वारी, जो भी नंबर है दो अंक पर दसंबलो है, मैंने आपको बताया था कि वन के बाद दो जीरो लगा के गुड़ा करेंगे मान पर फरक ना पड़े, इसलिए भाग भी कर देंगे पत्तीस का सो में गुड़ा करेंगे तो बत्तीस सो हो जाएगा दसंबलो दो अंक पर था तो पीछे से एक दो गिनके दो अंक पर दसंबलो लगा देंगे दसंबलो के बाद जीरो के कोई मतलब नहीं होते हैं इसलिए जीरो हटा देंगे, तो यह आंसर हो जाएगा बोला ऐसे ही देख लो 0.435 इसका फाइनल आंसर क्या होगा कि 435 तीन अंक पर दसंबलो है नीचे 3 0 बढ़ा देंगे यह आंसर आजाएगा इसको फाइनल करना है तीन चार अंक पर दसंबलो था नीचे 4 0 बढ़ा खतम करो यह था आपका साटकर ठीक है ऐसे सब में करेंगे जितने भी कुश्चन है तरीका मैंने पीछे आपको बता दिया फाइनल में आप इसको भी ऐसे लिख सकते हो ऐसे बस खतम ठीक है इसको भी आप ऐसे लिख सकते हो दसंबलो हटा करके और एक अंक पर दसंबलो एफली एक जीरो पड़िया मजा आ रही सभी को कि नहीं एक बार सभी अपना नाम जरूर कमेंट करेंगे मस्त बिंदास जबरजास चलो एक उसको भी हल कर देता हूं सिस्टम से दो अंक पर दसंबलो है बच्चा तो क्या करोगे पहले पूरा नमबा लिख लो टू डिजिट पर डेस्मेल है इसलिए वन के बाद टू जीरो लगा के गुड़ा करेंगे मान पर फरक ना पड़े इसलिए उसी संख्या से भाग भी करेंगे इसमें सो से गुड़ा करेंगे दो जीरो बढ़ेगा दो अंक पर दसंबलो था तेहां दसंबलो लग जाएगा नीचे सो तो सो फाइनल में पांच सो बत्तिस बटा सो दीफिजान सर है ना मस्त है चलो बहुत बढ़ियां यह क्या था बच्चा यह था आपका दसंबलों से भिन में चेंज करना और Trajan siitä आपको लोगे सब को इन्हें हम हल नहीं करेंगे कि स्थाहल को बेंगे की किरफ यहीं सीखेंगे हैं संग रॉल करना हम आपको श्रली करन में बताएंगे ने तो बीच में सब डबल डोल हो जाएगा मिक्स हो जाएगा बड़ा जाएगा नहीं स्मचप में यहां दस हमलो हटाएंगे दो अंग पर दस हमलो था दो 0 बढ़ेगा यहां पर दो अंग पर दस हमलो है तो नीचे 2 0 बढ़ेगा यह दोनों सार्ट कर दिया मैंने तरीका अफ नहीं बताया क्लियर? EFG इसको खुद से कर लोगे सभी कर लोगे चलो एक बार मैं वहां चाके कमेंट देख लेता हूँ आपके चलो भाई बहुत अच्छा अन्जू प्रिया अन्नू सौरा व्रंजना मोहीद नीलम बर्मा सोनम सिंग साइलेंट बॉय यह नाम इनका चलो जाग गयो बड़ा जल दी यार आप लोग अगला इसमें पॉइंट होगा बच्चा दसमलो का जोडना दसमलो का जोडना के बाद और आगे चीजें होंगी पहले दसमलो का जोडना ठीक है इसमें एक बड़ा डंजरस मैं क्या रख सकता हूं स्टार्टिंग में एक और टाइब का 0.000 प्लस 9 यह इतने परकार के प्रस्ण करेंगे देख लो कितना परकार है साथ आठ परकार है नहीं आठ परकार के कोशन करेंगे जोडेंगे पहला परकार यह है कि जब एक साधरन सी संख्या में एक अंक की दसंबल संख्या जोड़ें उसके पहले आज का इनाम वाला सवाल जिस पर मिलेंगे आपको 5000 रुपए का इनाम इस सीरीच के सारे सवाल देने दर बताईए भारत की सबसे बड़ी नदी का नाम गंगा यमुना प्रहंपुत्र या फि एक बाद लाइब में कमेंट करते हैं अच्छी बात है बाद में भी एक बार कमेंट करेंगे ठीक है बच्चा आईए फिर उस तरीके के सवाल पर आगे बढ़ते हैं एक साधारन सी संख्या है जिसमें एक अंक की कोई दसंबलो आली संख्या जोड़नी है कि कहते हैं ना गदाहा के साथ है गदाहा बनना पड़ता है जो लोग गाव दिहाथ से संबंद रखते हैं उनके बहुत अच्छे से पता है कि अगर 12 चराने जारे तो तुमको 12 बनना पड़ता है कि मेरी बात समझ रहे हो जाया मेल हो फीमेल हो कुछ भी हो लेकिन आपको भाइस बनना पड़ता इसका मतलब यह है कि अगर वो कीचर में बैठेगी गड़्डे में बैठेगी उसमें निकल लेगी और दो चार हैं अगर उनको आप आगे बीचे लगे हो जितना कीचा उनके ल हम लगा लेंगे ऐसे दिखावे के लिए फिर इनको जोड़ेंगे ऐसे अब यह भी दसमलों में हो गए हां किसी भी नंबर में कोई भी नंबर लिखा है उसमें लाश्ट में दसमलों लगाके हम ऐसे कितना भी जीरो बढ़ा सकते हैं मान पर कोई फरक नहीं पड़ता आपने बैंक में देखा होगा अगर किसी की अकाउंट में 4200 रुपय है तो बैंक वाले ऐसे दसमलों लगाके ऐसे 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 लगाए रहते हैं इसका मतलब यह नहीं को उसके अकाउंट में 42 लाक रुपया है यह 42 लाक नहीं only 42 है ठीक है यह बड़ी बाते हैं जो आप पिर दसुर्विंड लगाोगे, इदर राइड साइड में देखो इसके दसुर्विंड के दो है, इदर लेप्ट साइड में जीरो है, लस्कचिन लगाओ, तो दसुर्विंड तीन कर थीन, खतम बात, है ना, इस पर विस्तार फे चर्च आगली क्लास में करेंगे, क्योंकि य आपको 100 वीडियो मिलेंगे, अगर आप सारा फॉलो करोगे, बढ़ेंगे, रुकना थोड़ा सा, ठीक है, आगे हो चलो, बढ़िया है, मस्त, तो साथियों, आपका पॉइंट चल रहा था, आपका डेसिमल, है न, जिसे बोलते हैं, दसमलो, एक बार कमेंट कर दें सभी कि मेरी आवाज, आज सब बढ़िया, एक दाब मस्त, बिंदास है, जबर जस्त, तो जिनको गड़ित सीखना है, ये कलास सिर्फ उनके लिए है, याद रखें, बाकी लोग की यहां कोई ज़रूरत नहीं है, तो बहुत छोटी-छोटी संख्याओं को हम जोडेंगे, जैसे ऐसे, है न, तीनेंग कर लो, अच्छा है, इसमें दसमलो नहीं है, इसमें है, दसमलो के रूप में चेंज कर देंगे, कैसे, कि पूरा-पूरा लिखके, लाष्ट में ऐसे, तो समलो के जश्ट नीचे दसमलो लगाते हैं, इसके राइट साइड में आप देखो 3 और 2 है, तो 3 और 2, लेट साइड में 1 है, तो 1, ये होता इनको जोडने का तरीका सही वाल कितने लोग को पता था? बढ़ियां मस चल राइक दम, अच्छा, चलो, दो में 0 तो 2, तीन में 0 तो 3, दसमलो के नीचे दसमलो, पांच एक छे, ये हो क्या खतम? है ना बहुत ही सिंपल सा? चलो, बहुत ही छोड़ी छोड़ी बातें यहाँ पर करेंगे हम लोग, बड़ी बड़ी बातें दो बहुत लोग करते हैं अगला है जैसे, यहाँ पर डेसिमल लगा दिया, और ये, ये, रुख जा भईया, माल लो इतना है दसंबलो यहाँ पर बीच में लगा है, सायद आपको कुछ कम समझ में आ रहा है, ये देखो है ना, दिखा? इनको कैसे जोड़ेंगे? सबसे पहले फर्स्ट नंबर को लिखते हैं, देसिमल के जश्ट नीचे डेसिमल लगाते हैं इसमें राइट साइड में देखो दसंबलो के 5 है तो 5 लिख दिया, लेट साइड में देखो तो 4 फिर 1, ये 4 और इसके नीचे कुछ नहीं देख जोड़ देंगे, इसके 4 के उपर कुछ नहीं है तो 0 लगा देंगे इसके 4 के नीचे कुछ नहीं तो 0 लगा लो, अच्छा लगेगा, बराबर दिखेगा 4 हो जाएगा, 5 तो 7 दसंबलो के नीचे दसंबलो, और ये 4, 3, 7 और ये 1 ये गड़ित आप लोग को देख के लग रहा होगा कि किस कलास का है न, लग रहा होगा कच्छा 2-3 वालों का है गलत समझ रहे हो आप, ये बच्चे नहीं, बच्चे वालों के लिए है ऐसे लोग जो टेट, सीट, सूपर टेट के कंडिडेट हैं, बीएट, बीटी सी के कंडिडेट हैं, जिनका मैद से बैग्राउंड नहीं रहा है मैद की वज़ा से उनका सारा, टी एलेट तो पार हो गया, लेकिन उनका लाश्ट, फाइनल समस्टर में बैक लगा है, सिर्फ गड़ित की वज़ा से ऐसे लोगों का दुख और दर्द, कोई समझता नहीं है उमर के ऐसे पढ़ाव पे हैं कि आफलाइन जाके भी नहीं पढ़ सकते हैं, सब क्या करें उनको हम जीरो सिखाते हैं, यही मेरी पहचान, आगे बढ़ें, चलिए बढ़ियां मस्ट, चल भईया, तो तसमलों का जोड़ना लगभग आप लोग करी ले जाएंगे इसमें कई तरीके की चीजें होती हैं, जैसे, एक और देखो, मान लिजिए कि इसमें हमें दो जोड़ना है, कैसे होगा, पता है? आओ देखो, इसमें दसमलों लगा है ठीक है, इसमें तो नहीं लगा है, तो भईया का करेंगे, पता है तुम्हें? जब से पहले दिया गया, पहले फर्स्ट नमबर एसे लिख लेंगे, आप जिसके नीचे दसमलों नहीं लगा है, इसको हम ऐसा लिख सकता हूँ, ऐसा, कितना बार भी आप जीरो बढ़ा सकते हो, क्योंकि यहां हमें दसमलों के बाद तीन जीरो का काम है, क्योंकि तीन अंक है, तो दसमलों के नीचे दसमलों, इसके लेट साइड में दो, इधर साइड में सब जीरो जीरो बढ़ा लो जितने जरूरत है बस, जोड़ लो, जोड़ लो फटा फट, हो गया खतम, यानि दो में तीन रूपया, ओ स्वरी, दो में लगभग 38 पैसा जोड़ना था, 35 पैस पढ़िया, विकास समझ में आ रहा है, ठीक है, चल भई, आगे, नेक्स्ट, तो ये क्या था, दसमलों का जोड़ना, मेन, गुड़ा वाले में काफी चीज़ें सीखना होता है, चलिए थोड़ा-थोड़ा इस्टेप बाइस्टेप सब कुछ आगे बढ़ते हैं, कोई कांटेंट अगर इसका पहले से पीपीटी बना होता है, तो थोड़ा जल्दी हो जाता है, जैसे हाँ बनाना पड़ता है, जैसे माल लो 49, 5.7, इसमें जोड़ना है 31, 31.37, कैसे जोड़ेंगे, सबसे पहले दिया गया नंबर लिखेंगे, 48.57, इनको एक है जैसे लिखो तो ज्यादा अच्छा लगता है, नहीं तो अलग-अलग तरीके सोजा रहा, नहीं सही है, यह 31 है, तो 31 को हम लिख सकते हैं, क्या पता आपको, ऐसे 31.000, तो यह 31, दसमलोग नीचे दसमलोग, इधर साइड में देखो, सब 00 है तो, 0, क्योंकि इसके आगे कुछ था ही नहीं, दसमलोग के बाद, तो उसब 0 ही रहेगा, अब यह 1.37, तो दसमलोग नीचे दसमलोग, इसके लेफ्ट साइड में 1, राइट साइड में 3 और 7, ठीक है, इधर देखिए, जिसके नीचे कुछ नहीं, 0 बढ़ा देंगे बराबर, तब बराबर लग रहे है, 7 में 7 जुड़ जायागा, 14, 5, 3, 8, 1, 9, decimal की नीचे decimal, 8 to 10, 8, 14, 7, 8, तो यह हो गया, final answer, कोई डाउट ना, किसी को बढ़िया मस्ट, क्या हुआ, आवाज नहीं आ रही है, क्या है, कोई और इसु है, बता भाईया, कुछ दिक्कत नहीं ना, सब बढ़ियां चल रहा हैं, एकदा मस्ट, कि नहीं, कि रन दूबे समझ में आ रहा है, आदित्य मौर्या, अंजली कुपता, सब को आ रहा है, जैसे ये जोड़ना था, वैसे घटाना भी होता है, सेम चीज़ें वैसे होती है, दसमलों का घटाना, जैसे पहला है, मान लिजिए कि हमें 485 से सब्ट्रेक करना है, 3 दसमलों, 3 नो, ठीक है, समझो आगे बढ़ो भईया, समझते रहो बिर्कुल प्यार से, ठीक है, सबी साथी फटा-फट सेशन को लाइक सेर करो, लाइक सेर करो, मज़ा नहीं आ रही है ऐसे, अब पहले वाला जो नंबर है, उसको ऐसे लिख लेंगे, और फिर, देखो यहाँ पर दसमलों इसमें नहीं था, तो हम दसमलों किसी भी संख्या के आगे लगा के उसके आगे अपने जरुरत के अनुसार जीरो बढ़ा सकते हैं, है ना, देखो कैसे, क्यों हो गया, अब दसमलों कि जश्ट नीचे दसमलों, तीन, नौ, इधर देखो तीन, इनको घट आना है, तो दस में से नौ गया एक, इसमें से उधार गया था, नौ, नौ में से तीन गया छे, ठीक है, यहां से यह एक उधार दिया था, इधर साइड में, यह 4, 4 में से 3 गया 1, डेसिमल के नीचे डेसिमल, यह आपका 8 और 4 वैसे, इस तरीकिये का आपका अंसर आया, तूरत समझ में आ रहा है, हाँ, कमेंट सब का दिख रहा है, बस only study पे ध्यान दो, सब मस्थ है, चलो, बढ़ियां मस्थ कलास चलेगी, यह कलास आज बड़ी चलेगी, चले, चलो, ठीक है, तो सब बढ़ियां है, बिंदाज, जबरजस्थ, आओ भाया, चलो, आगे बढ़ो, ठीक है, सवाल कैसा था, उपर दस हमलो ना लगा हो, माल लो कि मैंने एफ ए लिख दिया, माइनस, इसमें माल लो हमें 133 सब ट्रेक करना हो बास only, कैसे करेंगे, बताओ, आओ देखें, सबसे पहले दिया गया नंबर अफे लिखते हैं, फिर इसमें कोई point तो लगा नहीं है, तो हम एक काम कर फकते हैं, आपको पता है, इनको हम अफे लिख सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है, कितना बार भी हैं, जीरो लगा सकते हैं, दसमलो लगा के, यानि हमें जो यह नंबर लिखे गए हैं, इनको इधर है लिखना दसमलो के, ऐसे, चाहे आप दसमलो लगाओ या ना लगाओ, लेकिन दसमलो लगा के 0 बढ़ा लेते हैं, संतुष्टी हो जाती है यह नहीं बराबर दिखता है फार्मेट में ठीक है अब यह पांच कि दसामलों कि नीचे दसामलों कि इसमें देखो बारा बारा मैंसे तिन गया नौ कि यह बचाग होगा आठ क्योंकि उधार दिया इसको आप एक घटा ना जानते हो ना उधार उधार वाला आठ मैंसे तिन गया पांच कि ठीक है भाईया एक मैंसे गया जीरो खतम 16.5 कि कि किसी को कोई डाउट कोई दिक्कत तो मुझे बता दो नहीं ना कि इनका नाम है जिगर जिगर क्या कह रहे हैं कि आपकी जीरो से मैथ वाली प्लेलिस्ट से पढ़ लूँ तो सही रहेगा ना सिर्फ इंगलिस जीएस तो बहुत अच्छी है पर मैथ वीख है जी बिलकुल ऐसे रोगी जिनको मैस की बड़ी बिमारी है उनका यहाँ संपू और आप सभी छे लाग से अधिक चात्रों का विश्वास हैं कि हम आपको सिखा पाते हैं और बिलकुल जीरो से सिखाते हैं लोगों के ताने लोगों की बुरी-बुरी बाते सुन करके क्योंकि कोई नहीं चाहता कि हम बिलकुल जीरो से सिखाएं क्योंकि इसमें फाइदा क कम होता है कमाई कम होती है नाम कम होता है फेम कम होता है न लेकिन उनका दर्द किनका जिनकी उमर हो चुकी है 35 साल अगरित में कुछ नहीं आता है उसे कोई नहीं समझता है इसलिए चलता है ठीक है चलो आओ आगे बढ़ते तो ये कई तरीके के होते हैं घटाने वाले जैसे 29.3972 अब अगर इसमें से घटाना है 0.0037 आई ये लिख लेते हैं पहला वाला नंबर 9,7,2 माइनस करेंगे पॉइंट के नीचे पॉइंट इसके राइट साइड में देखो 0,0,3,7 है लेट साइड में देखो ओनली 0 है घटा लेंगे 12 में से 7 गया 5 इसमें से एक उधार गया था ये बचा है 6, 6 में से 3 गया 3 9 में से 0 गया 9 3 में से 0 गया 3 दसमलो के नीचे दसमलो 9 में से 0 गया 9 2 का 2 बस ऐसे करते हैं बहुत ही छोटी छोटी बाते हैं कोई इसमें बहुत बढ़ा तो है नहीं है ना बढ़िया तो कितने लोग ऐसे हैं जिनको गड़िद से डर लगता है कितने लोग ऐसे हैं जिनको मैज का बड़ा दुख है आत उठाओ जल्दी बताओ कमेंट करके कितने लोग करतो काई यहां आपके सकल देखाया है हम सब का तकलीफ है तबदवाए है मैज दूनने दूनने गुड़ा यानि मल्टीपल आफ डेसिमल दसामलो का गुड़ा ठीक है क्या बच्चा दसामलो का गुड़ा दसमलो यह में का होता है देखो जैसे मानलो साथ का गुड़ा करना है दो दसामलो तीन में तो आप पहले इनका गुड़ा ऐसे करोगे मानोगे कि दसामलो नहीं लगा है तो साथ रिक्यकाई सांसी लाया दो साथ दुना चौदा दो सोला कितना आ गया 161 तो 161 हम ऐसे लिख देते हैं अब एक अंक पर पॉइंट था तो पीछे से एक अंक पर पॉइंट ऐसे चिपका देते हैं यह हो गया आंसर बात खाता हम कुछ नहीं हो ठीक है बढ़िया मस चल रहा है सब चलो भई अब वाला देखो 9 इंटू 1.72 इनको कैसे करेंगे 1.7 माल लो आप टो अटा दो माल लीजिए कि अगर हमें 17 कर नौ में गुड़ा करना हो हमें पता है कि 17 दहमा 170 होता है 17 नमईय एक सो तिरपन होता है होता है तिरपन साथ साथ जा साथ जा सतर ना तो यह एक सो तिरपन होगा अब यह फाइनल में हो जाएगा 153 बट इसमें decimal वन डिजिट पर था तो पीछे से वन डिजिट डिजिट हो जाएगा खतम लेकिन यह यहीं पर खतम तो नहीं हो रहा है अभी इसमें बहुत कुछ है उसको भी देखते चलो जैसे 0.3 इंटू 0.1 रुकज़विया 002 बहुत आसान है ना अच्छे अच्छे गड़ बढ़ा जाते हैं इसी में लेकिन यहीं है दसमलों का कंसेप्ट इसमें सिंपल सा हमें सिर्फ और सिर्फ गिंती देखनी है जालवाल नहीं देखना है इसमें इतना जंगल है जो न मतलब यहनि जो दसमलों लगा है 0-0 है इन सबको छोड़ देना सिर्फ गिंती देखना तुम्हें साफ साफ इक दम यह तो और तीन तो 2-3 यह कितना होगा 6 बस यही अंसर और कुछ नहीं करना है यहाँ पर 1-2-3 यहाँ 3-1 चार अंख पर दसंबलो है तो यहसे 4 अंख पर दसंबलो लगाना है तो 3-0 बढ़ाना है यहाँ पर दसंबलो बस हो गया उरू में 1-0 बढ़ा लेते हैं वैसे इमान्तारी से बता ना जूट मत बोलना है आपके किसी का भी आहनी करवा रहे हैं जूट बोलने कोई फाइदा नहीं है और कितने लोग ऐसे हैं तो जो 30 प्लस हो चुके हैं मुझे पूरा उमीद है हमारी कलास में 50 परसेंट होंगे जो 25 प्लस हैं और कम से कम 30 परसेंट हैं जो 30 प्लस होंगे और कम से कम 10 से 15 परसेंट ऐसे हैं जो 35 साल के उपर होते हैं तुम्हें क्या लगता है इसको उमका पांच वाल थोड़ी पढ़ा रहे हैं समझे रोग नहीं कुछ बच्चे भी जुड़ जाते हैं भूल चूक से वह मैं नहीं मतलब मना कर रहा है कि नहीं जुड़ते हैं कुछ बच्चे अचकचा अचन वाले भी जुड़ जाते हैं लेकिन वह अपवाद होते हैं वो सिर्फ मुझे परसान करने लिया आते हैं मैं उनका उद्देश से पढ़ाता नहीं हूँ हाँ काम का उनके है लेकिन वो परिशान बहुत करते हैं आगे बढ़ें चलो आगे देखते हैं अब डेसिमल की ही हम बात कर रहे थे ये डी वाला नंबर अगला देखना जैसे 1.23 इन्टू 0.0001 इनका गुड़ा करना है विदिन सिकेंड में कैसे देखो इधर एक है शिर्फ एक है इसको पूरे में गुड़ा करेंगे तो जो भी आपकी गिंती दीख रही है एक दो तीन वही आएगा कुछ बदलेगा नहीं लेकिन दसंबलो का इस्थान बदल जाएगा यहाँ पर देखो एक, तीन, चार अंक पर दसमलो है यहाँ पर दो अंक पर है तो फाइनल में 6 अंक पर दसंबलो होगा तीन अंक पहले से यह तीन और बना लेंगी यहाँ पर दसंबलो और सुरु में 0 बढ़ा लेते हैं ऐसे यह 0 कैसे आता है क्यों आता है पता है आपको आपको कहो कि दसंब्लों तो लगा दिए 6 एंग पर ठीक है लेकिन यह 0 कहां से आ गया तुरु आला बताता हूं इसका क्या मतलब है समझो बता आ रहा हूं रुको थोड़ा से बता आता हूं एक मिनट चले आगे चलो बनिया ठीक है गुड तो बच्चा यह मैं बता रहा था कि यह कैसे आया जीरो जैसे देखो अब माल लो कि मुझे आठ का भाग करना है किस में पांच में समझ ना आठ का भाग मुझे पांच में करना है अब देखो आठ का भाग एक बार तो इसमें जाएगा नहीं क्योंकि यह बड़ा हो गया यह छोटा हो गया भाजक हमारा बड़ा है और भाज जैने डिवीडियन क्या छोटा है तो एक बार तो जाएगा नहीं तो हम कहेंगे फिर एक बार नहीं जले जाएंगे फिर का करेंगे फिर हम जीरो बार ले जाते हैं एक बार पहली बार भाग जरूर ले जाते हैं बाद में कुछ भी करते हैं 3-5 ठीक है अगर एक बा आग जीरोवा ले जाएंगे यहाँ पांच्छ आपको ना मुरह थोड़े है ऐक बार पता है जीरो बार ले गआंगे पर तो फिर गिंतिया गयें जी रीघर जी रोबारइल जाएंगे एक बार द्हुखा खाना बार नहीं जिंदगी चलो देखो पिर तो एक बार हो चुका दूबार हम सतर इसका नहीं हो रहा है तो हम यहां पर दस आमलो बढ़ाते हैं और यहां पर जीरो उतारते हैं ठीक है अब 8, 6, 48 घटाएंगे आएगा 2 तसमलो बढ़ाये जीरो उताल लेंगे 8, 2, 16 घटाने पाया 4 तसमलो बढ़ाया था फिर जीरो उताल लेंगे 8, 5, 4 देखो मेरा बताने का ये उद्देफ से था कि ये वाला जीरो कहां फे आता है ये ही बताना चाहता था बस में कि ये वाला जीरो कहां से आता है बस समझ में आया ना सभी को मस्त क्लियर हुआ ना आप समझ गये ये वाला जीरो कहां से आता है तो इसी तरीके से यहां भी आप समझ गये होंगे ये वाला जीरो ये वाला जीरो कैसे में मुल गया मुफत में clear पढ़ियां चलो आईए तो एक नंबर और भी लिख लो कुछ भी anything लिख लो भाईया 24 24 इंटू गुड़ा करो कितना आएगा जल्दी से सभी लोग करो फटा पर चलो जल्दी करो 2.5 इंटू 0.005 जल्दी करो फट एक लाइन का question है बहुत सिंपल है एकदम concept clear देखो 24 का तीन में गुड़ा करेंगे सीधा सीधा होता है 72 सबको पता है यहाँ पर एक दो तीन अंक पर decimal है दो अंक पर decimal है फाइनल में पाँच अंक पर decimal बनेगा यह दो अंका लेड़ी है तो तीन जीरो इसको चाहिए तीन जीरो बढ़ाएंगे यहाँ दस हमलो लगा देंगे हो गया आंसर लेकिन याद रखना तीन जीरो हम इधर नहीं बढ़ा सकते ने तो सब सत्यनास होई जाएगा कहां यह 72 था कहां यह 72 हजार हो गया तो दस एक हजार गुना मान बढ़ जाएगा तो अगर कहीं भी हमें संख्या बढ़ानी है दस हमलो लगाने के लिए तो जीरो हमेशा दी गई आधानी संख्या के बाएं तरफ बढ़ाते हैं दाह擊 तरफ नहीं तीक है पडिया हमस्द चल्राइऑ रभी खुब बतियार है देख रहा हूँ तुमें से और कौन बतला हैं इना को बुलक करो बढ़ा कर इअनको भगा यहां से और इनीओन को ही चलो ठीक है बनिया मस्त आगे बढ़ो चलो इसको क्या करेंगे इसमें हमें गिंती जो दिख रही वो 25.5 दिख रही बाकी 0 है दस अमलो है उससे नहीं मतलब है तो हमें पता है कि 25 पंचे का होता है 125 भाईया देखो यहां पर 3 अंक पर दसमलो यहां पर एक अंक पर तो फाइनल में 4 अंक पर दसमलो होगा बाबू कितने पर चार अंक पर तो तीन अंक तो पहले से अलेड़ी है तो एक 0 यहां बढ़ा लो हो गया 4 अंक और चिपका दो यहां पर दसमलो एक 0 बढ़ा लो बस सुन्दर लगेगा समझ गए ना नो डाउट किसी को कोई दिक्कत कोई तकलीफ कोई दुखदर दिसमें नहीं चलो आप लोग only पढ़ाई पर ध्यान दो बस सिर्फ पढ़ाई only study focus करो comment छोड़ दो इनको जो करने करने दो चलें आगे यह तो सब करे ले जाओगे कुछ बड़ा तो है नहीं इसमें यार चल भाईया लिखो 0.20 into 0.54 इसका मान बताओ जल्दी से जल्दी बताओ क्या आएगा बहुत इजी है बहुत आसान देखो हमें क्या करना है यह एक 0 है लाष्ट में तो लाष्ट वाला 0 उताल लेना है कुल मिला के फाइनल में हमें 20 का गुड़ा 54 में करना बस ठीक है तो 20 का गुड़ा 54 में करने का यह मतलब है कि एक 0 उताल लेंगे और 54 का डबल कर देंगे 54 का डबल जेको 50 का डबल 100 होता है और 4 उसमें एक्स्ट्रा है तो 8 हो जागा एन 108 बीना दिमाग का सवाल चलो कितना 108 देसिमल यहां पर वन टू डिजिट पर था यहां पर भी टू डिजिट आप मानलो है ना तो फो डिजिट पर डेसिमल यहां पर लगा दो बात खतम कोई डाउट ना किसी को कोई दिक्कत को दुख दर्दना ना कुछ लोग अचा यह भी सोच सकते हैं कि यहां पर अगर हम 0 हटा दें क्योंकि 0 का कोई मतलब तो है नहीं है ना तो पता है क्या होगा तब यह होगा अगर हम 0 हटा दें इनका गुड़ा होगा तो 54 दूना कितना होगा 108 होगा सिर्फ और सिर्फ हमें 108 मिलेगा और हम तीन अंक पर दसम्लों लगाएंगे तब और तब तीन अंक पर दसम्लों लगाएंगे 108 में तब भी यहीं आएग हो दसामलों तब भी वहीं आएगा आएए दसामलों का भाग करना थोड़ा सा सिखा दूं क्या इसमें जैसे अगर आप देखो 6.25 इंटू 2.5 दसामलों का भाग कैसे समाझे ना छोटी छोटी बाते करेंगे बहुत बड़ी बड़ी नहीं इसमें दो तरीका है पहला एक कि हम दसामलों हटा के इसमें 0 बढ़ा लें तो बताता हूँ पहले मैं इदर छोटी छोटी बात बता हूँ जैसे देखो इदर अगर कहीं 0.5 लिखा है इसका मतलब जानते हो इसका मतलब आधा एक वटा दो एक अंक पर दसामलों है तो साथी मेरे इसको हम क्या करेंगे वन के बाद एक 0 लगा के उड़ा करेंगे हर जगा अगर दो अंक पर दसामलों होता है तो 1 के बाद 2 0 से गुड़ा करते हैं 3 पर होता तो 3 0 लगा के गुड़ा करते हैं मान पर कोई फरक ना पड़े इसलिए उसी सेम संख्या से भाग भी करेंगे ठीक है गुड़ा करेंगे 10 पचे 50 एक अंग पर decimal था यहां लगा देंगे नीचे 10 इस तरीके से साथी मेरे यह आएगा पांच बटा 10 पांच बटा 10 को डिवाइड करोगे 1 अपांट टू आएगा कितना आएगा हाफ ठीक है इस चीज़ समझ गे कैसे होता क्यों होता है तो इसी कांसेप्ट पर अगर मैं कहूं कि ऊपर हम हल करके दिखाए देता हूँ दो अंक पर दसमलो था तो एक के बाद 2-0 लगा के गुड़ा कर दें और मान पर कोई फरक ना पड़े इसलिए नीचे भी हम उसी से भाग कर देंगे बढ़िया यह 6, 2, 5 जो भी लिखा है लाश्ट में 2-0 है लगा दिया यहाँ पर गौर करना दो अंक पर दसमलो था जो की यहाँ दो अंक पर रहेगा नीचे इसमें गुड़ा करेंगे तो यह 2-5-0-0 दसमलो के बाद के जीरो हम हटा सकते हैं है ना दसमलो के बाद के जीरो को हम आराम से प्यार से हटा सकते हैं यह 625 बटे कितना हो जायेगा पचीस और double zero पचीस से डिवाइड करो पचीस आएगा इसको पचीस से करो 100 आएगा फिर पचीस से डिवाइड करो 25 चूँ का 100 देखो एक्चूली क्या है न कि 625 चूँ का 25 होता है तो चाहे तो आप इसको एक बार में काट सकते थे तो फाइनल में आया का बच्चा एक बटा चार दसामलों में चाहे तो बदल लो लेकिन कोई मतलब नहीं है सिर्फ कांसेप्ट सीखो मतलब सीखो बस सबको समझ में आ रहा है राज सिंग समझ में आया बीरू किरन आदित मिश्टर राज कह रहा है कि दसामलों में जीरो का मतलब नहीं होता है का मतलब जरूरत के अनुसार होता है जगा जगा पे होता है हर जगा हर चीज का मतलब नहीं होता है ठीक है किसी भी चीज का मतलब किसी भी चीज की कीमात उसकी जरूरत और वक्त के अनुसार होती है जैसे आपने देखा होगा कोरोना महामारी में 10 रुपए का पैरा सिटा माल भी लोग 100-100 रुपए का बेंचे लोगों ने खरीदा कहीं मिल नहीं रहे थी भागम भाग समझ रहे हो अगर आपको प्यास लगी है 10 दिन से दस दिन तो वसे कोई चलेगा नि निपड़ जाया को मुझे लगता है चार दिन से तीन दिन से लगी है या मालो सुबा सही लगी है और कोई अगर आपको एक पानी की बोतल 100 रुपए का भी दे रहा है अगर आपके पास पैसा है तो आप आराम से ले लेंगे क्यों क्योंकि उस समय आपकी जरूरत है समझ रहो और अगर आपको नहीं लगी है तो 10 रुपय वाला कोई 5 रुपय हैं भी देरा तब भी आप कहेंगे हाम है नहीं काम है तो जरूरत पैदा करो भूख पैदा करो कोई चीज को पाने के लिए सीखने के लिए तो किसी भी कीमत पे आप उसे पा सकते हो अगर भूख है तो जरूरत है तो वैसे गडित भी है लेकिन मैं इसको बताया क्यूँ हाँ मैं इसको इसलिए बता रहा था कि दसमलों का मतलब कहां क्या है आओ देखते है थोड़ा सा वक्त और समय के अकॉर्डिंग जैसे 0.5 लिखा है या 0.50 लिखा है या इन में जानते हो जगह और समय के अनुसार क्या इस्तिती है इन में इन तीनों का मतलब एक है है यहाँ पर इन दजीरोज का कोई मतलब नहीं कोई बैलू नहीं है लेकिन अगर यह ऐसे हो जाए या यह ऐसे हो जाए तो इन सब का मतलब है सब का मतलब है सारे 0 का मतलब है समझ में आया तो मैंने बताया जगह और टाइम के अनुसार जगह का मतलब यह पहले इसके पिछे लगे थे पिछे पिछे लगे थे तो ये इसको कोई भाव नहीं दे रहा था जो 0 है क्या है संक्या 5 के पीछे लगे है न तो 5 इसको कोई भाव नहीं दे रहा है यानि इसका कोई मतलब नहीं इसके पीछे लगे होने का लेकिन जब ये इसके पीछे हो गया इसके आगे आगे तो इसकी बैलू बढ़ गई समझे रहो ना ऐसे जिंदगी में भी होता है तुम जिसके पीछे पढ़े रहते हो ना उसकी जिंदगी में तुम्हारी कोई बैलू नहीं होती है लेकिन जहां हो तुम्रे आगे आगया फिर उसको बैलू बढ़ गई तुम्हारे लिए क्यों बहुत सारी चीजें हैं बहुत जगा लगू होती हैं अब क्लास में देख लो नार्मली छोटे-छोटे बच्चे पढ़ते हैं मानलो हाइस्कूल इंटर में या फिर आप ग्रिजेशन वाले हो कुछ भी कर रहे हो जो भी एक खात्र होगा जो तेज होगा सबसे यानि सबसे आगे होगा उसकी बैलू सबकी नेजर में जादा होगी को लेकिन जो आप से पीछ ओगा मास बहू बहले कर दहाओ लेकिन जो आपसे भी पीछहोगा उसकी इच्छत नहीं करो गया आप सो Sud werden पहुता होते होती कि counterăm के पीछ नहीं यह इस्टोरी ओनली ओनली दसमलों पे ही लागू होती है ठीक है? बढ़िया चल रहा साब मस्त बिंदास जबरजास चलो तो एक बात बताओ में पांच तीन या 0.5 या अच्छा इन तीनों में कौन बढ़ा है? इन तीनों में कौन बढ़ा है? अभी थोड़ा कम जाएगा, रुको, रुको, रुको अब या रुक जाओ, रुक जाओ, रुको, रुको, रुको रुको, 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 रुको तो अब सही है तो इन तीनों में कौन बढ़ा है चलो ही बता दो जाने तो ही बन रहा है कौन बढ़ा है बहुत अच्छा बच्चा बेरे गोड बेरे गोड बेरे गोड ठीक है देखो इसमें का है न कि ये दोनों तो बराबर है ये दोनों बराबर है और ये तो बहुत है चोटा है ये तो बचवा आया भी इन लोग के सामने ये इसके दादा है यह 50 है, 50, 50 पैसा, यह 15 पैसा है, ठीक है, समझाना, जिनको लग रहा है कि यह बड़ा है, ऐसा नहीं है, यह दोनों बराबर है, ठीक है, अब थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेते हैं, यह टॉपिक चेंज करके, बाकी चीजें इस टॉपिक में आएंगे, तो सीखते रहेंगे, मुझे यह बताओ, कि सबसे, हाँ, आज का यक्ष प्रस्ण तो मैंने पूछा ही नहीं, इसमें प्रस्ण भी पूछते हैं, इनाम वाला, ओहो, यह जो भैच है, इसमें इनाम वाला प्रस्ण होता है, पूश्चा नमबर 24, बच्चा, बतादो भाई, चलो, चलो, संख्या 0, क्या है, भाज संख्या, अभाज संख्या, तहां अभाज संख्या, ना तो भाज ना भाज, इनाम वाला प्रस्ण है, गुरु यह, इसी पर तो इनाम मिलेगा सर्प्राइज वाला है, यह 5,000 रुपए जीतने वाला, बताओ, जल्दी करो भाईया, बता लिया सा भाई, चलो, गूड, बढ़िया, मस्त, बढ़िया, गूड, जबर जस्त, चलो, तो यह इनाम वाला सवाल खतम होता है, अब मुझे लगता है क काफी टाइम भी हो गया, नहीं तो मैं आप से कुछ और भी सवाल करूँ, एक चीज और बता दूँ कि यह जो सिरीज आप देख रहे हो, यह सुबब पांच बजे लाइब होती डेली, आज इस्पेसली सिर्फ यह क्लास नमबर 24 रात 9 बजे चल रही बस, उसका कारण था का नहीं बताऊंगा, कलास के बाद में कमेंट करना आप लोग, उसका सर्प्राइज वाला है वो, ठीक है, अब यह नारमल प्रफन, नारमल से प्रफन यह हैं बच्चा कि यह बताओ मुझे 14 का स्कॉयर क्या होगा, 13 का क्यूब क्या होगा, जल्दी फटा फट बताओ, एक एक 1331 का घनमूल क्या होगा, यह सब मेरे मुझे सवाल निकला, आपके मुझे उत्तर निकलना चाहिए जट से, नहीं निकल रहा तो मान लेना आपको बेसिक नहीं आता, कल्कुलेफन नहीं कर पाओगे फिर, यह कुछ है थोड़े यार, बिल्कुल एकदम छोटी क्लास वाला ह आपको यह बिल्कुल याद होना चाहिए, रटा रटाया एकदम, 15 का स्कॉयर क्या होगा, 20 का घन क्या होगा, इस फियाफान कुछ हो ही नहीं सकता है, अब अहीं लोग कर लोगे ना, इस मिर्ती कस्या बहुत अच्छा, बहुत अच्छा बच्चा, very good, very good, चलो, मस्त, जबरजस, बिंदास, चलो, ठीक है, तो यह सब बहुत ही छोटी छोटी बाते हैं, एकदम नन्नी नन्नी सी, प्यारी प्यारी सी बाते हैं, इसमें कुछ तो और है नहीं, मुझे यह बताओ कि यह एक समकोंड तिर्भूज है न, अगर यह भूजा 13 cm है, यह 12 cm है, तो मुझे यह बताओ, BC कमान क्या होगा, क्या आप 5 सिकेंड में बता लेते हो, अगर 5 सिकेंड में बता लिए तो इसका मतलब आपको बेसिक आने लगा है, अब नहीं पढ़ना है, बता हो, जल्दी करो, फटा फट विदिन सिकेंड में, चलो, यह सब बेसिक गड़ी था, जीरो लेबल वाली, अच्छा, एक ठी अउर बता दो फिर इसीम लगे हाथ, एक अउर बता दो इसीम लगे हाथ, चलो, यह बता भहिया कि P, Q, R, एक कोणवा कहा है पता है तुम्हें, एसातर है और यह अफ़ी है, तो मुझे बता कोण P कितने का होगा हो, बस दूई सिकेंड का सवाल है, दूई सिकेंड, प्ले लिस्ट में इसके सारे 24 पार्ट मिल जाएंगे, आज तक जो भी चलें, नहीं देखें, तो एक तरफ से सीरियल से देखें, तभी कुछ होने माला है, देखो अधिकतर लोगों का गड़बड हो गया न, बेसिक नहीं आता है, एक तरफ से देख लो बच्चा, बेसिक जब तक ना आएगा जिंदगी में किसी भी परिच्छा में जहां भी गड़ी तो होगी मामला गड़बड हो जाएगा, गड़ी इतना जिंदगी कभी ने छोड़ती पीछा, जैसे जनम होता, डेट आप बर्थ, आजकल तो टाइम भी नोट होता है, कितना बचके, कितना मि बात नहीं करेंगा, आईए आगे बढ़ते हैं, और भवी फिनिरधारित करने माले आजकल कौन सा भवी से बताते हैं, पता है तुम्हारी साधी कभ होगी, तुम्हारी गल्फेंट तुमको छोड़के कभ गई, तुम्हारी जो गई है वो कभ आएगी, पौसर ऐसे एड़ करते हैं, आजकल देखो एश्टो टाक वाले न, वो क्या करते हैं, वो यही एड़ में लगाते हैं वीडियो, क्योंकि उन्हें पता है तुम्हारी देखोगे, अगर वो यह कुछ धंग का सवाल लगाएं, तो कोई दखबें न करेगा, उनकी कोई पुछबें न करेगा, क् मैं भी का इतने पहला चैट फ्री, फ्री किनाब पर कुछ नहीं होता है, एक बार मैसेज करोगे, कॉल करोगे, दस रुपे या आठार रुपे मिनट लगता है, मैं करके देख चुका हूँ, तो यह तीनों कोणों का योगफल होता, 180, जोड़ोगे, तो 115 होगा, स्वरी, 1500 ह होगा, यह 30 हो जाएगा, 180 यह होगा, 144 घटा होगे, 25 आएगा, वर्ग मुल करोगे, 5 आएगा, है ना कितना असान, आज का कुछिशन होगा, यक्षप्रफ्न, इनाम वाला प्रफ्न, इनाम वाला प्रफ्न, आज सबसे पहले, ठीक है, तो बहुत सारी चीजे मैंने पढ़ा है, उसी में यह भी बता रहा हूँ, मैं, यह बताओ, 3 बटा 7 की, सम्तुल भिन, यानि इक्वालियन्ट फ्रेक्षन, इक्वालियन्ट फ्रेक्षन बोलते हैं, इसकी इक्वालियन्ट फ्रेक्षन कौन है, पहला है, 10 बटा 14, यही नाम वाला सवाल है, अगर आप इस स्रीज को फालो कर रहे हैं, आपको पता होगा, इस कोईशन का, पूछने का क्या तात पर है मेरा, ठीक है, लेकिन अगर आप पहली बार इसको देख रहे हैं, तो पीछे के इसके 24 क्लास देखना, क्लियर हो जाएगा, इसको मैंने क् कुष्टन डेली करता हूँ, और इनके सारे जवाब देने वालों को फाइनल में एक सर्प्राइज मिलेगा, पिछली क्लास में बच्चों जहां तक मुझे याद है, हम लोगों ने दस हमलों का उड़ा भाग पढ़ लिया था, क्या, सायद भाग नहीं पढ़ा था, अगर पढ़ा भी था तो चलो आज प्रेक्टिस कर लेते हैं, ठीक है, आज इस क्लास में सिर्क प्रेक्टिस होगा, चलो प्रेक्टिस, अब भ्यास, बहुत जरूरी है प्रेक्टिस, बहुत कुछ पढ़ा है तो प्रेक्टिस कर लेते हैं, जो चीजे नहीं पढ़ाया होगा अब तक आने वाली क्लासों में पढ़ा देंगे और जो चीजे पढ़ा दिया है बहुत अच्छी बात है ठीक है आज प्रेक्टिस होगी बताओ जीरो पॉइंट थ्री इसका मान क्या होगा अगर आप इसका अंसर दो तीन सीकेंड में सोच ले रहे हो तो मान लो कि आपको आने लगा है सब बढ़िया मस चल रहा है लेकिन अगर आप सोचने में इसका अंसर मिनट लगा रहे हो तो गड़ बढ़ है फिर तब गड़ बढ़ है तब गड़ बढ़ ह बताओ जल्दीश देखो बहुत आसान है बहुत ही सिंपल सा जबाब है इसका बहुत आसान है तीन का पांच में गुड़ा करना है थिरी फाइब या फिप्टीन क्या होगा थिरी फाइब या फिप्टीन और दसंबलो का हिसाब करें तो यहाँ पर तीन अंग पर है यहाँ पर एक अंग पर है फाइनल में चार अंग पर दसंबलो होगा एक दो तीन अंग पर है दो अंग पर है चार अंग पर है सी वाला सही है ना समझ में आया बहुत अच्छा अच्छा पार्टी चलो भाई दूसरा सीकेंट सवाल आज के लिए सीकेंट सवाल की तरफ हम लोग देरे-देरे कदमों से आगे बढ़ते हुए मुझे ये बताओ एक बटा तीन की सम्तुल ने भिन इक्वालियंट फ्रेक्षन है ऐसे तो आप लोग वाला कुश्चन भी नेकल कर लेंगे बता भाया बहुत अच्छा बटा देको इक्वालियंट फ्रेक्षन जो होती जिसके बोलते हैं सम्तुल भिन वो भिन खुद उसी का एक पार्ट होती है यानि उसमें किसी एक निश्चित संख्या से गुड़ा या भाग करके हम प्राप्त करते हैं ठीक है डन कोई डाउट ना किसी को चल भाया आजाओ तो कोई एक निश्चित संख्या से उपर और नीचे दोनों में यानि अंसा और हर में गुड़ा कर दें या भाग कर दें तो सम्तुल भिन का जनम होता है तो इस तरह इसमें चार से गुड़ा हुआ चार एक कम चार चार दियां बारा तो आपका ए वाला सही कुश्चन नमबर तीन प्यार से देखना अच्छे देखना मस तरीके फिर ठीका बच्चा चलो यह बता मुझे जैसा कि मैं बिल्कुल जीरो से पढ़ा रहा हूं तो फिर जीरो से वाली बाते भी होंगी कि पंदरा का वर्ग क्या होगा हो जाद रखना मैंने बताया कम से कम 25 तक का आपको याद हो जाना चाहिए है पहला 100 होगा 125 होगा 211 होगा या 225 होगा बहुत अच्छा देखिए जो बच्चे इतना सुबासुबाद जग गए लगभाग संथिंग 1500 बच्चे जुड़ गए हैं बहुत आगे जाएंगे क्योंकि सुबा सुबा उठना ना लोगों की आजकल कहते हैं हम अपनी गलतियां को छुपाने के लिए लीपा पोती कर लेते हैं वह अलग बात है वाकि बहुत बहतर होता अगर आप उठके हो रंजना जी गुड़ मानिंग कांता जी गुड़ मानिंग और कैनात खातून अभिषेख अभिनंदन लोकुस अमीद सभी को गुड़ मानिंग सुबा पांच बचे डेली ये सिरी जाती है जग जाओ लाइब आजाओ फटाफट चलो फोर नंबर आजा बच्चा बारटी भई पंदरा का इसको आज़ दोसो पचीस होता है न हाँ जानते हो न अच्छा जानते हो तो बहुत अच्छी बात है बेरे गुड़ चलो यह बता मुझे बढ़िया कि चार की घात अगर यहाँ पे लिखा है पंदरा का मान मतलब हम इसको तोड कैसे सकते हैं पहला आपसन है इसको चार की घात दो आठ लिख दें इसको चार की घात चार यहाँ तीन लिख दें मतलब कोई आपके खोपड़िप चढ़ा हो और उसके ऊपर भी कोई ओर चढ़ात बेता हो जाएगा निर्साटव को तोड कैसे सकते हैं एक्चुली बात यह है पताता हूँ तुम्हें में देखो ज़र यह घातांका नियम आपने पढ़ा होगा इफ एक पावर यम इन्टू यन देन एक पावर यम इन्टू यन ये घातांका नियम है समझगे होगे अब तो ना दो अठे सोला जोकी जादा हो जा रहा है चारतियां बारा इससे कम हो जा रहा है तीन पचे पंदरा बिल्कुल मस्त बैट रहा है दम सेटिंग है इसकी चलो फाइप नंबर कुश्चन फटा फट जटा जटा आगे बढ़ते रहो बच्चा बिल्कुल बेसिक से है एक दम जीरो से है अगर जो भी टॉपिक मैं इसमें पूछ रहा हूं नहीं पढ़ाया हूं तो आने वाली कलासों मैं पढ़ाऊंगा आज आप अपने आपको अजमालो कि आप कितने पानी में हो आपको कितना आता है है ना भरम दूर हो जाए तो सब कुछ इसमें कबर करेंगे हम सब कुछ ज A बराबर 70 कोण B बराबर 80 तो कोण C बराबर कितने अंसका होगा भाईया विदिन सीकेंड का सवाल है चला हो जल्दी करो फटा फट जल्दबाजी नहीं बेरे गुड सभी एक बार अपना नाम बोलके अटेंडनेंस जरूर लगाएंगे कि आप आ गयो सालनी निसाद शीवा सरोज अनुराख मनीश रिसी और कोई एनिवन यह वह जो एक्टिव हैं और कुछ लोग ऐसे भी है जिनके माँ बापने दुचाठी लगा के उठा के बैठा तो दिया लेकिन आई से जूल रहे हैं कि हाँ खतम करेगा इक लास जल्दी से पूरसत मिले है ना असीवार रहे हैं उनको चलो कोई बात नहीं आओ में इस अंजली सा आनि यह हां कमेंट आ रहा है देखो बच्चा पार्टी मैंने आपको बताया साही नहीं क्योंकि आप खुद बच्चे वाली पार्टी बना चूक् disp to कि दिनेर हैं लेकिन फिर भी ठीखने वाले हैं तो तिर्बुच के तीनों कोड़ों का योगफ़ल 180 होता है तुम्हें पता है होता है तीनों कोड़ों का योगफ़ल बनेगा तो यह कोईश्टन थोड़ा फालाग होना चाहिए कोई दिक्कत नहीं तो यह यहां पर फी हो जाएगा उसमें क्या ही करना है कि हमें एंगल कि अब भी यह रुक जाए यार कि यहां से यह तो समकोंड हटा दो यह तो फिर इनका थोड़ा सिस्टेम बदल दो और ना यह गलत हो जाएगा कि यहां से तिर्भूज लिखो बस ओनली तिर्भूज नाट समकोंड समकोंड लिखेंगे तो फिर हमें एक कोंड पर नबबे दिखाना पड़ेगा न फिर ऐसे कूश्ट ये हैज सिर्फू 6 अबि EC bisa में कोंड एतना है अभी उतना है तो कोंड शी कमान या b कमान आपको निकालना है रूको ठीक है, A कमान और C कमान मुझे दिया है, यह C दिया है, इस पे अगर समकोन है तो C होई नहीं सकता है, जानते हो कि नहीं, तीनों कोड़ों का योगफ़ल एक्सवासियंस होता बच्चा, वैसे यहां समझाना नहीं है, तो अगर दो ही कोड का मान हमें दिया है, तीफरा का नहीं दिया है, तो कोड भी हम ऐसे लिख लेंगे, इनको दोनों जोड के घटा दो, तीफरांस आएगा, है ना, कोईशन लेक चलना का विजिया, कोड भी पढ़े हो ना, एंगल, कि नहीं पढ़े हो भी, पढ़े का नहीं, चलो, पढ़े हो तो अच्छी बात है, नहीं पढ़े तो कोई बात नहीं, अब मुझे यह बताओ कि संपूर्ण कोड कितने अंसका होता है, इट्स काल्ड, कम्पलीट एंगल, जल्दी, फास्ट, कितने का होता है, कम्पलीट एंगल, कितने डिगरी का होता है, कितने हम नहीं पता है, आत पहली बार हम सुननता ही, बतिये, कम्पलीट एंगल, मैं ऐसे खड़ा हूँ, आपने देखा होगा, सुना होगा, बहुत सारे डिवाईस आते हैं, आज कल भाईया, 360 डिगरी का जानते हो, संपूर्ण कोड बनाता है, हम ऐसे खड़े हैं तो ठीक है, ऐसे गूम गए तो 90 का कोड बन गया, ऐसे गूम गए तो गूम जाती एक बार, तो 360 का होता है, कुशन नमबर 7, पढ़ियां मस चल रहा है एक दम जबर जस्त, कुछ दिक्कत परिसानी किसी को, एनी परिसानी एनी दुखदर्द, अरे मतलब कुशन में बाकी तो जिन्दगी वैसे दुखदर्द बना रखे हो, चलो, अगला सवाल क परिसानी आए, देखो भिन वाले से, भिन, काउन से भिन, उचित भिन जानते हो, हम बातें छोटी-छोटी करते हैं, उचित भिन है, उचित भिन को बोलते हैं, प्रापर फ्रेक्षन, 7 अपान 3, 8 अपान 9, सी, 13 अपान 11, और D है, 9 अपदीच, प्रापर फ्रेक्षन, उचित भिन, क्या है, बताओ, कितना आफान है, बचवा भी कर लेगा, आप लोगों को, कोई बात नहीं, चलो, मैं बताता हूं, क्लास थोड़ा बली, मतलब बड़ी चले तो थोड़ा मजा आती ने, मुझे ऐसा लगता आए थी, क्योंकि छोटी कलास में कुछ हो नहीं बाता है, लेकिन मुसीबत है, क्या, देशारी मुसीबत हैं जिन्दगी में, क्या ही कहूं, यह सीरीज मैंने चोटी चलाने के लिए बोला था, आपको, चलो, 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 बाई, तो इसमें उचित भिनन ये व बताना है बिदिन सीकेंड में जल्दी बता भया लसी में लीस्ट कॉमन मल्टिपल बेरी गुड मैंने आपको बताया था कि अगर दी गई सभी संख्याएं क्या हैं आपस में कोई कॉमन फैक्टर नहीं रखती हैं इनका दूर-दूर से कोई रिस्ता नहीं आपस में तो असी संख्याओं का मल्टिपल ही हमेशा उनका क्या होता है ल्सी एम होता है तो तीन सत्य एक एस एक एस पंचे एक सो पांच सी भी अपसन चल भईया एलिग्राम पर फालो कर लिजिए का अगर क्लास का लिंक को अगरा चाहिए तो ठीक है भईया चलो कुशन नंबर आठ होई गरहां नौ नंबर में आ जाओ आठ साग नौ ठीक है आओ आगे बढ़ते हैं फटा फट दोड क्या आओ ये बता मुझे संख्या बारा के कुल क्या है संख्या बारा के कुल अपवर्तक हैं कितने अपवर्तक हैं बारा की नौ अपवर्तक है, चार है, तीन है, नौ अपवर्तक मिन्स फैक्टर, जल्दी करो भाया, फटा फट, बेरे गूड, अंकीता बहुत अच्छे, अंकीत, कभी, यह नाम है इनके सब के, 10 नंबर में आजाओ, उसके पहले ये भी देख लो, सिर्फ बच्चे ही नहीं, बच्चे वाले भी सीखेंगे, गडित, ना उम्र की सीमा हो, ना जनमो का हो बंदन, और जब, आगे तो सुनाई हो का आपने, मेरी लाइन बदल जाती है, जब गडित सीखने का मन, आजाओ, पीवियार स्टडी, जब गडित सीखने का हो मन, है ना, ना उम्र की सीमा हो, ना जनमो का हो बंदन, और आजाओ, भीया, पीवियार स्टडी चैनल पे जब गडित सीखने का हो मन, चलो देखो इदर, तो आग रेक्टेंगल बहुत छोटा सवाल है इनकी साइड दी गई है यह मालो दी गई है पांच सेंटीमेटर और सुबच्चा यह दिया है तीन सेंटीमेटर देन फाइंड दा छित्रफाल अब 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 ता इस से आसान सवाल क्या ही हो सकता है बता जल्दीज कुछ लोग बोल नहीं रहें सुबसुआ मूँ बना के बैठे हैं अरे सुबसुआ उटके जागे नहाई के आओ ठंड़ ठंड़ देखो बीनना आए ना सुबा की सुरुवात नहीं होती है लेकिन कुछ ऐसे आप लक्षी हैं जो नहावे नहीं करते हैं उनकी सुबा की तो उनकी लंबाई चौड़ाई का गुड़नफल करते हैं मल्टिपल आफ लेंथ हैं अगर आपने कोई चीज ऐसी खरीदा हो जिसकी वर्गफिट में रेट होता है जैसे कोई लकड़ी प्लाई बूड वगरा मिलता है दरवाजे वगरा तो उनकी रेट आप देखोगे दुक तो उसका लंबाई चौड़ाई का गुड़ा कर लेते हैं फिर उससे गुड़ा कर देते रेट से अगर कहें कि एक दरवाजा है जिसकी लंबाई पांच मीटर है चौड़ाई तीन मीटर है मान लो सेंटिमेटर नहीं मीटर ठीक है 40 रुपया वर फिट मिल रहा है तो कितने मिलेगे जानते हो पांतियां पंदरा और पंदर चोका साथ 300 रुपय मिलेगा चलें आगे बढ़ें कहते हैं जिंदगी में जो बैस्त है वही मस्त है खाली मन सैतान का अड़्डा तो आप भी अच्छे कामों में बैस्त रहें और खुश रहें आज का टॉपिक है दसमलो य करना आज की कलास में रिकार्ड कर रहा हूं और उसके पीछे बहुत सारी वज़ा है और यह मैं रात के लगभग 2 बच कर 49 मिनट पर कर रहा हूं मैं आज ऐसा धर्म संकट में पढ़ा था कि मैं सो भी नहीं सकता था और मैं जाग भी नहीं सकता था क्योंकि क्लास सुबा 5 ब और जिनको live recording में फरक करना है भाग जाए यहां से चुप चाप क्योंकि मुझे लगती गुस्सा मचे वबिस गंटे आपके लिए काम करता हूँ सिखाऊंगा एक एक point समझाऊंगा नहीं समझ में आगा comment करिए फिर भी नहीं समझ में आ रहा नंबर पे संपर करिए समझाने की हमारी guarantee है पढ़ना चाहते हैं तो आईए स्वागत है इतने टाइप के question हम लोग यहां करेंगे तीन टाइप के पहले मुखता ठीक है चलो तो पहले टाइप वह है जब दसामलों सिर्फ अंस में लगा हो और हर में दसामलों ना लगा हो ठीक है एक बात मैं आपको बताया था दसामलों हटाना थोटी सी बात सबसे पहले explain करूंगा फिर मैं आगे बढ़ूंगा जैसे अगर 2.5 है यहां पर दसामलों लगाए ना नीचे मालों 5 है तो साथियों एक अंक पर दसामलों है ना तो सबसे पहले हम एक काम करते हैं पांस और हर दोनों में एक से ग बढ़े ठीक है एक अंक पर दसामलों था तो इसका मतलब हम 10 से नीचे उपर गुड़ा कर देंगे दसामलों का हल हो जाएगा तो यह फाइनल में आपका हो जाएगा बच्चा 250 और यह हो जाएगा आपको 50 दसामलों में अगर आगे बढ़ेंगे एक अंक पर दसामलों था यहाँ एक अंक पर दसंबलो हो जाएगा यह दसंबलो अगर हम हटाएंगे इसका हिसाब करेंगे तो इतना आ जाएगा clear? यानि एक बटा दो आ जाएगा बात पकी कोई दिक्कत ना किसी को तो यह क्या था तरीका दसंबलो हटाने का? हमने सिर्फ और सिर्फ उपर वाले गिंती का दसंबलो हटाया मैंने आपको पूरी बात क्या बताया? कि दसंबलो एक अंक पर था मैंने ऐसा प्रास्शर्स किया उतना आया अब मैं इसी condition के अधार पर ये भी आपको कह सकता हूँ कि अगर ये ऐसे दिया है बच्चा तो इसको हम एक अंग उपर दसमलो हटा के नीचे एक अंग 0 डारेक्ट अगर बढ़ा लें तो इसमें कोई बुराई नहीं है अब मत पूछना ऐसा क्यूं हुआ ऐसा इसी प्रक्रिया के अंतरगत हुआ हम ये 3-4 step ना करके डारेक्ट लिख लें तो कोई दिक्कत नहीं ये आपको आना चाहिए ठीक है? clear? बढ़िया? चलो आगे देखें चलो मस्त अगर हम इसी करम में आगे बढ़ें और आपको बताएं कि 4.5 और नीचे 9 है तो बच्चा ऊपर एक अंक पर दसमलो है हटा करके नीचे हम 9-0-90 लिख सकते हैं ये सारी चीज़ें आपको आनी चाहिए नहीं तो आगे मैं कर दूँँगा तो ये मत पूछना कैसे हो जा रहा है ठीक है ये क्यूं ऐसा हो गया उदर देखो प्रोसेस हुआ है सेम उसी तरीके से फाइनल में सुरू में ये इतना था इतना था फाइनल में वही बना लाइस्ट में एक 0 आगया बस बाकी सब हो यह है ना चलो बढ़िया तो ये चीजें हर आंस दोनों में लागू होती है जरूरी नहीं किसी एक ही में जैसे एक और देख लो मान लिजिए कि फार एक जामपल बच्चा ये लिखा है 35 और मान लो नीचे लिखा है 7 नहीं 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 दूर दसामलो 5 तो जानते हो क्या करेंगे उपर का गिंती वह ऐसे रहेगा नीचे से दसामलो हटेगा और नीचे दसामलो हटेगा तो उपर एक 0 बढ़ जाएगा बस ठीक है चलो अगला देखो अगर मैंने लिखा है कहीं पर 4.89 48 लिखा ओनली नीचे लिखा 1.2 अगर ये दसामलो नीचे दो अंक पर लगा होता दो अंक पर तो उपर और 40 के बाद क्या होता दो 0 बढ़ता ये याद रखना एक अंक पर दसामलो है पीछे से गिंते इधर से एक अंक पर दसामलो है तो उपर 1 0 बढ़ेगा दो अंक पर था तो उपर दो जीरो बढ़ेगा और इसी तरह से अगर तीन अंक पर दसमलो होगा कहीं ध्यान देना अगर कहीं तीन अंक पर दसमलो होगा अब मान लो ऐसा है तीन अंक पर दसमलो है देखो एक, दो, तीन तो उपर 3-0 बढ़ जाएगा डारेक्ट यहनि आप उपर क्या करोगे 3-0 बढ़ा के नीचे 15 लिख दोगे बात समझ में आई नीचे से दसंबलो खतम और उपर 3-0 बढ़ गया यह बात सभी को क्लियर बढ़िया नो डाउट नो दिक्कत किसी को पॉइंट की बात समझते चलिए आईए बच्चा चलो इतने ग्यान प्राप्त करने के बाद हम इसको डारेक्ट लिख सकता हूं 25 बटा 50 सिर्फ अभी हमें दसंबलो हटाना है अगर आपकी इच्छा है तो सरल भी कर लो फाइनल में एक बटा दो आ जायेगा नहीं तो ऐसे छ सुना नब्बे फाइनल में एक बटा दो पढ़ियां चलो देखो यार रिकॉर्डिंग में बड़ा मजा आती मुझे संतुष्टी मिलती है यह देखो उपर से मैंने दसंबलो हटा दिया एक अंक पर था नीचे क्या होगा एक जीरो बढ़ जाएगा आप इनको 25 से करो दो आएगा यह ज्यादा सही है क्योंकि एक बार में मिलाना है क्योंकि 125 और 250 का HCF 125 होगा इसमें देखो बच्चा दो अंक पर दसंबलो है तो ऊपर डारेक्ट वैसे लिखेंगे नीचे क्या होगा दो जीरो बढ़ जाएगा कोई डाउट ना नीचे क्या होगा दो जीर 1275 तो आपका एक बटा पांच बच रहा है इसमें कोई डाउट ना किसी को चलो यह आपके लिए होमवर्क रहेगा सेम उसी तरीके से है जैसे मैं अभी बताया हूं तो आप यह होमवर्क करोगे उमीद है मुझे पूरी आप से कि आप जरूर करोगे है ना बच्चा और इस है कि मैं डेली आप से पूछता हूं तो बता बहुत ही आसान सा सवाल होगा आपके लिए बहुत ही आफान नो गुड़ा चार ना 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 दस गुड़ा दफ यह यह क्या है पर्मिये है कि अपर्मिये कमेंट करके बताना यह इनाम वाला सवाल ह यह पर्मिय है कि अपर्मिय क्या है यह आपका कोईशन है आज इनाम वाला जो इनाम वाला कोईशन होता है न डेली एक चलिए टाइप नंबर सिकेंड पर आजाओ फिर इनाम वाले सवाल के बाद क्या कहता आईए बहुत ही प्यार से देखो करा कि जब दसामलो सिर्फ हर में हो अंस में ना हो आईए अभी अभी मैंने आपको बताया है बिल्कुल वही तरीका अपनाएंगे उपर कोई दसामलो नहीं था कोई लफड़ा नहीं को ऐसे लिख लो नीचे एक अंक पर दसामलो था तो प्यारे बच्चों दसामलो खतम कर द कड़ें चलो उपर देखो एक अंक पर नीचे दसामलो था तो उपर एक जीरो बढ़ेगा नीचे से दसामलो हो जायेगा कितना आसान कितना मज़दार कितना मस जबर जस्त जो भी साथ ही इसे यूट्यूब पर डेमो देख रहें इंस्टाग्राम कहीं भी देख रहें वो लाइक जरूर करें तो मुझे ध्यान नहीं यह तो पूरा स्रीज आपको फ्री मिली रहे न आपसे अनुरोद होगा बात समझ में आया ना ठीक है कोई डाउट किसी को चले आगे चलो ठीक है बढ़िया मस जबर जस्त अगला होमर कर लेना कि चलो इसको बताओं आओ कैसे होगा यह कि 95 अपान कि भीया देखो दसंबलों एक अंक पर था बिटा दसंबलों नीचे से हटा दोगे और उपर चला जाएगे जीरो ऐसा क्यों होता है अभी मैं स्टार्टिंग में बता चुका हूं रुप जा भईया यह भी लफ़डा है सायद मुझे लगता साथियों फंस गया था थोड़ा सा वीडियो कोई दिक्कत नहीं आवाज तो मेरी आ रही थी ना हां मैं क्या बताया था मैं यह बताया था यह कैसे कटा था बताया था ना मैंने क्या किया 65 अपान 1.3 था हमने इसको पूरा का पूरा वैसे उतार लिया जैसे था और उपर जो है एक जीरो बढ़ा दिया क्योंकि नीचे से समलों खतम कर दिया जैसे अभी बताया था वसे पूरा प्रोसेस है कोई बात नहीं थोड़ा सा वीडियो फंसा था बीच में माफी चाहते है उसके लिए टेकनिकल चीजे है आओ 19.95 और एक जीरो तो कित प्रतम करेंगे तो उपर दो जीरो बढ़ा देंगे यही तरीका है अठारा छिक के एक सो आठ होता है यानि एटीन शिख्स जा वन जीरो एट होता है लाइश्ट में दो जीरो बढ़ा दो फाइनल में छे सुआ जाएगा यह आपका होम और कर रहेगा कर लोगे ना कुछ कह होगी रिक्वेष्ट का आपने पढ़ा था कि जब दशाण Dwos सिर्फ आंस में हो idee सांवलों सिर्फ और में हो जब दशा अन्ट वहार दोनों में ऋद को पर हो यह चीजें कल आपने पढ़ा था लेकिन लास्ट वाला पॉैंट बराबर अंगकों वाला नहीं हुआ तो पहले तो भाईय बाबू अगर दसम्लो बराबर बराबर अंक पर होता है तो आप डारेक्टली दसम्लो रिमूब कर सकते हो मतलब बीना कुछ का दिमाग लगाए बराबर बराबर अंक पर है तो आप इनका डेसिमल डारेक्ट रिमूब कर सकते हो वजह क्या होगी पताएं क्या वजह होगी देखो उपर से दसंबलो हटाएंगे तो हम क्या करेंगे दो अंक पर दसंबलो है नीचे उपर कितने से 100 से गुड़ा करेंगे नीचे भी दो अंक पर दसंबलो है तो इसके लिए क्या करेंगे उपर नीचे 100 से गुड़ा करेंगे समझते चलना ठीक है? इस तरीके से आपका ये महाल क्या बनेगा? ये आपका 625 के बाद 4-0 और ये 25 के बाद 4-0 दो दो अंक पर दसंबलो था यहां दो दो अंक पर फिर फिर दसंबलो लगेगा नीचे दिखरा थोड़ा सा कम क्लियर हो रहा होगा नीचे दो दो अंक पर फिर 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 दसंबलो लगेंगे रुको देखो यहां पर दो दो अंक पर दसंबलो लगेंगे अब दसंबलो के हो जाएंगे काम खतम तो यह आपका बचेगा बच्चा 625 00 और यह 25 के बाद 00 हम 2-0 से 2-0 काट देंगे चैंसिल कर सकते हैं लाश्ट में फिर वही गिंती बच जाएगी कोई फारक नहीं बड़ा इतनी कुल पर क्रिया करने का तो मैं वही शुरू-शुरू में बताया कि आप डारेक्ट दसंबलो हटा सकते हो बीना यह सब किच-किच किए कोई मतलब नहीं होता इनका ठीक है तो पच्चीस का पच्चीस मुझे लगता है कि पच्चीस का वर्ग क्या होता है 625 तो टोटल फाइनल कितना आजाए का 25 पच्चीस पंचे 125 का पांच हांसी लाया कितना बारा पचीस दूना पचास बारा बासट सही है 25 का स्क्वाइर 625 होता है यह क्लियर इस अनुभाव के आधार पर हम कह सकते हैं यहां पर बीना कोई वजहाई किये हम डारेक्ट 120 बटा साट लिग सकते हैं कुछ नहीं करेंगे हम इसमें आगे का ठीक है इनको डिवाइट करेंगे फाइनल में टू आएगा और अब इन दोनों अनुभाव के आधार पर जो हमें यहां पर एक्स्पिरियेंस मिला है यहां पर भी हम डेसिमल रिमूब कर फकते हैं क्योंकि डेसिमल के डिजिट सेम है वन वन डिजिट पर है यह हो जायेगा आपका टू फाइनल में कितना आएगा दो यह तीफिरा टाइप का था जब दसमलो सेम सेम अंक पर हों क्या हों सेम अंक पर हों कि चौथा टाइप का क्या था जब अंस में एक वा हर में दो अंक पर दसम लो कि कमेंट देखो सब के आ रहें लाश्ट में पढ़ूंगा जो बिल्कुल पढ़ने वाले सीरियस बच्चे हैं इतने सुबा सुबा जो जगे हैं और क्लास में आये हैं लाइफ में उनको बहुत कुछ हांसिल करना है और जो अब गदाहा जैसे सो रहे हैं वो सोते ही रहेंगे ठीक है बढ़िया मस्ट जबरजस्ट चलिए सब बढ़िया चल रहा है स्वाती राजू खाटु स्याम मैथ क्लास टैंथ लौकूस पंकाज सिवाम संसकारी लड़का लड़की मिस अंजली साह और विवावस से बच्चे हैं तो इसमें हम एक चीज आपको पहले बताएं क्या कर सकते हैं नीचे दो अंग पर दसमलो है उपर एक अंग पर है अगर हम दो में से गटाएं तो एक आता है न पर पहला तो हम ये कर लें कि नीचे एक अंक पर दसमलो लगा दें और उपर दसमलो हटा दें एक तो ये कर सकते हैं बिना दिमाग के तो एक बार इसको करके देखें उपर दसमलो हटा दें नीचे दसमलो हम एक अंक पर कर दें ठीक है अब क्या करेंगे नीचे एक अंक पर दसमलो है तो पीछे अब तक सीखे गए अन्भों के अधार पर हम नीचे फिर दसामलों पर्मनेंट हटा दें उपर एक जीरो बढ़ा दें कि दो से इनको डिवाइड कर दें तो दूना चार कि दो दूना चार कि दो सच चौदा यहनी बाइसो सत्तर आएगा फाइनल है ना खतम इतना कुछ और कुछ नहीं कि आगे का देखना क्या है कैसे यह तो एक चीज हो गया अभी हम आपको उन बेसिक सिस्टम में लेके चलते हैं जो हमें रियल में करना है यह तो दूफरा तरीका था बेसिक सिस्टम में देखो बहिया इनको देखो पगल वाली को देखो ऊपर एक अंग पर डेसिमाल है ना तो प्रोसेस करेंगे इसके लिए एक अंग पर डेसिमाल है तो नीचे और उपर दोनों में हम 10 से गुड़ा करेंगे जानते हो ना यही तो होता है वन डिजिट पर अगर पॉइंट है तो नीचे उपर दोनों में एक अंग से गुड़ा करेंगे मतलब 10 से अगर दो अंग पर होता है तो 100 से तीन अंग पर होता है तो 1000 से यानि जितने डि वाले के लिए लेकिन नीचे वाला जो है खुपड़ी बैठा इसके लिए भी तो कुछ प्रोसेस करेंगे इसमें भी तो यंग पर था तो इसके लिए हम सौ से गुड़ा करेंगे दोनों में कितने से सौ से अब समझना आगे का क्या लफड़ा है वही चलो देखते जाओ आगे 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 चलो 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 अब यह 144 दो जीरो उसमें का और एक इसमें का तीन जीरो और यह 12 इसमें भी तीन जीरो क्लियर उपर एक अंक पर नीचे दो अंक पर दसमलो लगे गा यहां पर आएफ़े बनेगा बड़ा बन गया आप जो एक्स्ट्रा जीरो है दसमलो पहले इनको भी माएफ़े निप्टा सकते हैं बड़ा कर सकते हैं ना यहां मैं नहीं तो किया था फाइनल में एक जीरो उपर बढ़ा दिया था नीच्छे फिदसम्लों खतम कर दिया था लाइस्ट में न और इधर भी वही हुआ है है ना कि अलो ठीक है डिबाइड करो कितना आएगा ट्रेंड ट्वेल लिखो चापो चलो आइटम लेके आता हूं इनको मारने के लिए लोग ना मुझे आती करके रख पर लुखे ना कितने लोग कर लेंगे सिलांबर टाइम हो गया का अचलो अगले मौहएप रजी अगली कि लास में उसके साथ यह चीज्या। आपका आफर इंड हो रहा है इसे फटाफर इन्रोल करें जब आप ये वीडियो देख रहे हो इसके अगले दो घंटे तक सीटे उपलद है बस खतम बिल्कुल जीरो से सीखना है तो जो आइन कर लें बहिए एकदम सुन से हमारे डारेट कंटेक्ट में रहके आप पढ़ोगे हम आपको गाइड करेंगे क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है कैसे क्या करना है सब बताएंगे आप इसे जरूर इनलोर कर लो गया Quesion No 27 आज का सवाल है छेवा साथ के बीच कितनी परमिय संख्याय होती है इनाम वाला सवाल है इनाम वाला सवाल है ठीक है पिए धक जारे वैया चलो बताओं हर सवाल जो है आप को एक नया होता है आपकी क्लास में हर एक क्लास में इस तरिके किना चलो बनिया मज़र्जास्त तो मुझे ये बताओ कुछ सवाल पूछलू में कल की क्लास में क्या पढ़ा था कि कल की क्लास में क्या पढ़ा था यह बताइए संख्या 18 की उत्तरवर्ति उत्तरवर्ती संख्या बता अठारा की चलो अठारा की उत्तरवर्ती संख्या बता भई पहला सत्रा उनईस बीस या ना ना अब दीजी इनमें कोई नहीं बहुत अच्छा उत्तरवर्ती या अनवर्ती संख्या का मतलब यह होता बच्चा दी गई संख्या में one aid करके नेक्स संख्या होती है प्रीती या दो जी गुद मॉर्निंग हाँ नेक्स्ट यानि जो संख्या दी गई उसकी आने वाली संख्या आए सिकेंड कुशन वैसे मैं फिर से बता दूं आज पढ़ाई वाली कलाफ नहीं आज हम लोगों ने कुछ important topic पर डिसकस किया लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत अगर पढ़े ही हैं तो पूछ ही लेते हैं क्या ही हर्ज है ये बताओ संख्या 719 का HCF क्या होगा इसमें बिल्कुल भी दिमाग नहीं लगाना है तिर्फ आंसर देना है बताइए बहुत अच्छा very good सुबह सुबह मैं नाम कबर करने की कोशिसी से लिए करता हूं जो बच्चे आते हैं क्योंकि वो बहुत मेहनत करके जागते हैं सुबह उठना बड़ी बात होती है ना इनमें कोई common factor नहीं आपस में ऐसी संख्या जिनका कोई common factor नहीं होता आपस में उनका HCF सदय क्या होता है 1 होता है है ना समझ रहो चलो यह बताओ 0.003 को परतिससत में इसको percentage में बदलोगे तो क्या आएगा यह तीन पर्फेंड यह तीस पर्फेंड यह तीन सो पर्फेंड यह ना अब दीज यक्षप्रसन तो मैंने पूछा नहीं आज वाला आज वाला यक्षप्रसन भी तो पूछना है इनाम वाला है ना चलो किसी भी संख्या को percentage में convert करने के लिए बच्चा क्या करते हम percentage में convert करने के लिए उसको क्या करते हैं तो उसे गुड़ा करते हैं न multiple by 100 क्या करते हैं multiple by 100 तो 0.003 into कितना 100 गुड़ा करोगे 300 तीन अंक पर दसंबलो रहेगा बच्चा यहां आएगा क्या होगा बईया दसंबलो कैसे रहेगा हो तो क्या बने गई है 0.3% आएगा यार यह 0.3% क्यों तीन तो होगा ही नहीं इसमें नान अप्दीज होगा फिर मलूपूर वाले बला जी ना महिन का इन्होंने रखा है अच्छी बात है गुड़ मॉर्निंग सभी को गुड़ मॉर्निंग अराध्या जी गुड़ मॉर्निंग महेश बाबू गुड़ मॉर्निंग तो ठीक है कर लेंगे सब यह लोग पूशन नमर चार एक और लिख लो चार बटा पांच का पर फ्रेंटेज में मान कितना होगा सोचो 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 10% 20% 60% 20% बहुत अच्छा 80% कैसे दी गई संख्या को बिटा हमेशा पर फ्रेंटेज में कनवर्ट करने के लिए 100 से मल्टीपल करते हैं इसको हल करोगे कितना आएगा 80% देफिज आन सार है ना बढ़ियां मस जबरजस्त तो वैसे फिलाल आज पढ़ाई वाला कलास था नहीं लेकिन मैं 5 कोशिशन कर लिया बट आज का सवाल आज का प्रफन आज का प्रफन जो यक्ष प्रफन होता इनाम वाला ये वो वाला है ठीक है वो क्या है वो ये है बच्चा 21 का वर्ग बताओ 21 का इसको अर क्या होगा अगर आप लाइब देख रहे हो तो इसको लाइब इंडोने के बाद आप कमेंट करेंगे इसका इसको अर क्या होगा ठीक है बढ़ियां यह क्लासे बहुत चोटी-चोटी होती है हमारी कोशिस है इनको बड़ी क्लास में करने का एक गंटे-दोदो गंटे की ऐसे मज़ा नहीं आती बट अभी सुबह का टाइम अर्जस्ट नहीं हो रहा है तो मैं कोशिस करता हूं कुछ करने का ऐसा